ओजनता को नहीं मिलेते जनता से पूचिए देखिए 2021 में जिसस्तव में चालू लोक डाउन के अंदर टेक्स स्लेब नए तरीके से पनागया था तो पूरा बौर्ड भाजप्पा का था किस तरीके से टेक्स लेब की मार पूरिज जनता को नगर निगम के को जेलनी पड़ी आप बताईए कि आपका टेक्स नहीं बड़ा कि मेरा नहीं बड़ा किसका नहीं बड़ा था आज उसको उनका नहीं बड़ा है मेरी बास सुनिए वो सकता है कि उनके मंत्री है जीरो से ले मेरा नाम संतोष पाठक है मैं आपसे बहुत सीरियस बात करने मुझे आप यह बताओ कि यहां पे जो घड़ित है चुनाओ का उसको किस तरीके से आप अपनी तरफ खीच पाएंगे मेरी बात सुनिए हम घड़ित को खीच पाएं या ना खीच पाएं लेकिन हमारा प्रयास जारी है देखिए हमाजी केंट तारों का पानी पीती है हमारा ब्रिजवासी जमना जी के जलका सेवन करता है हम प्रिजवासी उन्हें पर बठा लेंगे और बताईए अरे साब हम तो मेरी बात सुनिए मैं तो अकेलाही चलाता जाने मंजिल मगर लोग इंत में कार्मा बनता गया जिस समय जंता को यह महसूस होगा यह तीसरी बार इनको लेकर के आये कि अन्होंने जनता को हर साल में तीन बार भी दरसन नहीं कराए देखिए योगी मोती योगी मोती के नाम बोट ले जाओ आप खुद भी तो कुछ करना सीखो इस जनता के लिए आप खुद भी कुछ करो बात बचाओ आप के राश्टी लोगदल जब साथ नहीं था तब दूसरी बार भी जीती अब तो राश्टी लोगदल भी साथ है सारा जाट बोट अजी साब ये जातिगत और दल दल इससे बाहर निकल के जातिगत राजनीतियों से बाहर निकले इस देश के बारे में कुछ सोचे एक पड़ा लेखा व्यक्ति सोचेगा जीएश्टी से पहले टेक्स कलेक्शन हमारे बाद में अगर हंडेट करोड था तो अब वो जीएश्टी के बाद में कुन पसीना आपके दिया जा रहा है उस हिसाब से बिकास कर देश में नहीं हो रहे हैं अच्छा एक बात बताओ आप यहां पर ब्रंदावन में कोई कोरीडोर भी बना देखिए ब्रंदावन कोरीडोर की बात नहीं करूंगा लेकिन एक बात सुनिए अरे प्रभू मेरी बात अपनी बात कह रहे हो ना तो यहां पर कोरीडोर बन रहा है क्या कथा है उसकी कुछ बताओ देखिए कोरीडोर और यह मंदिर और मस्जिदों की बात हिंदू और मुसल्मान की बात करती हैं आज भी मैंने अकबार में पढ़ाता मैंनी फोस्टे से कॉंग्रेस के मैंनी फोस यह बनाया गया है उसी आधार पर बनाया है मोदी जी आपको इतिहास का ग्यान नहीं है तो बताओ मैंनी फोस्टों में अपने मैंनी फैस्टों में इससे मोदी घबरा गए बोदी जी इसलिया गवडा गई जो पांच ने आए दिया है वो एतिहास है और जो आज मुस्लिम लिऑ के साथ में सरकार किसकी थी आभा मुस्लिम लिऑ के साथ में सरकार बनाई थी और संगे के लोगों ने, देख का बटवारा कर दिया majority मुसलिम लिग के साथ में, अब वो मुसलिम लिग की बात करती है, इसलिए मैं कहत हूँ, ये हिंदू-मुसलिम की बात न करें, विकास की बात करें, आज भारतिय जंता पाइटी की जितने भी साांसद हैं, मनत्री हैं, इनका विकास नहीं होता है विकास होता है आं वे भारतीय जंता प्रिटी के मंत्रियों का उनके कारे करता हो का उनके कराऊं का प्रस्ताब नहीं प्रस्ताब जट्स हो जाता है संसत में अपना बिल जट्स हो जाता है पर भीली को जो लुए जो लुए जैल सब्सक्राइब करते हैं पर अब बैसे शुर्ट इन के लिए मंदिर बाइन बुद्स टक में शुट वह आज रखन दीन कोट ने वन भाई है बाबुजी कहने पेट की रोटी भी खतम होई ता मोदी जी की गारंटी चालान कर दूंगा बाबुजी की गारंटी चैल पीट कर दूंगा और गरीब आदिक्वां कर कर देंगा पिर मोदी जी कहते हैं मैं करीब हो कोई सोच रहा हूँ यह अपने इंडी घट बंदन के जगत कर नहीं पाए ठीक से लोग जो इनके साथ खड़े हुए थे सामजस से बना नहीं उनमें वो चोर-चोर मोसरे भाई आके घटे हुए थे वो जाके कोई कहीं जा रहा है कोई कहीं एमा मालनी की चर्चाज चारों तरफ है और यहां जो वोटरों का गड़ित है वो बीजे पी को हर बार मजबूत करता है खिलाल के लिए बस इतना ही मुझे दीज़े इजायत मिलेंगे अगले नोख सबामें नमस्कार में ही वोटरों सिर्फ हमारी पार्टी अच्छी असर बुश्रेश्ट है 24 कर 24 चौपाल में हम इस वक्त गाजवाद के कनोजा गाउं में हैं यह वो छेत्र है जहां गन्ने पर सियासत होती है गन्ने के दामों को लेकर के किसान और सरकार कई बार आमने सामने भी आ चुके हैं लेकिन इन सब के बीच गाउं के लोगों की आखिर इस चनाव में किस तरीके की राय है हम उनसे जानेंगे सबसे पहले हमाँ साथ मौजूद है गाउं के ही लोग सर क्या नाम है आपका आपका विधायक तो नहीं रहे होंगे विधायक तो आपके दूसरे हैं किस तरीके का कामधाम देख रहे हैं आप उनका क्या वाकई उस तरीके के हमारी सुनेता नहीं यहाँ पहले आप जो है अब आएगा वैसे ठीक है मोदी की गरंटी चलेगी पक्की सो परजेंट क्या माहौल है चुनाव में माहौल जैसा कि अभी दो दिन पहले ही मोदी जी गाजयवाद में अपनी दूम दड़ाके से मेगा शोगनों ने किया है तो किसी भी केंडिडेट को यहाँ पर उतारने से पहले मोदी जी अगर यहाँ पर आ गए हैं तो उस केंडिडेट का जीतना तो तै है क्योंकि जहां जहां मोदी जी के कदम पड़ते हैं वहाँ पर वोटोगी बरसात अपने आप होनी शुरू हो जाती है तो यह है कि केंडेट मायने नहीं रखता चेहरा मायने रखता केवल मोदी हाँ अगर हम बात करें अतुल गर्ग जी की तो अगर एक केंडिडेट के तरीके से बात करें तो अतुल गर्ग जी से अगर ये कह दिया जाएगी आपको गाउं कनोजा में पहुंचना है तो बिना जीपियस की लोकेशन लगाए वो कनोजा गाउं में आ भी नी सकते क्योंकि आप वोट मोधी जी को जाएगी क्योंकि MP का अलक्षन है तो सारे MP ही मिलके यह तैह करते हैं कि अगला आने वाला तीसरी वार का परदानमंत्री भारत का कौन होगा तो वो ओविसली जो कंडिडेट है उसका कोई माइन नहीं रखता सब वोट मोधी जी के नाम पर जाएगी यहां पर मुद्दे और हैं मुद्दे यहां और है एहम मुद्दा जो यहां पर है या अगर हम बात करें तो किसी भी देश के लिए या जिले के लिए या जनता के लिए जो एहम आवशकता है वो शिक्षा और चिकित्सा यह दो मुद्दा है शिक्षा और चिकित्सा आप है बसे भाजपा की लहर मोध्दी जीतना केंडरेट कोई भी खड़ा हो जाए यह तो मोध्दी की लहर पर ही जीता है को पुतला भी खड़ा कर दे तो भी जीत जागा बाव जी सही बात है अब रहा हुर है बोध्ड़ा की बात मौत जां की बाधर हैंगी तरम तरीके बात बात होगी लुग भाध करके वोट दे रहे हो या किसको वोट दे रहे हो किन मॉठों को ध्यान बर missile कृध्य की लेए और मोदी जी नो बहुत अच्छा काम की हैं और जैसा कि बताया कि मोदी जी की लहर है और मोदी जी चाहिए तो पुतला भी खड़ा कर देंगे वो भी जी जाएगा तो यह बात सच है और हमारा गाउं की जितनी भी बोट है ज्यादे तर बोट मोदी जी की हैं नबे परसंट सब्सक्राइब करें अपने फसु पाल राके हैं उन्हें लोग आंक जपी हारता का आदमी आया सोगा इतिन देर पार इतिन देर बैठने में हुए इतिन देर पार करते हैं इसी बात है करें दृष्षिस देर सबसे पहले बात है कोई भी थरकार अब से पहले आई किशान के लिए चार गंटे 5 गंटे सो फालतो बिजली नहीं मिली वो भी भी टैम मिली रात को मिली पाणीा गया बेब पिटे है आप दिन में पानी बलावे हैं और फटकार के सुँए है रात को प्रदेश में गुंड़ागर देश में नहीं है उपर पहुंचके एक विकास सड़कों कोई सारे रास्ते पक्के हैं कोई कच्छा नहीं है कोई तूटता ही नहीं अब किसानों के लिए गंजय का बढ़ना चीर है और बढ़ना चीरा बार बढ़िएं सरकार जो वह काम्याब होगी और मोदि अब गेस घर बैठके मिल रहा है और बिजली मिल रही है वह कैसी इनको नहीं मिलना चाहिए रासन उनको भी मिल रहा है इसका रासन बस उदार होने चीए क्या चलब है महावल तो अच्छा चल रहा है क्या करते हैं अब यूपी गौर्मेंट एंप्लोई हूं उप्लोई है गौर्मेंट एंप्लोई तो सुना बड़ा परिशान है कई सारे पेंशन अंचन पूरानी पेंशन लागू करने को लेकर स और इसी बात नहीं है सरकार ने इसी सरकार ने वन रैंक वन पेंशन लागू करिये और आने वाले समय में बढाल करेंगे पैंशन बाहल करेंगे कौन सा मुद्धा है अगर आपका उम्मिदवार यहां आएगा तो आप लोग बात चीत करो है कि हमें यह चीज़ चाहिए यहीं मुद्दा है इसी मुद्दे पर बोट देने सबी हुआ अगनी वीर हाँ अगनी वीर इसकी हम है उससे थोड़ी निरास्था है युवाओं में युव छे रहे जहां समय देखना हूं कि करीब करीब हर नहीं तो दूसरे तीसरे घर के भी तरेक सेना में या पुलिस में ह सेना के साथ समस्या आई है कि सेना में जो लड़के भरती के लिए तैयारी कर रहे हैं उन्हें केवल पांस साल भरती का इसमें मुलेगा अभी आमारे जो देश के रक्षा मंतरी है मानि राजणा सिंग उन्हें भी बोला है कि इसे हम दूबार रहे हैं यहां पर बातचीत अब देखते हैं उसमा कुछ सुदार होगा अच्छा त्यागी जो है बोट बेसक बीजेपी को कहते हैं दीपत सर्मा को जाएंगा त्यागी नहीं देगा कोई भी बीजेपी को बोट ठाकरों में बड़ा विरोध है इस बात को लेकर के कि जो है उनके सांसत का टिकट गाट तो उन्हें नहीं मिलेगा अब शेत्र में दिखाई दे रहा है तौना इसा अए क्या दे दीखाई दे रहा है और आम बता हो क्या वाली नहीं तो यह देखो जी, नहीं, अब देना तो चाह रहे है कॉंग्रेस को लेकिन प्रत्यस्य का नाम बूल गए, डॉली वो है जो दूसरी बार खड़ी हो रही है, यह लोग से बार मूल गए, त्यागी टोटल डॉली को देएंगे, बीजेपी को बहुत नहीं, बीजेपी को बहुत न पहचान है भरोसे की, भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी डॉमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की, सर्वका, रखे सब कंट्रोल में चॉइंट पेन के लिए डॉक्टर ओर्थो ओयल के अमेजिंग रिजल्ट सब को पता है, पड़ कि आपको पता है कि पुराने और जादा बिगड़े दर्द के लिए, डॉक्टर ओर्थो ओयल के साथ-साथ, डॉक्टर ओर्थो क्याप्सूल्स को भी रेगिलर यूज करने यह कोई टेंपररी पेन किलर नहीं, आयूर्वेदिक ओशती है, इंडिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है, इससे बड़ा सेल शाय नहीं मिलेगा, टीवी, लाप टॉप, मोबाइल, फ्रिज, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाएंसे, सब पाईए बेस डिल्स, सिर्फ व्रिलांस डिजिटल के टिजिटल डिजिटल डिसकाउंट बेस में प्रेट माक देंकर ही खरीद, आसे वाह, क्या बात है। बाच्री करते हुए राजस्तान रॉयल्स ने चीत के लिए 197 में रनू का लक्ष दिया, जुसे गुछरात ट्राइटन्स ने साथ विकेट खो कर हासल कर लिया। गुछरात के चीत में राशुत खान के हैं भूमिका रही जिन्होंने 11 गेंदो में इनाबाद 24 रन बनाए। शुमंगिल नहीं राजस्तान दिस प्रोग्राम इस को पावट बाई। पेट सफा आयुरुवेदिक चोल्ड, पेट सफा हर रोग तफा, टेज मस्त, सबर्दस्त, राकनी राजिश राखवभोग चक्कियाटा आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रेष्ट ड्यूज चैनल भारत समाचार अब यू आदन स्विकार कीजिए ब्रजेश मिस्त्रा का और आप देखना शुरू कर चुके हैं देट बैनों भाईयों अब पहले और दूसरे चरण के मत्दान को बहुत थोड़ा वक्त बचा है उन्नीज तारिक को पहले चरण का मत्दान होगा और 17 को परचार समाथ होगा 26 को दूसरे चरण का होगा 24 को परचार कारी समाथ होगा यानि अब वक्त जादा नहीं है अल्मोष्ट बारा दिन के अंदर दोनों फेज के वोट पड़ जाएंगे दोनों फेज मतलब 8 प्लस 8 16 सीटे और तीसरी की तैयारी है जो बरेली रेंज की तरह पागरा की तरह चुनाओ होना है वो तीसरा चरण अलग से अब उसकी भी शुरुआत माने है क्या चल रहा है इस इलाके में किस समस्या से NDA एलाएंस और NDA एलाएंस जूझ रहा है दोनों की ये कामन समस्या है क्या है वो कामन समस्या क्या है और इस वक्त 15 उत्तर प्रदेश की चैनर यूपी में क्या चल रहा है शेंटर यूपी में क्या चल रहा है ये इस्ट यूपी में क्या महल है ब्रज पे क्याव हाल है आध पूरी और खुली चरचा इस डीबेट में चांट में हम करने वाले कि register सब्सक्राइब 19 और 26 उत्तरप्रदेश की इन 16 सीटों पर मद्दान होनी जा रहा है एक समस्या है जिससे भारती जन्ता पार्टी और समाजवादी पार्टी दोनों एक साथ पीड़ी तें दोनों की प्राब्लम एक है दोनों को एक ही बिमारी डाइग्नोस हुई है क्या गुट बाजी आपसी कलह मारकूट और टिक्टो के बित्रन को लेकर बवाल इस समस्या से दोनों दल बहुत बुरी तरह से पीड़ी थें क्यों पीड़ी थें क्योंकि बड़े बड़े दिगजों के टिकट कटे बहुत बड़े बड़े लोगों ने अर्मान पाले थे कि उनको टिकट मिलेगा, यहां समाजवादी पार्टी ने एक फार्मूला निकाला, दे दे कर काटा, और बीजेपी देने के बाद सन्नाटे में बैठी है, विरोध अलग हो रहा है, आप बरेलीम देख लें, आप मुझफर नगर देख लें, आप बागपत की तरफ देख लें, कई भी देखें, दूसरे जिलो में भी यही हाल मचा हुआ है, यह असमंजस की स्थिती क्यों है, कार्यकरता और पार्टी बेहत परिशान है, समाजवादी पार्टी तो विशेश तोर पर पीडित है, और भारती जंता पार्टी जिसके आँ अनुशासन नंबर एक पर हुआ करता था, उनके आँ भी लडाई सडक पर होने लगी, बरेली का वीडियो वाइरल हुआ, मुझफर नगर में जो हो रहा है, वो भी सामने है, भैनो भाईयों इस बार के चुनाओं में एक अंतर है, अंतर क्या है, आप भी शायद उसको महसूस कर रहे होंगे, इस बार ताप यह सब इस बार के चुनाओं में मिसिंग है, उस हाई डिगरी पर नहीं है, जिस हाई डिगरी पर कम से कम उत्तर प्रदेश में तो चुनाओं हुआ करते हैं, इस बार विचारधाराओं से अधिक आपसी कला बहुत मची हुई है, और इससे कोई अचुकता नहीं है, सब को चाहिए, लेकिन पार्टियों को पार्टिकट होता है, एक, कोई अपने गुट को लड़ाना चाहता है, लखनव किसी को लड़ाना चाहता है, दिल्ली किसी को चाहता है, सर्वे किसी का आ रहा है, इसी में अपने पुराने सांसदों को भी टिकट देना है, इन समस्या से पी सबसान दे जाता है कि यह सीटें वह अपनी खो देते हैं और इस बार सब की लड़ाईयां खुली हुई है कोई किसी का नुसासन और डर ज्यादा दिख नहीं रहा है तो इन 16 सीटों पर महाल के आहिकीन मुद्दों के आधार पर चुना हो रहा है बैन भायों काफी वक्त के बाद मैं यह महसूस कर रहा हूं कि इस बार ग्राउंड पर मुद्दों की आहट अधिक है यानि जो पब्लिक को रिसूज हैं किसी भी आप पब्लिक ओपिनियन सोज मे और सेहत और इसके बाद रोजगार एस बार है कोरती सुज जो जनता के हैं इस बार इस पर चर्चा हो रही है कानुन द्रफोश्था पर चर्चा है सीकूरिटी पर है क्यों है क्योंकि वहां समर्द्धी यह यह लोगों को अप्से परश परइचा लाउंड अठर Gew dessus इन लड़ रही है इन सब मसलों पर आज खुली चर्चा करने वाले हैं आप कुछ स्टेट्मेंट चुनें फिर आज की रिवेट को हम आगे बढ़ाएंगे अधकालिक नाराएगी और एक इस्टानी मुद्धों को लेकर नाराएगी थी अब कोई नाराएगी नहीं है जब उसका अधिकार बनता है कि हम चनाल वड़ते हैं हमारे बार नहीं तुनिया रही तम नाराएगोना साभाव एक होता है समझती हों कि किसी रणनेती के तहती सीटे चेंज करी जा रही है और मारा मकसद यही है कि जात जात सीटे तडबंदन और समाजबाती पार्टी जीतेगा आप देखना इनकी तर्म जूट की बाद इतना इस बार इस बार कब जो पढ़नाम आने वाला है आम जनता चुनाव लड़ ले यहां जनता समर्थन करूँ से बाइनों बाइव इस पर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे समीर सिंग उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी के प्रवक्ता है अंसू अवस्थी उत्तर प्रदेश में कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता हैं दीपक रंजन बहुत शुक्रिया और धन्यवाद मेरे साथ इस परचर्चा का हिस्सा बनने के लिए बैनवाई हूं आज की डिवेट में खास बात दिख रही है कि जितने भी अलाइंस है उस सब अपने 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 ड्रेस में आएं और जो यह इंडिया अलाइंस वाले हैं यह एक ड्र बात करते हैं डाक्टर समीर सिंग मेरे साथ मौजूद है वीजेपी के प्रवक्ता हैं समीर जी मुझे आप बताईए यह जो आपकी पार्टी में गुडवाजी हो रहे हैं इसके वीडियो बड़े सारुजनिक हैं आप तो कह रहे हैं आप क्या तो सड़कों पर लड़ाई ह हो रही है यह क्या है नहीं को लगता कहीं गलत जानकारी आपको मिली भारती जनता पार्टी का कारेकरता पार्टी के प्रत्समर्पित कारेकरता होता है हमारा नेता और कारेकरता तन मंधन से भारती जनता पार्टी को जिताने में लगा है जहां गुटबाजी है महां की चर् पार्टी ने इलहाबाद का टिकर बदला और रीता बोगोडा जो सी सीनियर लीडर है उन्होंने नीरत पाठी को जाके उनके घर तिलक लगा के उनको बढ़ाई दे विरेंच सिंग मस्त से आज नीरत सेखर दिल्ली में मिले कहेंगे तो आपको मैं फोटो दे दूँगा उन्ह को पूरा समय बात कहा ले गए मैं जो बात आपने कहा मैं उसी को आगे बढ़ा रहा हूं रही बात आप जो पसी में उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है बहुत अच्छे प्रकार से भारती जनता पार्टी और श्वायोगी दल के साथ हमारा प्रचार चल रहा है कि मुझे ब दोनों लोग एक ही साथ मंच पर थे कलमानी मुक्यमंत्री जी के साथ, दोनों लोग एक ही साथ मंच पर सब लोग लोग देखे भारती जंता पाड़े आपके पास मैं कभी 6 महिने से debate कर रहा हूँ और एक ही बात कहता हो जब आप प्रती 802 पूचते ते कब घोसित करेंगे तो मैं कहता था कि प्रती 802 घोसित है नरेंदर मोदी और कमल का फूल सारे लोग कमल के फूल के लिए काम कर रहे हैं, नरेंदर मोदी जी को किसी के मन में असहमती है तो वो हमारे अध्यक से हमारे संगठन मंत्री से हमारे जिला से हमारे मुख्य मंत्री से मारे मंत्री अपनी बात कहता है आपके केंद्रि मंत्रि को गुंडा कहे रहा है यो यह fingertips बे श्रह accent कोka करने बदावे के साथ करता हूं सब लोग बारती जन्ता पार्टी के परचार में है, कमल के फूल में हैं, और सोले की सोले सी्ट बारती जन्ता पार्टी पहले और दूसरे चरण की जीतेगी. यह मैं आपको आज यहां विस्वास दिला के जाता हूं, फिर चार्त के बाद आपको, जो है ये नराज बोरना है ये जदित धना वाले वह कर अन्हाल ग्था empirical गळै जो बल Sieg जो, एक प्रती समाज है सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास, भonta व्षय है. के साथ है जाती कि सीमा टूटी है 19 में भी TV मैं तो पूछ रहा हूं कि जो यादो में यह लड़ेंगे क्या डिमपल मैंपूरी लडएंगी क्या कंण्योज कौन लड़ेगा धर्मेंदर याधो इधर से उधर गूम रहे थे आजमगड में जाकर प्रचार कर रहे अभि भी फिर ने कल सीट बदल दीजाए इसकी गारण जो यादों में यादों का नहीं ते कर पा रहा है वो असी सीट कर रहे हैं अच्छे यह सहारनपूर में जगह है ननवता नाम सुने ननवता में क्या चल रहा है आपके साथ कुछ नहीं चल रहा है कम से कम बीस हजार छत्री व हमारे सरकार में मंतर हैं हमारे हैं पंक्न कर रहा होगा खर रहा होगा मैं को इसमें तो भारती जंता पार्टी को सब का साथ मिल रहा है बड़ी बहुमत के साथ जीतेंगे अठात की-08-08-- 저도 की श की समे जीतं यह जीतेंगा मानिप्रदान मंतर जीन संगीतां को मानतिव उनाराजी नहीं नहीं इसका कोई फरक नहीं पढने वाला मैं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता दीपक रंजन को इस डिबेट में अमंत्रित करता हूं दीपक जी आपका शुक्रिया धन्यवाद इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए मैं आप से जानना चाहता हूं कि आप कहां गुडवाजी अभी बंद नहीं हुई और आज तो मै ही नेता सपोर्ट नहीं कर रहे हैं खिलापत कर रहे हैं इस गुडवाजी और कलह का कारण मिजेश जी आप सभी को पावण चैज नौरात्री और यीद की दिली मुबारक बाद आप लोगों को बहुत हार्दिक शुब काम नाएं और बसाई देखिए आज अभी हमारे भार या एंता पाटी के लोगों ने पाल रहते आऑज की तारीक में पश्चिन से ले कर के और उतर में द क्रिक है 4 अब इसमहों को यह भाप नहीं पार हैं आज की तारीक में महोल जो है वो अंडर करिंड जोrios इंकी खिराफ हैब कहने को कुछ भी कहा दें लेकिन ओन येर जो च सब्सक्राइब निकल नहीं और निकल नहीं लेकिन कहीं उनका कहीं विरोधाबास उत्पन किया हो यह उन्होंने विरोध में कोई यह तो नहीं कर रहे हैं आप भी जानते हैं कि अभी तक जो है उनका रोजे से थे और मस्जिद में रहे कर गए अपना रोजा मनाते हैं वह और आज यह चुनाव कौन लड़ेगा आज कि निकलेंगे और ओट किस दिन पढ़ेगा वहां पर निस को पढ़ना है यह जिसको फोन के द्वारा कहना है जिसको जैसे इतने बड़े नेता हो फोन कर दें खुला विरोद कर रहे हैं अब आजम खांसाब का उंगा पूरा पूरा अशिरवाद उनके उपर है और आपने देखा होगा कि वहां पर रामपूर में समाजवादी पार्टी ने इतना अच्छा प्रत्याशिवाद पर उतारा है यह पार्लिमेंट के जो है मौलाना है मौल आपको बता दें कि हम लोग बाजा गाजा बजा करके जूटा प्रचार नहीं करते हैं इसे हम लोगों की बीच में जा रहा है आप एक कार करता है जो लोगों के बीच में जा रहा है लोगों का दुखदर सो मज़ड़ा है पीडिये की आवाज बहुत शुक्री आपका धन्यवाद मेरे जुम्लेबाजी कर रहा है उपना सजा करके मैं अंसु आवस्ति को इन्वाइट करता हूं उतर प्रदेश में कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता है अंसु आपका स्वाग बनेगा मुष्किल से चार दिन बचें 17 तो रही हो जाएगा आपकी पार्टी का एक भी इस्टार प्रचारक मुझे कहीं प्रचार करते नहीं दिखा ब्रजे जी दिखे जो अमेठी रैबरेली की बात है तो अमेठी रैबरेली की जनता किसको बढ़ देना है उसे यह पता ह और उनको ये भी पता है कि कौन वहां से चुनाओ लड़ेगा और हमें पूरा भरुसा है कि गांधी परिवार से लड़ेगा रावल गांधी जी बिलकुल हम तो मांग कर रहे हैं आप तो कहा रहे हैं नहीं हमें ही पता है उत्तर प्रदेश कॉंग्रेस ने प्रस्ताव बना कर भेजा है कि आदनी राहूल गांधी जीन ने पूरे देश में प्रशारे की संदेश दिया है आज भीपच की ताकत बनकर उबरे हैं आज भारती जन्ता पार्टी सवालों का जव प्रदान मंत्री जी आया और जूट बोलकर चले गए अब जनता इस बात को देख रही है जो हमारा नियाय पत्र आया हमने जो पांच नियाय 25 गारंटी दी है जनता उस पर उट करने जा रहे हैं पर प्रचार क्यों नहीं करने जारे हैं जो कभी नहीं जाते थे तक दिन्में तीन तीन रह लिए कर रहे हैं उनको तो आदेश आरा जो उस इससाब से चल रहे हैं तो आपने इमरान अशूद को लावारिस को छोड़ दिया लावारिस का हम पूरी मजमुत कर आएगर एक आप पार्टी का संग्ठन कॉंग्रेस पार्टी का संग्ठन पुरी मजबूति से लड़ा रहा है और देखे बीजेपी की लोग इसलिए प्रचार करें उसका दूसरा कारण सर्वे की रिपोर्ट लीख हो गई है जो आरेसेस का सर्वे था अइसा तो नहीं कि वह सर्वे देखने के बाद आप परचार करने की हिम्मत गवा दियो बार्ती जिन्ता पार्टी एक माहौल बनाना चाहती सर्वे की रिपोर्ट तो आप भी जानते क्या है आप को इपता है बताईए ना आप मेरे उपर क्यों ठेल देते हो आपनी पार्टी को प्रमेर उपर ठेल रहे हो अगर बीजेपी अब देखे ना कितने कांग्रेश के स्टार प्रचारक आपने तो उनको टिकट दे के एकदम लावारिस कर रखा है क्या उनको कोई चूने को भी तैयार नहीं आपकी पर्टी पूरी मजबूती से लड़ रहे हैं वो सेकुलर नेता है और आप यकीन मानिए कि जिस तरीके की परिस्तितियां और समीकरन बीजेप करता हूं राष्टरी लोगदल के निशनल से जनरल से करेटरी है और प्रवक्ता बहुत शुक्री है आपका दूबे जी कुर्था तो बड़ा घजब निकाल ले वाच दूबे जी को यह बताओ कि यह जैन चौदरी हर रहली में सफाई पहले देते हैं और अपनी बात बाद में रखें कोई अपराद बोद है आप लोगों को नियुक्त है का अगर किसी ने सवाल किया तो भी हैं कि सवाल मेंरा चाहते हैं किसानों के बले के लिए करना चाहते हैं और सत्ता में रहकर कि ही तो हो सकता है सब जब हम सत्ता में जाएंगे तो भी तो हम कुछ कर पाएंगे और और विपच्छ यह चाहता है कि किसान जो है सलकों पर बैठा रहे किसान लगाता रांदोलन करता रहे वो खुसाल ना हो पावे हमारे हमारे नेता सरकार ने वो उस दिसा में कदम बढ़ाये हैं चोधिसा आपको सम्मानित करने का काम किया जो अब तक नहीं हुआ आप मुझे यह बताइए कि जिस सांसत को बहुजन समाज पार्टी ने अपनी पार्टी से निकाल दिया हो निस्कासित कर दिया हो उस मलूक नागर को आज आप पार्टी भी जोईन कराते हैं और आपकी पार्टी के खिलाब भी चुना हो लड़े थे और आज ही आपने उनको अभी शाम को मैं देख रहा था उनको नेशनल जनरल सेकरेटरी बना दिया गया नहीं उन्हें बहुजन समाग पार्टी ने निकाला था निक आ रहे थे कि गुजा रोट मैनेश नहीं हो रहा है चंदन चोहान का कुछ टाइट चल रहा है इसलिए मलूक नागर को लाए गया गया है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के हाला थे हैं के पी मलीक जी से पूछ लिजेगा अभी कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इंडि आप लुजर नहीं हो रहा है और वह बैचारी क्रूप से वह कहीं करीब होंगे तब हमारे हाए ना पहले से वह बैचार तकरा था तुम्हें माले तक वह हमारे आपको सहथ पता है हो कि हमारे युआ लोगदल के राष्टी अध्धच भी रह चुके हैं पहले से वह लोगदल में रहे हैं उनके विचार चोदी साहब के करीब पहले से हो हैं इसलिए तो बैचार-पांच दिन पहले कई से विचार आगे अचानक से बस्पास स सहन संथने, उनको लगा कि किसानों के लिए काम करें giàud कि बहदरपार्टी राष्टी देले किसानों के लिए और को कौई काम उत्तरप वाकतर बțiर्पने देश में तो कर नहीं करना है तो उनको लगा रही है नहीं फिर्पी कर तो रही है बीजैपी ने तो किया तभी तो और पीजैपी किसाथ गए बीजैपी ने दो आप सकानल नहीं कॉंग्रेस या इंडिया गड्वंदल के लोग सब्सक्राइब आपका सवाल यह वह सब्सक्राइब तो सारे लोग करते हैं आपकी हर्दी किछा है तो मैं केपी मली को ले आता हूं बिल्कुल ले थीग है बैइत दुबे जी की अनुमत से के पी मलिक जी को इस्क्रीन पिलाए जाए मलिक साब यह जो बाते कर रहे हैं अब सही सही बात आप बताओ इन सोला सीटों पर क्या महूल दोनों तरफ का बताना इंडिया एलाइंस कभी और इंडिया एलाइंस कभी कि देखिए ब्रिजेश जी पहले तो हमें आपसे कुछ एतराज है कि देखिए इनोंने सब को आपने जो है ड्रेस दे दी है और हमने नहीं दी है आज सब इस ड्रेस में आएंगे सपा वाले भी कांग्रेस चे कह देते हैं कि आज इस ड्रेस में आएंगे जी दूसरा जो है के आप ने हमारे मित्र अनिल दूबे जी की जो किछाई है कि तो बहुत दिनों से प्रियास कर रहे हैं रास्टि लोगदल के राश्टी अद्यक्स को समय नहीं मिल पा रहा था क्योंकि वो चुनाओं में बड़ी-बड़ी रहलियों में परदान मंत्री के साथ मोदी जी के साथ अमित्षाज जी के साथ और योगी जी के साथ वेस्थ हैं उनके पाट टाइम नहीं है आज टाइम उनको मिल ग पालियमेंट है गूजर समाज के तो नेता जो इनके पास बड़े हैं वो तो चुनाओं लड़ी रहे हैं उनको दूसरे गूजर की आवशक्ता नहीं है वो तो वहां पर चंदन-चोवान से बड़ा गूजर नेता इनके पास इनको जुरुत नहीं है और वो मलूप नागर वीटों पर चुनाओं कैसा चल रहा है कौन कहां किस पोजीशन पर है कि देखिए अगर आप वेस्टन यूपी की बात करते हैं 19 तारीक को पहले चरण का मद्दान है और कई जगे पर जिस परकार से यहां पर भारती जनता पार्टी के विरोध में कई समाज परदर्शन कर हैं अब भारती जनता पार्टी उसको बहुत हलके में ले रही है मुझे लग रहा है कि भारती जनता पार्टी को इस पर संग्यान लेते हुए इसको सीरियस लेना चाहिए और इसका कुछ रास्ता निकालना चाहिए अगर भारती जनता पार्टी इसको इग्नोर करेगी तो जनता पार्टी के लिए आने वाले समय में ये मुश्किल होगी मैं आपको बताना चाहरा हूं तो 17 तारीक को ब्राह्मन समाज का विरोध परदर्शन है उनकी पंचायत है इसके अलावा त्यागी समाज सैनी समाज भी छोड़ी-छोड़ी पंचायते गाउं में कर रहे हैं तो कारण क्या है एक तो गुड़बाजी भी मैंने देखी चाहे समाजवादी पार्टी हो आप मेरड देख लें मुरादाबाद देख लें रामपूर देख लें बीजेपी में मैंने देखा कि आपने संगीत सोम के वाइरल स्टेट्मेंट सुने होंगे जिसमें वो बाल्यान पर ऐसे ऐसे आरोप लगा रहे हैं देखे बिर्जेश जी आपने समीर जी से सवाल पूछा था और समीर जी ने ये बात नकार दी है जबकि ABP निउस और आज तक पर उनकी दोनों की बाइट चली है और दोनों में साब साब तलकी दिखाई दे रही है और मुझे कि तुल ही लगता कि इतने कम समय में तलकी मिटेगी क्योंकि कहीं ने कहीं ये भी आ कानाफू सी महीं है कि संगीत सोभा हरान में संजीव रहा है। और सर्दना सीट से जो चुना वारे तो उसमें कहीने के संजीव बालियान और दूसरे जो वहां पे नेता है जो गन्ना मंत्री सुरेश राना थे वह भी कहीने के विमुक संजीव बालियान से रहते हैं अब यह राजनेतिक लोग तो इन चीजों से दूर हैं लेकिन जो से एक लाग के बीच में पंचायत होती है तो यह जताता है कि कहीं नाराज की जानते क्या है कौन लोग जब जहां पर धारा 144 लागू हो मॉडल कोड़ आप कंड़क्ट चल रहा हो यह 50-50,000 लोगों की सभाएं कौन करने दे रहा है यह जातियों की पंचायते कैसे हो रही है इनके खिलाब परसासन या पुलिस या चुनावायों कर रहा ही क्यों नहीं कर रहा है जातिगत तो मना है नहीं तो MCC का उलंगन है हो कैसे रही है यह देखे बिरजेश जी अगर आप ननोता की बात करें वहां पर हमें जो सूचना मिली थी हमारी पत्रकारों से भी बातची थी बाकी वहां पर इंटरनेट बंद तर देना दूसरी चीजें बंद कर देना उस तरह का जो सावधानी थी वह परसासन ने बढ़ती है लेकिन रोकने की इम्मत परसासन करेगा इस पर थोड़ा सा डाउट है क्योंकि फिर वहां पर मामला बढ़ सकता है यह सोचते वे पर लाप जाएगा क्योंकि भारते जंता पार्टी सत्ता में हैं और अगर कोई भी परसासन कदम उठाता तो सीधा सीधा सत्ता दारी दल पर आरोप लगेगा और उसका और ज्यादा नुकसान भारते जंता पार्टी को ना हो इसलिए इन चीजों से बचा जा रहा है लास्ट को चीजे हैं कि इस बार जो है चुनाऊ भूप ठंडा है और मोसम जल्दी गरम हो रहा है तो तालमयल बं नहीं पा रहा है अपने पत्रकारीता के जीवर में इस तरह का चुनाऊ नहीं देखा कि इतना ठंडा चुनाव हो लोगों में कोई हरसू लास नहीं है खासकर Western UP में चुनाव में अच्छी खासी रोनक होती थी वो रोनक आपको किसी भी सीट के ओपर दिखाई नहीं दे रही है और दूसरा जो सबसे बड़ा मैंने ये देखा है कि कई सारे समाज जो है करता हूँ मन जी आपका बहुत शुक्रिया आप सबकी ओपिनियन लेने के बाद आप की बारी है कि आप हमारे दर्शकों को यह बताएं कि पश्य मुत्तर प्रदेश की इन 16 सीटों पर क्या चल रहा है बीजेपी समाजवादी पार्टी राष्टरी लोगदल और कांग्रेस क्या उस टेंपरेचर तक चुनाओ को पहुचाने में कामियाब हुए है कि जहां वो परिणाम में तब्दील हो आज देखिए यह चुनाओ बड़ा महत्पूर चुनाओ है वैसे धर चुनाओ महत्पूर होता है लेक्स चुनाओ में एक नई चीज़ देखने को मिली है इसमें कोई शक नहीं कि भारती जनता पार्टी के अपने कुछ नेताओं कुछ नेताओं के बीच में अंतर विरोध हैं जो दूसरी शक्त ले ले रहे हैं जिसका जिकर अभी मलिक साहब ने किया और यह आज की बात नहीं यह 2022 से मामला चल रहा है 2022 के असंबले एलेक्शन में आईसा मानते हैं संगीत सों कि उन्हें चुनाओ हराने में संजीव वालियान की बड़ी किरपा रही और यही कमोबेस सोचना सुरेश राना का है जो जीतते तो मंत्री होते लेकिन उन्हें जीत नहीं पाए संजीव वालियान और कहीं ने कहीं प्रदीप चोधरी से भी जो कहराना के मुझूदा सांसद हैं उनसे भी उनकी थोड़ी सी रफ्जप नहीं है संजोग देखिए कि संगीत सों मुझूरेश राना एक जात से आते हैं इसलिए इन सारी बातों को जो ठाकरों की नाराजगी बताई जा रही उससे भुजूड करके देखा जा रहा है यह सच है लेकिन भारती जनता पार्टी के बारे में एक चीज़ बता दू कि पहले तो पहले चलड़ की आठ चीज़ पर आप जान लीजिए कि भारती जनता पार्टी अगर 95 और 100 की रफ्तार में चुनाव लड़ रही है तैयारियों किसाब से मेरे तमाम में तरही नाराज हो जाएंगे अपोजीशन दस से पंद्रह की स्पीड वे दोड़ रहा है मैं एलेक्शन प्रप्रेशन की एक एक कंस्यूंसी की बात बता रहा हूं इंडिविज्वल कंडिडेट्स लड़ रहे हैं पार्टी की और से आपने खुद मिंसिन किया कि 17 तारिक को आखरी परचार है 17 की शाम को 19 को वोटिंग है अपोजीशन का कोई एक नेता बता दीजिए जो वेस्टन यूपी की इन आर्ट सीटों के प्रचार में भी तक गया हुगा कल पहली बार निकल रहे हैं और वो भी पीली भीट चे निकल रहे हैं अब पीली भीट के बगल में बरेली है जहां तीसरे चड़ में चुना हुगा है कि इस्टिजिकली क्या उनकी प्रपेशन आप समझ सकते हैं जबकि आठ में दो सीटें ऐसी हैं कैराना और मुझा फन अगर जहां उनकी पार्टी जब अर्दस्ट चुनाव लड़ रहे हैं जहां बीजेपी को नेक नेक फाइट दे रही है कि बाकिछा सीटों में भारती जनता पार्टी बहुत बहुत आगे मतलब लंबी त्यारी में आप चाहे रामपूर देख ले या फिर मुरादाबाद बिल्कुल साफ है कि कि इस तरह से गुट बाजी है और पार्टी की कोई दिल्चस्पी नहीं कि इस गुट बाजी को रोक भूरति औरो आज की तारीक में आज की तारीक में यह वात हो रहें भारती जनता पार्टी हों जीत सकती है जीत रहें मैं यह सप की आप समिछ सकते हैं अपोजिशन के चितने बड़े लीडर एइस्टेजी स्थ वो क्या कर रहें है वह कागच्ष पर जाती आंकरे want जोड र और अपोजीशन का यह जो तरीका है यह मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा आप खाली यह देखे भाजपा मंतर कला है और आप जीत जाएंगे तो इस तरह चुनाओं नहीं जीते जाते हैं यहां यहां एक एक कदम पर लड़ाई है और यहां आप पोजीशन की तैयारी एक मैं एकदम कमजोर मानता हूँ आप जिस जिस वारनपूर की बात बार बार करते हैं लोग इम्रान मसूद वाले साहरनपूर की आप वहां का पड़ाम आने दीजिए आप देखिया क्या पड़ाम होता है यह जो अंतर विरोध वगरा की बात आ रही है मुझे नहीं लगता है अगर वही एड्मिस्टेशन उन पर लाटी भांद दे या मना कर लाटी सब कुछ नहीं होता आप वाइलेशन कर रहा है उन पर मुकदमा करिए ठीक अभी गिरफतार मत करिए बट मुकदमा लिखिए सर ऐसे तो फिर कोई भीड लेके आएगा और करके निकल जाएगा और मुकदमा कर आज किसी कोईते हैं इस इक तो कहते हैं बड़ी बड़ी वेज़दार चीजा उन पर एफाई अर्दर जोनी चाहिए ब्रजेश जी गे रुची वीरा के खिलाप केस दर जुआ पहर भी भा इसकी जो बरेली और आगरा रीजन में है चुनाओ क्या आपके पास इंपूट और फीडबैक है यहां चुनाओ कैसा चल रहे हैं कि देखिए यह अंतरकला और गुडबाजी का काफी सारी चीज़ें हमें देखने को मिली हैं और यह कह सकते हैं कि यह दोनों बड़े गड़ पती भी एक बड़ा फैक्टर रही हैं खास्त और से पिछले चुनाओं में यह जो पहले और दूसरे चल के जो सीटे हैं इसमें बसपा की भी कई सीटे निकली थी आज बात अलग है कि वो गटबंदन में नहीं है आज भाजपा में एक बात आई कि किसान अंदोलन एक जमा सीटों पर लड़े थे भाजपा ने फिर उस नाराजगी को खत्म कर लिया आरेलडी को अपने साथ मिला लिया लेकिन एक नहीं चुनवती आ गई छत्रियों की नाराजगी की कि उनके समाज के टिकट ज्यादा कट रहे हैं और छत्रियों को टिकट नहीं दिये गए सम्मान फिर एक लड़ाई आ गई संजी उबालियान और संगीत सोम की ये भी है लेकिन दूसरी और जबाब देखे तो बरुन गांधी की भी बाद तीली भीत में आती है लेकिन रामपुर में आजम खाके मन चाहे वेक्ति को टिकट नहीं मिला तीन तीन नामांकन हुए प्रवाद में दो दो तिन तिन बार टिकट बतले गए नाराजगी हुई लोगों ने नारे लगाए तो दोनों दलों के साथ ये समस्या है लेकिन इतना जरूर है कि बाहजपा इस बिरोत को रोकने की कोशिस करती है इंडिया गडबंधन में कोई नियत्ता सुला सपाटा कर रने नहीं जाता मुख्यमंत्री ने संजी बालियान को और संगी सों को बुलाकर मंच पर वैठाया और कोशिस की एक मैसेज दिया कि यहां पर कोई लडाई जगड़ा नहीं है बिर्जेज जी यह चुनाओ यह दो पहला चलण खास तोर से मैं आज बोल रहा हूं इसमें भी यह जाट लैंड का काफी हिस्सा है जैन चौदरी की भी परतिष्ठा का यह चुनाओं है सहारन पूर कहराना मुझफर नगर नगीना विजनोर यह चार-पांच सीटे सीधे सीधे रालोत के आने के बाद क्या स्थिती बनेंगी यह भी एक टेस्ट है संजीव बालियान लोगों को पता है आज अरेल्डी उनके साथ आ गई है तो सभावी कि बीजेपी का बहुत ज्यादा कोई नुकसान नहीं होगा लेकिन गुटबाजी की बात करें हम चाय अंतरकला की यह चुनाओ परत्यासी नहीं लड़ रहे हैं यह चुनाओ पार्टियां लड़ रही है यह चुनाओ एंडिये और इंडिया का गड़बंदन लड़ रहा है जंता ने यह मन मनाया है कि हमें परत्यासी से ज्यादा लेना देना नहीं है और अब ये भी साफ है लोगों ने अपना वोट डालने का मन बना लिया कौन कहां वोट देगा वो अपने मन में रखे हुए है बहुत साफ है अब ये परचार हला हंगामा से ज्यादा कुछ नहीं होगा हां कोई धार्मी कुनमाद या कोई अच्छा केपी मलिक साब क देना है कि एंडियम देना है यह किलियर है और यहीं मैं कह रहा हूं कि यहाँ पर्तियासी कोई है चुनाओ पार्टी लड़ गई है देखिए अब कमानना है गुडबाजी ज्यादा असर नहीं करने वाली ज्यादा उमीद नहीं है यह लेकिन भाजपा को ज्यादा घवरान नहीं कि भी जुरूरत नहीं भाजपा बिना अरेलडी के भी लोकसभा में इस इलाके में बढ़ियां जीत्ती रही है और एल्डी के साथ भी बढ़ियां जीत्ती रही है तो अध्यादा कर रहे हैं दूबे जी आप इतना बोल दोगे अगले राउंड में में जोच पर रहा है कि हमने पल्टी नहीं मारी है पठकनी दी है अभी पठकनी का परड़ाम आना बाकी है यह तो यह चीजें आएंगी साथ में जी मलूग नागर एक सांसत है बीजेपी के उनको इन्होंने सामिल करा लिया लेकिन इस देश की जंता मलूग नागर नहीं मलूग दास को चांती है जो एक संत थे और जो कहें गए कि अजगर करें नचाकरी पंची करें नकाम और दास मलूग का कहें गए सबके दाताराम यानि कि सबका पालनहार इस्वर है चाहे कोई काम करो चाहें ना करो यह आलसी लोगों के लिए वैसे काफी उचिक का था मलूग नागर ने इसका दूबे जी से किस्टिपणी का दूबे जी से कोई तात्पर नहीं है विजेजी उत्तर प्रदेश में असी सीटों पर चुना हो रहा है जे पश्मी उत्तर प्रदेश में जाक लैंड में किसान और चोधरी अजीज सिंग भाजपा समाजवादी और बसपा यह सब के म लोगों को पता चलेगा जी कंक्लूड करें भी रिंजी वैसे गुर्जर जाट यह वोट तो काफी सब के लिए महात्पूर्ण रहे हैं बहराल सुनिएगा चार लाइने हैं कि चिंता नकरो परचार करो जंता के बीच रहो पैड़ाम जो होगा देखा जाएगा उपर वाले तक जाएगा और खीच धनू की दोर निसाना साधो अपनी मंजिल पर बाकी बाद में देखेंगे कि तीर कहां तक जाएगा बहुत शुक्रिया विरेंजी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और ग्राउंड जीरो से अपने इंपूर्ट समीर जी यह निकल कर सामने आ रहा है एक ओपीनियन एक्सपर्ट की इस बार ठंडा है चुनाओ कारण ने देखें ठंडा कोई चुनाओ नहीं है जनता के बीच में हम लंबे समय से जा रहे हैं और हमने पहले भी डिवेट में कहा था कि जब प्रत्यासी नहीं ते हुए थे उसके पहले हमने लाबारती संपर किया था हमारे कारेयले खुल गए थे हम कारेक्रम कर रहे थे हमारे बूतों के सम्मेलन हो रहे हम आगे के चरण में सेक्टर के अंदर जो न्याय पंचायत होती है वहां नुकर सभा करने जा रहे हैं पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर हमा इसकी लोगसभा के चुनाओं में सपा और बस्पा का गणबंद सबसे बड़ा गणबंदन था उसके बाद भारती जनता पार्टी जीतने में सफलता प्राप्त की थी आज हमारे पास मानी मोदी जी जैसा नेत्रित है मानी योगी जी जैसा नेत्रित है जो हमने निरंतर उत तिन जिले को बिजली नहीं दिया हमने उत्र परदेश के 75 पर विजली दिया हमने उत्र परदेश के अंदर विकास किया वह मेरट का जो दिली से जाने में पसीने Remote जाते थे आज जब मेरट जाते हैं तो आपको पता ही नहीं चलता है कि आप दिल्ली से मेरट कब पहुँच गए आज मेरट से दिल्ली से सहारण के नेता आजम खान ने सचिन और गवरों की हत्या में ऐसे लोगों को छुड़ाया था जो उनकी जिम्मेदार थे हत्या के और दंगा हुआ था मुझबपर नगर का दंगा सबसे बड़ा दंगा था खिले से आदों आप मुझे बताइए कि आप बेच के उनको बिर्यानी खिल हैं मलक जी को जानकारी नहीं है कोई पंचायत नहीं हो रही है भारती जन्ता पार्टी स법 가का साथ सब्गाविकास के नारे ऐसे मिर्ची लगती है हमारे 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 डिप्टी सीम जी गए गोसी के अंदर हमारा सहयोगी दल लड़ा हो सकता किसी कमने पहले भी कहा कि लोग तंत्र है लोग तंत्र में हमारी पार्टी में खुला लोग तंत्र कोई परिवार तंत्र नहीं है किसी कारकरता को कोई आपती तो हमसे कहता है सामने से कहता हम उसको estamos करते उसko जवाब देते हैं अकिलेश यादो को ऐसी मिर्ची लगी कि उन्होंने बिर्जेश को बरदास्तक नहिं कर पाए अरे यह ऐसे क्या बात है इतनी मिर्ची क्यों लग रही है यह तो भी संद्ần मिलिडर को पैर चूते हैं, गरीबों का पैर धुलते हैं, प्रयाग के अंदर उन्होंने मस्दूरों का पैर धुला, अयोद्या के अंदर जिन रोगों ने पत्थर सजाया, उनके उपर फूल की बरसा किये। हम कोई सामंत वादी नहीं है हम गरीब के अधिक समय समय करना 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 जानते हैं बाकि 50 और भी स्टार प्रचारक हैं जिनका नाम आपने चुना हुआ है उपको लिष्ट में दिया था वो लोग कहा हैं सब जा रहें काम कर रहें अपना मन सजा कर गई जूटा प्रचार कर दिखा दूब अब इनको कहां दिखेगा अब बताईए अगले आदमी में इतना कलेजा है कि इन्होंने कहा कि सत्ता के लिए यह है क्या होता है हम इंडिया ब्लॉग के लोग हम लोग विवस्था में सुधार चाहते हैं विवस्था में परिवर्टन चाहते हैं अंशु आप मुझे बताएं आपने भी 40 लोगों की लिष्ट दी थी चुना हुआ योग में और 40 में से एक भी व्यक्ति आपका पहले और दू लोगोच रही है भारती जंता पार्टी अभी तक अपना घोष्णा पत्र नहीं लापाई संकल पत्रिया जो भी प्रधान मंत्री जी बोल ले थे हमारे नया पत्र को गाली दे रहे थे कि वह इस लीग का है अपना क्यूं नहीं लापाई बताया ना इसका जवाब कौन सब कर रहे हैं कॉसेंइब कर रहे हैं इस लिए न गोजला पत्र ला पारें are native तो आप इनुवा चले जाओ जाओ तो आप बताइए इनुवा में डीजल बराओ बैटो चले जाओ आज देश में लोग कोरोना के बाद जो वैक्सीन लगी बड़ा महत्मूर विश्यविजी जी आपने डिबेट भी की थी इस पर बैया पश्यम के मुद्दों पर आचर्चा अगरा तो यहांज चला प्रेश्यविजी जा पर नहीं जा रहा है इस ने सबसे ज्यादा लिया पचाश सांसाथ की पार्टी और सबसे ज्यादा चन्दा लिया आप तो चार-पार्ट मिनटे बचाए हैं सूची जारी करो यह इस नांते पर आख शार मिनेटे बचाए होग दोनों की आवाज बंद कर दो आवाज इनकी दोनों की आवाज बंद करिये सीधे केपी मलिक को कनेक्ट करते तब तक आप लोग शांती बने आप रुख जाए कि आप रुखे मैं दूंगा समय केपी मलिक साब आप मुझे बताओ कि जिन मुद्दों का जिक्र अभी हमारे दोस्त अनिल दुबे कर रहे थे क्या यह मुद्दे ग्राउंड पर इस बार पश्ची मुद्तर प्रदेश के मद्दाता क्या अपने कोर इसूस पर हैं या जो 2019 औ उन्हीं मुद्दों पर वह इस्टिक हैं उनके जनता के बीच क्या मुद्दे हैं देखिए बिर्जेश जी अगर आप देखें रास्तिय लोगदल का कारेकरता पिछले 10 साल से सरकार के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है 13 महीने दिल्ली में अंदोलन चला है यह यूपी में गन्य के कई सारे मीलों पर अंदोलन चल रहे हैं तो वो नाराजगी लोगों में है और उसी नाराजगी का फाइदा रास्ति लोगदल को नो विदायकों के रूप में मिला था अब वो एका एक चार दिन पहले भारती जनता पार्टी और रास्ति लोगदल का गटबंदन हो होने से वो चार दिन में अपनी सारी चीज़े बदल लेंगे इस पर मुझे ही नहीं वहां के अस्थानिये लोगों को भी बड़ी संसे है हां दस बीस परसेंट लोग बदल गए होंगे लेकिन ज्यादातर लोग इस चीज़ पर बदलेंगे इसकी मुस्किलात आ रही है और अभास कहीं ने कहीं जैन चौदरी को भी है और अलिल दूबे जी को भी है सर ग्राउंड पर जो मत दाता है उसका थाट प्रॉसेस क्या है वो पोर इसूस पर है या फिर उन्हीं इसूस पर है जो 2014 और 19 और 2022 में था कि नहीं देखिए अगर आप देखेंगे जो पिछले 22 के इलक्सन हुए है यह 19 के इलक्सन अब आप मुझे बताईए कि जैन चौदरी आज भारती जनता पार्टी के साथ चले गए हैं मुख्यमंत्री की रैली में सत्पाल सिंग ने जो बागपत से सांसद हैं बहुत अच् नहीं किया और कोई विकास का कारिया नहीं किया तो आप अगर थोड़ा सा पीछे मुड़के अनिल दूपीजी से पूछे हैं कि सत्यपाल के 2014 से पहले कौन महां पर MP थे कौन लंबे समय तक MP रहे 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 हां पूछी लेता हुँ जवाब सत्यपाल सिंग के जहन किसानों की बात पर हसने की बात करें उस कांगरेस से आप क्या उम्मिद करते हैं नहीं सदन में आप जब चौदरी साब को भारत रत मिला सब्सक्राइब कर दो के अधर कोई कॉंपिशन नहीं है तीनों लोग के माइक बंगरो तीनों लोग के माइक बंगरो दूबेजी बोलवा अब पहले तो आप जब कर रहा है नेरी बास भूले खाल देखो आप सबको में समय देता हूं न आपको वी दिया समय अब तुबे जी की बारी सिस्टा चार भी जरूरी बोली जब चौदरी सापको समान तो झाया हूं जब चोदरी चरन सिंग जी को भारत वतने सिथा वहां तो आप पहले आभ वो चौरत पर डुन औररने किसानों की राप उसने की बात के इसे क्या अमीद करोगे पार्ज़त लगन पार इन्हों है दिशारां की मैंने मुदा ने कि कैसरा है थो ऑफ सब्सक्रार्म के पर ने क्वस总 i बाट करेंगे अभी में अभी में पार फारी मिनट है भी हम अभी अब भी किया हम जी बस एक दस सेकंड जा हम गए हैं किसानों के मुद्धे के साथ गया हो खिसानों को उनका लाभकारी मूली दिलाएंगे आप मुझे इन दोनों चरणों का एक सिनॉपसिस बताईए सर कि क्या दोनों पक्षों की तरफ चल और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात इधर की जनता क्या चाहती है उसके मन में क्या चल रहे हैं अदेखिया ऐसा है कि पश्चिम उत्तरप्रदेश की जनता के बारे में पूर्ब में जितनी आकलन हुए हैं गलत हुए हैं जनता समझ में आ रहा है इन 16 सीटों के लिए भारती जनता पार्टी और उसका एलाइंस इंडिये अपोजीशन से बहुत आगे हैं आप खाली एक सिंपल सी बात सो इसले आठ सीटों के पहले चरण में प्राइम मिनिस्टर दो रैली कर चुके हैं चीफ मिनिस्टर सत्रह जगा को अपने कंडिडेट्स को आपके कंडिडेट्स इतने मजबूत हैं और आपका जो गड़ी किताब में लिखा हुआ है प्रिजे जी इतना खुल के बोलना नहीं चाहिए लेकिन ने आप तो बिंदास बोलने के लिजाने अब मैं दस बीस सेकंड देता हूं समीर सिंग को आपको भी समय दूँगा अपनी बारी में बोलना प्लीज देखें प्रिजेंग पार्टी थांक्यू है मैं इंको दूँगा नहीं करेंगे ना पहले हम बोल लेते ना बात की स्पीड बताई है मन जी जंता वहां की डेड़ सो की सवाल तो इंसे था है मन जी बीजेपी को हराने जा रही है आज सभी ओटर साइलेंट बठाए क्यूं बताते ही कि रैली कर रहे हैं आप बताईए प्रधानमंत्री जी अभी तक यह नहीं बता पाए कि वह जो सब्कार दोहजार चौबिस में बनेगी क्या देंगे यूँ आउंक धन्यवाद आपका समय समय आप पागला बीस सब्सक्राइब ना और को अपने लिए प्लीज पर बीच में मत बोलो रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ आप मैं जूँगा सब्सक्तिट जो मलीक जी ने सवाल किया है वो जाइज सवाल था सवाल इसनाते जाइज था मैं बता रहा हूं समाजबादी पार्टी की सरकार थी रामाला की छमता चोदरी चरण सिंग के जनभूमी की सुगर मिल है अखिले स्यादों ने बढ़ाया क्या नहीं बढ़ाया 500 करोन रुपया देखे योगी अधितेनाथ जी ने बढ़ाया बारत रतन किस ने दिया चोदरी साहब को निश्चित रूप से चोदरी साहब की विरासत जिसके पास है वह बहुत बहुत धन्यवाद इस कारकम को देखने के लिए आज डिबेट भी अपनी समय सीमा को पार कर चुकिए मैंने अधिक समय तक डिबेट कर लिए बहुत शुक्रिया धन्यवाद नमस्कार जादी का किचिन में के जहां कोल्डी किचिन किंग मसाले हंडर्ड परसें हो वहाँ जहां जाए रिष्टे बढ़ाए कोल्डी मसाले दोर बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकॉप पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नमबर वन टॉप क्वालिटी डॉमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स के सर्वकॉप रखे सब कंट्रोल में डॉक्टर और्थो ऑइल के रेगुलर मसाज से जॉइंट हेल्थी रहते हैं अगर प्रब्लम बहुत पुरानी है तो डॉक्टर और्थो कैप्सूल्स साथ लेना न भूलें अब दर्द भी घुटने टेकेगा नूरमंट क्रीम और नूरमंट ते जो मास्पेशियों को शक्तिशाली बनाता है अब जिन्दगी नहीं दोडेगी नूरमंट दर्द निवारक क्रीम और देल आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकॉन पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी डुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की सर्वकॉन रखे सब कंट्रोल में मेरा एक दोस्ट जॉइंट पेंज से परिशान था मैंने पूछा डॉक्टर और्थो ट्राइ किया तो उसने बताया सोच रहा हूं बस यही प्राब्लम है सब को पता है डॉक्टर और्थो जोडो के दर्द का जबरदस्तिला जए आयूर्वे दिखे और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं पासवाले मेडिकल स्टोर कर ही मिलता है लेकिन लेकर कौन है मेरी बात मानिये अगर दर्थ से परिशान है तो आज ही डॉक्टर और्थो ओयल और कैप्सूल्स ले आईए इंडिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल चाहि नहीं मिलेगा टीवी, लाप्टॉप, मॉबाइल, फ्रिज, वाशिंग मशिन, किचन अप्लाएंसे सब पाईए बेस्ट डील्स सिर्फ ब्रिलांस डिजिटल के डिजिटल डिजिटल डिसकाउंट बेस्विल बुटना, कंधा या कबर, चाहे जैसा हो दर्थ डॉक्टर रॉठ्थो आपको देता है, दर्थ से पूरी आजादी ये कोई टेम्स पर भी पेम किलर नहीं, आयूर्वेदे कॉशनी है कार्याले नगरनिगम कानपुर के तरफ से देश प्रदेश एवं कानपुर नगरनिगम वास्यों को रंगो के महापर्व होली की हार्दिक शुपकाम नाए एवं बधाई आओ मिलकर कानपुर को बनाए सुन्दर शिवशरानपाजी एन आई एस नगरायुक्त कानपुर नगरनिगम ग्रीन पार्क स्टेडियम में डिरेक्टर पवेलियन और विजिटर गैलरी बनाने पर कानपुर के नगरायुक्त स्मार्ट सिटी के CEO शिवशेरान पाजी एनको दिल्ली में कानपूर के लिए दिया गया Best Heritage and Prevention Award नवे स्मार्ट सिटी इंडिया एक्सपो के दो दिवस्य कारकम में 100 स्मार्ट सिटी में किया प्रतिभाग एक्सपो में शेहर में डेवलप की गई योजनाओ को किया गया प्रतरशित शास्त्री नगर सेंट्रल बार्क में एक करोण से ज्यादा की लागत से फीफा सर्टिफाइड बानक के रुसार बड़े फुटसल मैदान की सराना की गई आओ मिलकर कानपूर को बनाए सुन्दर शेफ्चरन अपाजी एन नगरायुक्त कानपूर नगर निगम रिशिकेश में पियमोदी ने भरी चुनावी उंकार कहा आजा तंक्यों को घर में गुसकर मारा जाता है भारत में मजबोद सरकार है उत्राखंड की पाचों सीटे कमल खिलाने की भी लोगों से अपील की नागपूर में बियस्पी अध्यक्ष मायवती का बीजेपी पर बड़ा हमला बीजेपी सांप्रताइक संकीर मानसिक्ता वाली पार्टी कॉंग्रेस सत्ता से गई ये भी जाएंगे पश्चमी यूपी के रण में भीशन संग्राम बुलन शहर में जैन चौधरी बोले की साइकल फिसल चुकी है मलुक नागर राश्टी लोग दल में हुए शामिर अखिलेश यादफ पर भढ़के मौलाना तौकीर रजा कहा आरेसेस के कहने पर चल रहा खिलेश यादफ अब का स्वागत है भारत समचार में आपके साथ मैं हूँ स्वाति शिर्वास्तव शुरुआत बड़ी खबरो के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्राखन दोरे पर पहुंचे थे जहां रिशिकेश में चुनावी मोच्चा समालते उन्होंने प्रतियाश्यों के समर्थन में जन सभा को संबोधित किया विपक्ष पर जमकर कटाक्ष किये और कहा कि आज देश में मजबोत सरकार बनी है और आतंकियों को घर में गुश कर माला जाता है वहीं कॉंग्रेस पर शिकंजा कस्केश में कहा कि कॉंग्रेस सरकार थी तो गरीबों और बेरोज़दारों का पैसा बिच्वालिये खा जाते थी आज देश में ऐसी सरकार है जिसने बीते दस वर्ष में भारत को पहले के मुकाबले कई गुना मजबुत कर दिया है जब जब देश में कमजोर और अस्थी सरकार रही है तब तब दुश्मनों ने फाइदा उठाया है कॉंग्रेस की कमजोर सरकार सीमाओ पर आधुनिक इंफ्रास्टर्चर नहीं बना पाई आज देखिए पूरी सीमापर आधुनिक सडके बन रही है आधुनिक सुरंगे बन रही है साथ्यों कुछ साल पहले बाबा केदार के दर्शन के बाद मेरे मुँ से अचानक ही निकला था ये दसक उत्राखंड का दसक है आज नाकुर में बीएसपी अध्यक्ष मायवती ने भी बीजेपी पर कड़ा हमला बोला है और कहा है कि बीजेपी जातिवादी पूंजिवादी पार्टी है बीजेपी सामपरदाईक और संकीर मानसिक्ता वाली पार्टी है बीजेपी को संकीर मानसिक्ता वाली पार्टी बताया है मायवती ने और कहा कि जैसे कॉंग्रेस सत्ता से गई बीजेपी भी जाएगी मायवती ने नागपूर में रैली को संबोधित करते हुए तमाम बड़ी बाते कही और निशाने पर लिया बीजेपी को दरसल आज मायवती नागपूर पहुची थी जनसभा करने के लिए और ऐसे में बीजेपी पर जमकर कटाच किये मायवती ने क्योंकि अब देश की जनता काफी हद तक इस बात को समझ चुकी है कि इनकी पाटी ने अब तक देश के विशेज कर गरीबों कमजोर तबकों मध्यम वग्ये अब अन्य मेहनत कस लोगों को जो इने अच्छे दिन दिखाने के असंखे परलोबन भरे वाइदे किये हैं तथा इनको हवा हवाई वे काजी गारंटी भी काफी दिये है तो उनका जमीनी हकीकत में अभी तक भी इनोंने लगभग एक चोथाई हिस्सा भी कार्य पूरा नहीं किया है बलकि इसके स्थान पर इनका ज़्यादा तर समय वे ताकत भी यहां इनके अपने चाहते रहे बड़े बड़े पूंजी पतियों अबंधना सेटों को ही ज़्यादा से ज़्यादा माला माल वे धनवान आदी बनाने में ही तथा इने हर इस तर पर छूट देने वे बचाने में ही लगी रही है जदी कांग्रेस पार्टी कमजोर तपके के लोगों का पूरी मांदारी निस्ता से भला करती उनको भारते सविधान के तहट जो दिये गए कानून है उनका पूरा लाब उनको देती तो शायद हमें बहुजल समाज पार्टी को बना रेकी जरूरा और बाद बरेली के जहां पर मौझूदा सांसत का टिकट कटा है और मौझूदा सांसत का टिकट कटना मानो बीजिपे के लिए गले की फास्ट बन गया है जिसके चलते बरेली में विरोध हो रहा है चारु भार्तिय जंता पार्टी के आठ बार के सांसर संतोष कंगवार का ट्रिकट कटने के बास से परेली में काफी उठा पठक चल रही है एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप भी जमकर लगाय जा रहे हैं आज में डॉक्टर उमेश कौतम पर आरोप लगाया गया कि उन्होंने एक साभा में संतोष कंगवार के खिलाफ और मर्यादित टिपड़ी की जिसके बाद जमकर बवाल हुआ मावला दूल पकड़ा तुप्रदेश अध्यक्ष भूपेंद सिंग चौधरी को भेजा गया जहां संतोष कंगवार के समर्धकों ने उन्हें बंधक बना लिया खूब खरी खोटी सुनाई और फिर मुर्दाबाद के भी नारे लगाएं बरेली के प्रेम नगर इस्तित पुर्क केंद्रिय मंत्री और सांसर संतोष कंगवार के भारत सिवा ट्रस्ट में जमकर हंगामा हुआ इतना ही नहीं उन्हें बंधक बना लिया और काफी देड़ तक गेट नहीं खोला संतोष कंगवार को लोगों को समझाना पड़ा तब जाकर बमुश्किल गेट खुला लेकिन उसके बाद लोगों ने उनकी गाड़ी को चारो तरफ से घे लिया जोरान संतोष कंगवार के समर्थकों ने जमकर हंगामा किया और चुनाव का भईषकार करने और समाझवादी पार्टी को चुनाव लणनी की बात कही पुजूल की अववाय हैं, मैं आप सब का आवारी हूँ, धन्नवाद हूँ, उज्जी ने जानगारी है इस बारे में, तहां क्यों कहा हैं, बहुने समयता हैं, इस प्रडारी कि अनावर्शक ऐसी चलती रहते हैं, जो रहों में चलाते हैं, धन्नवाद हुआ। जो हमारे समाज के साथ वी मानने महोदे जी के साथ जो बात हुए तहीं, यहां के जो नेर थी, उन्होंने बड़ी मज से टिपड़ी की थी, यह टिपड़ी की थी, कि एक बहुत बड़ी जनिपरितमीदी हैं, जिनका मैं नाम नहीं रूला, उनको तो मैं ने ड़हा दिया है, और आने अले समय में उनको पटक-पटक के मान दो, और इंट से इंट बहुत बजा दूँगा, और अगर वो यह बाप से पैदा है, तो मंच दोरा टहीं लिए बात हैं, और जहां तक संतोजी की बात हैं, संतोजी बहुत ही जिम्मेदार नेता हैं, अभी पीली वित में मान और वो आइडेंटिफाई हो जाएंगी और जो बचा कुछा है बहुत ही जिम्मेदार नेता हैं, संतोजी कंगवार के समर्थन में काफी संख्या में लोग उनके कारयाले पर इकठे हुए और फिड़ने पर सड़क पर बैट गए और नारेबाजी करे लगे, इनमें से ज़ पार्टी के प्रत्याशी को लड़ाया जाएगा, दर असल बरेली लोग सभा में साड़े तीन लाख से अधिक कुर्मी समाज के लोग हैं, यही बज़ा है कि संतोज कंगवार लगातार वहां पर जीतते आ रहे हैं उसमें बातचीत करके उस सब विसोपा समधान कर लिया और पूरी पारिटी माने संतोजी के नेतोच में बरेली में एक जुट होकर पारिटी के प्रतियासुई के लिए काम करेगी पारिटी के अंदर ही गुटवाजी हो रही है, कुद्भी नेता जो भारस विवा ट्रस्ट में प्रेस कॉंसेंस कर रहे हैं तो इन सब की बीक में बड़े नेताओं को खुद कंगवार जी को आना चाहिए, सांसर है और उनको प्रेस कॉंसेंस करनी चाहिए और ये कहना थे कि किसी तरीके का कोई विरोज नहीं हम सत्पाल जी के साथ हैं, उनको चनौ लड़ा रहे हैं जिकि जब भी सुनाव आता है, तो जो में पार्टी हैं, उनके हर पार्टी में इस तरह की गुड़बाजी देखने को मिलती है, क्योंकि टिकेट मांगने वाले बहुत सारे लोग होते हैं पार्टी जो है वो एक ही विक्ती को टिकेट देती है, उसे बाद जिसको नहीं मिलता है, वो कहीं न कहीं उनके समर्थ तक होते हैं, वो नाराज़गी ब्यर्ट करते हैं दूसरा जो एक आडियो पी बात कही जा रही है कि उफला बिक्ति ने ऐसा 검ला संतोटी के लिए वो आडियो कितनी सच्चा ही है कितनी नहीं है यह तो बात की बात पर झो पहला जाए कि गंगवार बोर्ट गहस्चार करने की बात करने की पंडिजेट भी तो गंगवार है वहीं भूपेंद्र चौधरी के जाने के बाद भी कई घंटों तक हंगामा चलता रहा दरसल जब से संतोष गंगवार का टिकट काट कर संग से जुड़े पुरु मंत्री छटरपाल गंगवार को टिकट दिया गया है तब ही से लगातार चटरपाल गंगवार का विरोध हो रहा है आलम ये है कि कुछ दिन पहले एक खबर आई थी जिसमें चटरपाल गंगवार ने कहा था मुझे कोई चुनाव नहीं लड़ा रहा है इसलिए मैं अपना टिकट सरेंडर कर दूँगा हलाकि जब इस बारे में चटरपाल गंगवार से पूछा गया तो उन्होंने इस बास से इंकार कर दिया था और इसे विपक्षियों की साजिश बताया था उन्होंने कहा था कि सभी लोग मेरे साथ हैं और मुझे चुनाव लड़ा रहे हैं वह इस मामले में सांसस संतोष गंगवार के साले विरिंद्र गंगवार और फबीरू का कहना है कि मेर ने संतोष गंगवार के बारे में आमर्यादित टिपडी की है के देखा जा रहा है वही जो संतोष गंगवार आठ बार के सांसस हैं बरेली से सांसस रहें कई बार केंजिये मंत्री रहें उनके सखमर्थ को में बड़ा उबाल देखने को मिल रहा है वही कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ लोग हैं तका कसित समर्थक हैं जो इस वास्टा ग्रोथ करें इससे चुनाओ पर आने वाले चुनाओ पर कोई फ़क्री पड़ेगा अब तो ये आने वाला वक्त यानिकी सास मई बताएगी कि आखेर भार बरेली की जनता किसको लोकसभा भेजने का काम करती हैं कैमरा में नितिम चैसा दीपक शर्मा वारा समचाथ बरेली आज रास्ट्री लोक दल के रास्ट्री अध्यक्ष जयंत चौधरी ने लोकसभा गौतम बुद्ध नगर सीच से बीजेपी के प्रतियाशी महेश शर्मा के समर्थन में गुलन शहर में गुलाबटी के गाउं भटाउना में विशाल जनसभा को संबुदी बटान और मेरा गाउं में और यहां मेरे परिवार के सब लोग जिम्मेदार लोग उपस्तित होंगे आज सुब अफसर है मैं इद की बदा ही देता हूं देशवासियों को नव वर्ष का तिवार चल रहा है और इस पाक पावन अफसर पर एक संदेश अपने लोगों को अफसर बिजनोर से ये सह परिवाराज लोग दल में आये है हमारा कुनबा बढ़ रहा है और गती के साथ हमें एंडिये को मजबूत करना है यहां से डॉक्टर महिश चर्मा जी और बुलन शहर से भी बीजेपी के प्रतियाश्य के पक्ष में भारी मदान करके मुझे भी भारत सरकार ने उनके किसानों के प्रती प्रेम शद्धा को हैसास करते हुए और जो बहुत लंबे समय से अपक्षेत एक मांग थी उनको भारत रत्म दिया है आज उन्हीं के परिवार के वसीयत लिए वे उनके पौत्र आज मेरी लोग सब आप छेतर में आये थे मेरे समर् प्ले कर गए हैं कि दोनों पार्टिया मिलकर देश को आगे ले जाएंगी और उधर मतुरा पहुचे आकाश आनन्द ने बीजेपी समाजवादी पार्टी सभी पर जम कर प्रहार किया और कहा कि हास्त और लाल टोपी बालों से जरा साफधान रहना साइकल को पंचर कर देना तायर और साइकल को अलग कर देना है सपा को लाल टोपी पहनने दीजेए हमारे पास दिली टोपी है बुल्डोजर चलाने वालों को सत्ता से उखाड फेकेंगे मतुरा पहुचे आकाश आनन्द के ये बोलगे चौक्टर जीमेर अप्तार के आपने अभी ताक्स दो चार बार साइकल पर चलकर आएंगे इस बारे इनकी साइकल का टायर पंचल अलग और सीपे अलग करकर बेशाए हमारे कंदे पे अब हमारे दिल में हमारी पहिंजी बसती है तो हमारा इस बारी का वोट हमारी जीने आती पर रएगा तो सरकार हमारे घर झट अखड ने का काम कर रही है अब समय आ गया कि उस खोड़ चत्ता से उखड फेकने का समय आ गया है तो मैं अपने शक्त बिल्कुल नहीं बत लोगा, मैं वही बोलूँगा फिर से, वो उन्मेल बोला का, ये नार टोपी बाले पिर आपके बीच में आएंगे, और आपके बीच में आपको टोपी बिनाने का काम करेंगे साथियो, पर तो इस बारी इनकी टोपी इनी वो पना कर मैंन पूरी में सांसद डिंपल यादफ का बड़ा बयान कहा, इंडिया में महिलाय सुरक्षित नहीं है, बीजेपी को केवल विपक्ष में परिवार बाद दिखता है, बीजेपी को अपना परिवार बाद नजर नहीं आता, किसी रणनीती के तहती जो चीजें हैं, वो हो रही है, जिससे ज्यादा से ज्यादा सीटे गडबंधन को मिल सके हैं. उधर सीम योगी से मिले राजसभा सांसत ब्रजलाल, ब्रजलाल ने सीम योगी से सश्चाचार मुलाखात की उनको बुके भी भेट किया, ये दोनों नेताओं के बीच मुलाखात हुई, तो देखिए चुनावी दोरे हैं, लगातार चल रहे हैं, और आज ईद की मौके पर से पक्षकार रहें, एकबाल से मुलाखात की, तो लकनों में ब्रजेश पाठक, अखिलेश यादव एक साथ नजर आए, प्रियाग राज में भी संगठन ने फूल हीटते। वहीं जाओ गले मेले गले मेले अधिक उत्तर प्रदेश गंगा जमनी तहजीब का प्रदेश कहा जाता है और आज इद का मुकदस मौका इस मौके पर तमाम नेता साथ साथ नजर आये और सबसे बड़ी बात ये कि आप देखिए सबने एक दूसरे को गले मिलकर इद की मुबारक बात दी वहीं लखनों की तस्वीर जरा अलग नजर आई दो दलों के लोग एक समाजबादी पार्टी के का जमनी तहजीब नजर आई है लखनों में हजरत गंच के गोखले मार्गिस्ति खनिज भवन में की आज किसी बड़ी साज़िश की तरफ इशारा कर रही है और यही वज़ा है कि इस अगनी कांट की जाच उत्तर प्रदेश स्टेफ को दी गई है स्टेफ की टीम ने फॉर खनिज भवन पहुंची और तीन प्लोर्स पर जहां अंग लगी थी उसका निरिक्षन करके जाच की वरंसिक टीम के साथ कई महात्वपूर्ण दस्तावेज और फाइल्स अपने कबजे में लेकर उन्हीं जाच के लिए भेजा गया इस दोरान स्टेफ ने कई लोगों के ब भाग की तरफ से भी जाच कमेटी का गठन किया गया है जो कमेटी जाच लगातार सुरू कर चुकी है और एस्टेफ की टीम इसी जो आप देख रहे हैं यह जो खनिज भवन है जहां पर आप देखे कि लास्ट में फास्ट सेकेंड और थर्ड जो फ्लोर है उसमें जो है भी की भेट चड़ गए है जिस वक्त आग लगी उस वक्त इस आफिस में जो विबा की डिरेक्टर है माला सिरवास्तो साही जो तमाम जो करमचारी अधिकारी है वो मौझूद थे लिया आप दूसरा बड़ा फैसला लिया गया है क्योंकि खनन को ले करके जो है सी बी आई की ज साजिस के तहट इसाजिस की घटना को अंजाम दिया घया है तो उससे पहले क्यों कौन से मोबाइल जो है और क्या वास्तों में किसी साजिस के तहट इस आप को लगाय गया या महज जो बयान सामने आये थे अधकारियों के उसके मुताबिक सिर्फ एक हादसा है कैमरा इसके वर्मा सातनुक वाभरा समच्चा लखनाओ और अगली खबर शामली से है जहाँ पर बीएसपी प्रतियाशी ने आचार सहिता की धज्या उड़ा दी प्रतियाशी ने सैक्ड़ो लोगों की जन सभा बुलाई और सभा के बाद गाउ में डोल बजाकर अपना जुलूस भी निकाला लेकिन बड़ा सवाल यह कि इस्थानिय पुलिस से कोई भी पर्मीशन नहीं लेगी किसी तरह की जाजत नहीं ली गए कि सबसे पहले तुम्हें जो आयोगे पीम है कि मैंनपुरी से बीजेपी का प्रतियाशी घोशित होने के बाद जैविर सिंग ने शीतला माता मंदिर पहुचकर पूजा अरचना की जैविर सिंग ने कारेकरताओं से मुलाखात करके चुनाब जीतने के टिप्स दिए और उ इसमें मैंनपुरी भी शामिए कोशांबी में जमीन के विवाद को लेकर दो पक्षों में लाठी डंडे चले गाड़ियों से आए दबंगों ने जम कर लाठिया चलाएं दोनों पक्षों में दूश्रे को जम कर फिटा दिन दाहाडे दबंगगई का वीडियो बारे लुगा है कोकरात खानक्षित्र के भरवारी का जबेख बताए जाए आज इद के मौके पर शारुखान मनत के बाहर अपने फैंस को इद की मुबारक बात देते नजर आए शारुखान को देखने के लिए भारी भीड उमर के चलते आसपास के इलाखों में भीशर जाम लग गया अगली खबर गाजी पूर से जहां पर इद पर अंसारी के घर पर लोगों की भीड उमरी मुंदबाद में मुक्तार के पैतरग घर ने बड़ी संख्या में लोग जूटे मुक्तार की मौक्तार के परिजनों के लिए पहली एद थी ऐसे में सादगी के साथ मुक्तार के परिजनों ने एद मनाई इस दौरान मुक्तार के बेटे उमर अंसारी ने लोगों को संबोदित किया खबरों में फिलहाल इतना ही तीजे जासे आप देख रहे हैं भारत का सरवश्रीष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार जादी का किचिन में के जहां गोल्डी किचिन किंग मसाले 100% हो वहाँ जोडों का दर्द भले ही परिशान करें पर नूरानी तेल का साथ है तो जिन्दगी क्या बात है धक्कन पर नैनी का मशूर और एकको ट्रेटमार्क देख कर ही खरीदें आसे वाह क्या बात है अगर प्रब्लम बहुत पुरानी है तो डॉक्टर और्थो कैप्सूल्स साथ लेना न भूले अब दर्द भी घुटने टेकेगा और बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकॉट पिछले 35 सालों से पहचान है भरो से की भारत के नमबर वन टॉप क्वालिटी दुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की सर्वकॉट रखे सब कंट्रोल बे एक्ससाइसे भी जरूरी क्या है जानते हो क्या सेहतमांद खाना मैं सिर्फ रागवभोग आटे की रोटी काता हूँ और क्या चटपटा है राजिश मसाला प्राकरिए टेज मस्त सबरदस्त राजिश रागवभोग चक्याटा फ्रम मेकस अफ राजिश मसाले इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा से शाय नहीं मिलेगा टीवी, लापटॉप, मॉबाइल, फ्रिज, वशिंग मशीन, किचन अप्लाएंसे सब पर पाईए बेस्ट डेल्स सिर्फ व्रिलांज डिजिटल के तिजिटलन डिजिटल डिसकाउंट डेज में ओर बदल जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे शूर वकाउट पिछले पैतीस सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नमबर वन टॉप क्वालिटी डुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्राड़क्स की सर्वकान रखे सब कंट्रोल में लगनों में एल्डिया के प्रवार्टत दस्तेनी बड़ी कारेवाई की है मांचेत्र विपरित निर्मित शॉपिंग कॉंपलेक्स सील कर दिया टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है रास्थानी के आश्याना के भद्रूप शेत्र में कारेवाई की है लगनों में नौकरी का जहासा देकर युवक से आठ लाग हटपे है पश्यूपालन निदिशाले में लिपिक पत का जहासा दिया आरोपियों ने खुद को पश्यूपालन में तेनात कर्मी बताया सदादत गंच कोत्वाली में मुखदमा दर्च किया गया इटावा में शराब के दुकान पर दबंगों ने मार पीट के पिरितने लगाये लूट पार्ट करने का भी आरोश शराब ठेका मालिक सही तीन लोग खायल हो गये बारदात कर आरोपी मौके से हुए फरार मामले की जांच बरताल करने पहुँचे पुलिस बहराईश में बकाय पैसे कोले कर दो पक्षों में जमकर मार पीट लाठी डंडे वो धारदार हत्यार से युवक में बोला हमला जबाभी हमले में युवक और बुशुद दोर हुए घल अमेटी में सरकारी भूमी पर करायश्वारा था वैंत दर्मार जानकारी मिलते ही यस्ट्रियम ने राजोस्वत ट्रीम को मौके पर बेचा जाश में दोशी पाए गए ग्राम प्रधान समेट दो अने लोग सारवजनिक संपत्ती नोकसार अधिनियम के तहत के सर्च कर लिया गया हैचा में बाइक सवार दो लुटेरेरी महिला से लूट पार्ट किया पिड़त महिला से लूटी चेन और कान की जुमकी अपने पती के साथ बाइक से वो गाव जा रही थी पिड़त ने थाने पहुँचका है लुटेरे के खलाफ शिकायत किया घटना की जाज कर पुलिस लुटेरे की तलाश में जुट गई है बागपद में आठ बशे बच्ची के साथ फैक्टरी के सेल्समेंस ने दोशकर्म का प्रयास के बहनों के साथ आईस्क्रीम लेने गई थी बच्ची पुलिस ने आर ओपी सेल्समेंस को गिरफतार क्या सेल्समेंस को गिरफतार कर कारेवाई में जुटी पुलिस मिर्जापुर में सरोवर में मिला लापता युवक का शब एक दिन पहले घर से लापता था सरोवर में नहारे गये ग्रामिडों ने पुलिस को सूचना दी युवक मालसिक रूप से विचप्त था कानवर्ट देहाद में SBI के लॉकर से लाखों के गहने वे लापता लॉकर धारफ महिला ने पुलिस को सुचना दी सुचना पत्माउचे पुलिस चानविर में जुट गई है बैंक करमचारियों पर लापरवाही के आरूप लगाए गया है थारा रूराच्षित के कस्पा रूरा के SBI का ये पूरा मामला है अलिगर्ण में मामूली का आसुनी कोले का दो लोगों में 15 जंगर्स देखा गया है एक युवक गमी रूप से घायल हो गया है गर्दन पर उसे चाकू लगा है चाकू मार कर हमलावर मौके से फरार हो गया पुलिस ने घायल को शुलास पताल भेचा है थारा रोरावर के इ मांचक मैच में गुचराथ टाइटन्स ने धमाकेदार चीत दर्च की है पहले बल्ले बाची करते हुए राजस्तान रॉयल्स ने चीत के लिए 167 रनू का लक्षु दिया जुसे गुचराथ टाइटन्स ने सार्थ विकेट खो कर हासल कर लिया गुचराथ के चीत में तीन हजार अन पूरे कर लिया है उन्होंने 94 पारियों में आईपल में अपने 3,000 अन पूरे किये है और डेविद वानन की बराबरी कर लिया है वानन ने भी इतनी पारियों में 3,000 पूरे किये थे T20 क्रिकेट में उमेश यादव ने एक नया करतिमान अपने नाम कलिया है सबसे छोटे फॉर्मेट में उमेश यादव ने अपने 2 सब्विकेट पूरे किये हैं इन्हें घरेलू क्रिकेट, इंटरनेशनल और IPL सभी में शामिल है उमेश यादव ने अपना दो सामा T20 शिक आईपेल की सभी टीमों के मालिकों और BCCI के अधिकारियों को कुछी जोपर चचवां करनी थी, अलाकि अब इस मिटिंग को पोस्ट पॉन कर दिया गया है जून से T20 वर्ल्ड कप का आगाज हो रहा उसमें पहले भारतिय टीम के मुख्य चोयन करता जिस आगरकर ने विदात कोली की चमकर सराना की है उनका कहना है कि कोली ने नकिवल रन और श्रतक बनाने के मामले में बलके फिटनेस के मामले में बेचमार्ट सेट किया है लगनों में एडिया के प्रवर्तत दस्तेनी बड़ी कारेवाई की है मांचेत्र विपरित निर्मित शॉपिंग कॉंपलेक्स सील कर दिया टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है रास्थानी के आश्याना के भद्रुक शेत्र में कारेवाई की है लगनों में नौकरी का जहासा देकर युवक से आठ लाग हड़पे हैं पश्यूपालन ने देशालन में लिपिक पत का जहासा दिया आरोपियों ने खुद को पश्यूपालन में तेनात कर्मी बताया सदादत गंच कोतवाली में मुखदमा दर्श किया गया अचावा में शराब के दोकान पर दबंगो ने बार पीट के है परितने लगा है लुट पार्ट करने का भी आरोज शराब ठेका मालिक से आप देख रहे हैं भारत का सर्वश्रीष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार अब देख रहे हैं भारत का सर्वश्रिष्ट न्यूस चैनल भारत समाचार रिशिकेश में पियमोदी ने भरी चुनावी उंकार विशाल जनसभा को किया संबोधित का उत्राखण में पाचो कमल खिलने चाहिए लखनों के अश्बाग इद्गाह में दिखा राजनतीत संग्राम रुजिश पाठा के खिये श्यादफ का अनोखा अंदाज हाथ पिला का दिगजो ने पेश की भाई चारिकी मिसाद मत्रपाउचे बसपा के नेशनल कॉडिनेटर आकाश आनन्द विजेपी सपा और कॉंग्रेस पर साधा रिशाना गोंडा में आचार सहितव लंगन में ब्रद भूशन चरन सिंग को नोटिस दर्जनों गाडियों का काफिला लेकर चलने पर दिया अगया नोटिस मौ में राजचे स्वयम सेवक संग ने बनाया वर्ष प्रतिपदा स्यकलो संग कारिकरताओन निकाला पत संचलन पत संचलन में घोश सहित दंड के साथ दिखे स्वयम सेवक प्रांद प्रचारक रमेशंद्र भी रहे मौन अर्विन के जिवाल को एक और जटका विजिलन्स विभाग ने एक निजी सचीव विभग कुमार को पत से हटाया विभाग में निक्ति को भी ठीक नहीं माना लखनों में इमाम मौलाना फजले मननान से मिले खिलेश यादव तीले वाली मस्जिद के इमाम है मौलाना फजले मननान चुनाव की ठीक पहले ब्यस्पी को लगा बड़ा जटका गुर्जर नेता मलूक नागर ने बसपा को छोड़ा आरेलडी का साथ अपनाया सितापुर में कथित बाबा के कबजे से किंग कोबरा बरामन वन्विभाग एधिकारी ने की किंग कोबरा की पुष्टी फिरोजबाद में पुलिस ने टापा कला इलाके में खाली प्लॉट में चल रही अवैद शराब पैक्री का परदा फाश लिया पदेपुर में संसरी के जत्याकान के आरूपी को पुलिस ने किया गिरफ्तारी वक रामों की पीट पीट कर हट्या अमबेटकर नगर में आग के तांडव ने गाउं में जम कर बरपाया कहर छपर नुमा चार मकान आग में जलकर हुए राक मशूर अभी नेत्री अदा शर्मा पहुँची आगरा वाइड लाइफ सोस के हाथी और बाहालू भालू के संरक्षर केंडर को देखा अदा शर्मा ने मत्रा हाथी संरक्षर केंडर में हाथियों फ्ले बनाया खाट लखीमपुर में गेहुखेत में अचानक आग लगने से मचान कम आठ बिगग गेहुखेत में आग लगने से मची अफरा तक्षर सितापुर में थान गाओं शेत्र में अग्याद कार्णों से लगी आद आग लगने से गाओं के पांच कर हुए जलकर राक मोबा के चर्खारी पुलिस ने लूट की घटना का किया खुलासा पुलिस ने चार आरोप्यों को किया गिरफ्तार बलिया में चेकिंग की दोरान पुलिस ने की बड़ी कारवाई पुलिस ने वैद शराद की असी पेटिया बरामत की कनोज में मुबाइल चोर को पुलिस ने गिरफतार की अलग-अलग जगों से चोरी किये दस मोपाई बरावर कानपूर में रूमा स्वामी हुंड़ई शोरूम में गिरा वाइपाई टावर टावर गिरने से सिक्योटी गार्ड की मौड महुबा में विस्पोटक कारूबारियों ने बढ़ाई विस्पोटक की कीमते कीमते बढ़ने से खनन कारूबारियों का आरूप श्रावस्ती में बच्ची के साथ दुशकर्म का आरोपी चढ़ा पुलिस के हत्ते, सुशना पर नहर के पास पुलिस ने आरोपी को पकड़ा बारबंकी में थाना कोठी पुलिस को मिली बड़ी सफलता, मादक पदार तसकरोप और पुलिस ने लिया बड़ा एक्शन, दो मादक तसकरोप को मोखे से पकड़ा गया, धाईसो ब्राम, अवैद, मार्फीन भी बराप राय बरेली में मामली सी बात को लेकर दबंगों ने मार्पीट की, दबंगों की बिटाई से महिला, गंभी रूट से भायल, महिला को किया गया, रिफ़र बरुखबाद में लूट की घटना का पोलिस और सोजी ने खुला सकिया, ये रिक्षा चालर से लूट करने वाले तीन आरुपियों को किया गया गिरफ़तार बरेली में पुरानी रंजिश को लेकर खुनी संघर्ष एक दरजन लोगों ने बाहर खड़े लोगों पर बोला हमला अलिगर किया गया से कन्योज में पुरानी रंजिश के चलते दो पक्षों में विवाद, विवाद के बाद जम कर चले एक पर्था गुराई बरेली में संदिक्त परिस्तित्यों में कोड़े के धेर में लगी आग मौझूद लोगों ने फार ब्रिकेट को भी सुचना पतेपुर में फैक्ट्रिया उगल रही एकाला धुआ प्रदूशन विवाद फैक्ट्यो का कर रहा है नजर अंदाज मानकों को दरकिनार करके चल रही है फैक्ट्रिया बस्ति में 28 साल की युवक्ति कुवानो नदी में लगाई छलां घटना की जानकारी पर पहुची पुलिस जाज में विजनौर में वन विभा की टीम और गुलदार का हुआ आमना सामने खेत में ग्रामिलो की मदद सी किया गया रैस्पी कन्योज घर में चोरी करने वाले चोर को पुलिस ते पकड़ा चोर की निशान देही पर एक बाईक रुपए बराम मदाईयों में बारातियों से भरी बस अनेंत्रित होकर पढ़टी गाजियबाद में मंदिर के भीतर्व से चोरों ने दान पात्र किया चोरी चोरी की घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस ने जाज परताल शुका सीतापुर में नबजात का शव मिलने से मचा हरकम मौके पर पहुची पुलिस लखनों में पुरानी रंजश को लेकर दो पक्षों में मारपीट जालॉन डेरी में चोरी का पुलिस ने किया खुलासा डेरी कर्मचारी ही निकले दूद मशीनों के चोर देवरिया में लार पुलिस को मिली बड़ी सफलता 25,000 का इनामिया बदमाश की रखतार करनल गंज में बच्चों के आपसी विवाद में मारपीट मारपीट की दौरान डूट पार्ट का भी आरूग सोन भदर में खेट में ट्रैक्टर जाने से दो पक्षों में जम कर विवाद मारपीट में एक पक्ष के साथ लोगों को खुराबल सी एक्सी लाए गया दूसरे पक्ष के चौदा लोगों पर मुकदमा दाज लखनों के अज़िये के प्रवर्तन दस्तिनी की बड़ी कारवाई टीम ने निरिक्षान के दौरान चोरी चिफे निर्मार को पाया पिली भीत में नहर के पुल के पीछे बैठा विशाल काय मगरमच लोगों ने सोशल मीडिया पर वीडियो बनाया बहराईच में ट्रेंज एक कटकर युवक की मौद गोंडा बहराईच रिल ज़रूप की है घर्टा सीथतापुर में डॉक्टर को मेडिकल स्टोर संचालक के पीटा नाराज मेडिकल संचालक अस्पताल पहुंचा थे एमर्चेंसी लखनों के उसे अंगर्ज इलाके में दुपक्षों में जमकर मारपीट पोलिस ने कई लोगों को हिरासत में लिया अम्रोह में लाठी डंडे से फरनीचर कारुबारी को पीटा उप्चार के दोरान कारुबारी शाकिर अले कि लाग प्रताब गड़ में संदिक्त परिस्तितियों में पार्क के जंगल में लगी आगास पास के लोगों ने पोलिस और फायर बिगेट को दूस पूछना कौशामवी में गेहों की फसल में आग लगने से मचान कम कई दीगा गेहों की फसल बरबार रिशिकेश में प्यमोदी ने भरी चुनावी हुंकार विशाल जनसभा कुखिया समदित का उत्राखन में पाचों कमल खिलने चाहिए लखनों के अश्बाग इद गाह में दिखा राशनेतिक संगम ब्रजेश पार्थक और अखिलेश श्यादव का नूखा मिल अनहात मिलाकर दिगजों ने पेश की भाईचारे की बिसाथ लखनों के अश्बाग इद गाह में अदा की गई नमाज बड़ी संख्या मिनेता और लोगों पर जमावड़ा डिप्टिसियम ब्रजेश पाठक मौझूद रहे चुनाव की ठीक पहले बिस्प को लगा जटका गुर्जर नेता मालुक नागर ने वसबा चोड़ कर आरेलडी का थामा दामन बधोई सीट पर उतारा विजेबी ने प्रत्याशी रमेश चंदर बिंद का टिकेट काट कर विनूद बिंद को बनाया उमीदवार इंडिया गडबंधन से ललितेश पती त्रिपाठी हैं यहाँ पर उमीदवार चैत्र नवरात्री पर्व का तीसरा दिन आज तीसरे दिन माचंदर घंटा की होती है पूजा नवरात्र में मादूर्गा के नौ सो रुपो की पूजा का है विधान शधालू और निलगाये देवी माता की जैकारे देवी मंदिरों में अपार भीर घर घर सजा माका करता है लखनों में इमाम मौलाना फजले मनान से मिले अखिलेश याद अब टीले वाली मस्जित के इमाम मौलाना फजले मनान सपा सुप्रीमों ने चांद रात पर दी शुक कामना है कारिकरता और नेताओं से मिले उनके आवास पहुचे वारानसी में अदा की गई ईद उनल फितर की नमाज कड़ी सुरक्षा के बेचेहर के जाबा मस्जिद में अदा की गई नमाज ईद गास एफ हर मस्जिदों के बाहर सुरक्षा की फुक्ता इंदजाम भारी संक्या में पुलिस फोर्स तैना शांतिपूल तरीके से कोई इद की नमाज सपा प्रवक्ता राजीव राय ने भी इद की शुपकाम नाय दी सुभा इद के नमाज में शरीक कोई सपा प्रवक्ता राजीव राय कहा ये भारत है यहाँ पर गंगा जमना तहजीब हमेशा पायम देखी चुनाव से ठीक पहले ब्यस्पी को लगा बड़ा चटका वसपा के गुर्जर नेता मलूप नागर ने छोड़ी पार्टी सीए मर्विन के जिवाल को एक और जटका विजिलेंस विभाग ने निजी सचिव विभाग कुमार को पत से हटाए विभाग ने नियुक्ती को सही नहीं वाना आलिगर में वसपा पूर पर जिला अध्यक्ष बीजेपी में शामिल तिलक राज यादव ने वसपा छोड़ी नई दिली में अशिश कुमार चोहान, UGC के मेंबर नियुक्त हुए इलाबाद युनिवस्टी के चांसलर थे अशिश कुमार भारस सरकार ने UGC का मेंबर इने नियुक्त किया आपके केर्जी किसान पश्ट, मतादे की सोनभद और कानपूर तमाम इलाखों में आपका जम करता अंड़, कई भीखा फसले बर्बार देवरिया में लार पुलिस को मिली बड़ी सफलता 25,000 का इनामी बदमाश गिरफतार देवरिया में चोरी की तीन बाइक समय दो अभ्यूक्त गिरफतार बिहार और उतर प्रदेश में करते थे बाइकों की चोरी एटा में बाइक सवार दो लोटेरों ने महिला से लूटी लूटपाट की, फीडित महिला से लूटी चेन और कान की छुंकी लखनों की LDA के प्रवर्तन दस्तेने की बड़ी कारवाई मालचित विपरीत निर्मित शॉपिंग कॉंप्लेक्स के असी हुँ राइबरेली में चलती कार के उपर गिरा बर्गत का पेर, कार सवारों ने अपनी जान बचाए लखनों में नौकरी का जासा देकर युवक से आठ लाख रुपे हर्फे, वशुपालन ने देशालेय में लिपिक पद का दिया जासा बेराइच में बकाय पैसों को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट, लाटी डंडे और धारदार हतियार से ये वक्त ने बोला हम्ला इटाबा में शराब की दुकान पर दबंगो ने की मारपीट, पीडित ने लगाया लूट पार्ट करने का आरूप अमेठी में सरकारी भूमी पर कराय जा रहा था, अवैद निर्मार चानकारी मिलते ही, स्टेव ने राजसु टीम को मौके पर हुँ जा बागपत में आठ साल की बच्ची के साथ पैक्टरी के सलस्में निकिया दुशकर्म का प्रियास, बहनों के साथ आईस्क्रीम लेने गई थी बच्ची अलीगर्ण में मामुली काह सुनी को लेकर दो लोगों में खूली संघर, शेक्युवा, गंवी रूप से खायल, गर्दन पर लगा च्वाकु बारवंकी में पिकप पनेंत्रित होकर गड़े में पल्टी, लोगों ने चालक को केविन काट कर निकाला बाहर कानपुर्दयात में SBI के लॉकर्स इलाकों के गहने हुए लापता, लॉकर धारक महिला ने पुलिस को दी जान काले पीनी भीत में दिखा तेज रफ्तार का कहर बेकाबू डंपर ने बाइक सवारों को रॉन्दा पाच लोगों की माद मिर्जापुर में सरोबर में मिला इलापता युवक काशाव एक दिन पहले घर से निकला था ये विक्ति में दो युफ्तियों पर मनभाण युफ्कोरने फिका जोलन शिर्पदार, बाइक सबार दो अग्यात युफ्कोरने फिका जोलन शिर्पदार, आरत कम गाजयवाद में पुलिस की काड़ी के बोनट पर बैट कर बनाई रील, रील को सोशल मीडिया पर बायोत किया स्ल्टान पूर में सपा प्रत्याशी धीम निशाथ का बड़ा आपको बतादे कि खुले आम लोटों की कड़िया था हमारे सपा प्रत्याशी सौली बिधायक ताहिर खाल और दे रहे हैं नोटों की कड़ि क्यामरा देख ताहिर ने पैसा लेने सिल्कात लिया दिलि में वीजेपी ने भदो इस पर तारापना प्रत्यासी विनोज बिंद को वीजेपी ने बनाया उमिजवार वीजेपी निरमेश बिंद का काटा टिकेट दिल्ले में कार जगिंग करने वाले गिरोग का परदा पास स्पेशल स्टाफ की टीम में चार लोगों को पकड़ा गया कुस दिन पहले कारोबारी की बूटी गई सी कार मेरट में बीजिपी पार्षद निताओं के साथ प्रचार कर रा दारोगा फोटो वारल होने के बाद दारोगा हरिश निलंगो चंदॉली में नकली नोटो का एक सौधागर चढ़ा पुलिस के हद्टे तीन लाग पिछटर हजार नकली नोटो के साथ अभ्युक्त को किया गिरफ़तार परुकाबाद में किसान यूनिन के ब्लॉक सचिफ के जहर खाने का मामला अधिकारियों की प्रतारना सियाहत होकर खाय था जहर अमेठी में बनारस से लखनों की तरफ कोईला ले जा रही मालगाडी के डिब्बे से लिकला धुआ सोचना मिलते ही पहुच्छे आग पिफ के तमाम लखनों में 25,000 का इरामिल उटेरा अंकल गिरफ़तार पुरुखबाद में युवक ने आम के बाद में पेर्ट से लटक कर दी जान ग्रामिलों न युवक को आम के पेर्ट से लटक का देख पुलिस को दी जान करी पुलिस ने शफ को पोस्टमाटम के लिए भी जान मतरवा में खेट में 35 साल के अग्यात व्यक्ती का शव मिले से फैली सलसनी पूलस ने पंचायत नामा की कारवाई की वाद शव को वर्चिनी में रखवाई रुड़की वध्याच शेत्र में इद की नमाज पढ़ी गई शहर काजी ने कराई देश में अमन चैन की दुआ शांती पूर्वक पढ़ी गई इद की नमाज अपर मुखियर निर्वाच्छन अधिकारी विजय कुमार जोगदनलेरी मीडिया सेंटर में प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए बताये कि राजी के सभी जनकदों में घर घर जाकर पोस्टल बैलेट के माधियम से पहले चरण की मतदान की तारवाई आज पूरी होगी लोग सभा चुनाव को लेकर बीजय पी किस तरह की तैयरी करी इसको लेकर क्याबिनेट मंत्री सौरब अगोडा निगताए कि दोनों लोग सभा सीचों में काफ्री साकारात मक्ता बीजय पी के लिए चल रही है कॉंग्रेस की बरिशनेता प्रियंकादान दित्राखन में दो जन सभाव को संबोधित करने जा रही हैं जिसको लेकर तमाम तैयरी चल रही है बीजय पी की विधायक विनो चमोली ने मानगर कारेले में प्रिस वार्ता करके का कि बीजय पी अपने मोल सिधान्तों से कभी नहीं है 1951 में जन संग गठन से लेकर 1910 में बीजय पी की गठन के बाद भी पार्टी ने अपने मोल समधान्त से कभी भी समझाता नहीं देरादूर में लाटपूर जंगल में लगी आग, आग की लप्ते देखते ही फैल गई चारू तरफ, सुष्टा मिलते ही वाइट सर्विस यूनिट मौके पर फखची बढ़ती गर्मी के साथ देंगू की संभाब नाय पढ़ी जिसको लेकर नगर निगम ने फॉगिंग प्रक्रिया को देज करवा दिया उतर काशी में आग लगने से दो मकान जलकर खाग पायर सर्विस नियाग पर पाया खाबू जानमाल का कोई मुपसान में जॉइंट पेंड के लिए डॉक्टर और्थो ओएल के अमेजिंग रिजल्ट सब को पता हैं पढ़ कि पुराने और जादा बिगड़े दर्द के लिए डॉक्टर और्थो ओएल के साथ-साथ डॉक्टर और्थो कैपसूल्स को भी रेगिलर यूज करने चाहिए ये कोई ट पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी डॉमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की सर्वकां रखे सब कंट्रोल में जोडों का दर्थ भले ही परिशान करें पर नूरानी देल का साथ है तो जिन्दगी क्या बात है तकन पर नैनी का मशूर और एकको ट्रेटमार्क देख कर ही खरीदें आसे बाह क्या बात है कार्याले नगरनिगम कानपुर के तरफ से देश प्रदेश एवं कानपुर नगरनिगम वास्यो को रंगु के महापर्व होली की हार्दिक शुपकाम नाए एवं बधाई आओ मिलकर कानपुर को बनाए सुन्द शिवशरणपाजी एन आई एस नगरायुक्त कानपुर नगरनिगम ग्रीन पार्क स्टेडियम में डिरेक्टर पवेलियन और विजिटर गैलरी बनाने पर कानपुर के नगर आयुक्त, स्मार्ट सिटी के सीओ शिवशरान अपाजी एनको दिल्ली में कानपुर के लिए दिया गया बेस्ट हेरिटेज और प्रिवेंशन अवर्ड, नवे स्मार्ट सिटी में किया प्रतिभाग, एक्स्पो में शेहर में डेवलप की गई योजनाओ को किया गया प्रदर्शित, शास्री नगर सेंट्रल पार्क में एक करोण से ज्यादा की लागत से फीफा सर्टिफाइड बानक के अरुसार बने फुटसल मैदान की सराना की गई, आओ मिलकर कानपूर को बनाए सुन्दर, शेफचरन अपाजी, एन नगरायूप्त, कानपूर नगर निगम चांदनी होस्पिटल प्राइवेट लिमिटेड 24 घंटे एमर्जेंसी सेवाई देने वाला मल्ति स्पेश्यालिटी होस्पिटल आर नगर कानपूर और चांदनी स्कूल अफ नर्सिंग और चांदनी कॉलेज अफ नर्सिंग अगर आप भी बनाना चाहते हैं परेमेडिकल स्टाफ के तौर पर करियर तो जोईन करिये चांदनी स्कूल अफ नर्सिंग और परेमेडिकल सेंटर 347 विकास नगर लखनपूर कानपूर और माकेदार चीत दर्च की है पहले बल्ले बाची करते हुए राजस्तान रॉयल्स ने चीत के लिए 167 रनू का लख्षु दिया जुसे गुछरात टाइटन्स ने साथ विकेट खो कर हासल कर लिया गुछरात के चीत में राशुत खान के हैं भूमिका रही जिनोंने 11 गेंदों में इनाबाद 24 रन बनाए शुमंगिल ने राजस्तान रॉयल्स के खलाब 72 रन बनाए लेकिन इस मैश में 27 रन बनाते हैं उन्होंने आईपियल में अपने 3000 रन पूरे कर लिये हैं उन्होंने 94 पारियों में आईपियल में 3000 रन पूरे किये हैं और डेविद वॉनर के बराबरी कर लिये हैं वॉनर ने भी इतनी पारियों में 3000 रन पूरे किये थे T20 क्रिकेट में उमेश यादव ने एक नया किर्थिमान अपने नाम कलिया है सबसे छोटे फॉर्मेट में उमेश यादव ने अपने 200 विकेट पुरे किया है इन्में घरेलू क्रिकेट, इंटरनेशनल और IPL सभी में शामिल है उमेश यादव ने अपना दो सामा T20 शिक्तार ये शस्वी जयस्वाल को बनाया IPL के 2025 के सीजन को लेकर 16 अप्रेल को एहमदाबाद में एक मिटिंग होनी थी जुसमें IPL की सभी टीमों के मालिकों और BCCI के अधिकारियों को कुछी जीजों पर चर्चांग करनी थी अलाकि अब इस मिटिंग को पोस्ट पॉन कर दिया गया है जुन से T20 वर्ल्ड कप का आगाज हो रहा उसमें पहले भारतिय टीम के मुख्य च्वेंड करता आजिस आगरकर ने विदात कोली की चमकर सराना की है उनका कहना है कि कोली ने नकिवल रन और श्रतक बनाने के मामले में बलके फिटनेस के मामले में वेजमार सेट किया है लगनोगे एंडिये के प्रवार्तर दस्तेनी बड़ी कारेवाई की है मान चेत्र विपरित निर्मित शॉपिंग कॉंपलेक्स सील कर दिया टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है रास्थानी के आश्याना के भद्रूक शेत्र में कारेवाई की है लगनों में नौकरी का जहासा देकर युवक से आठ लाग हटपे है पश्यू पालन निर्श आलन में लिपिक पत का जहासा दिया आरोपियों ने खुद को पश्यू पालन में तेनात कर्मी बताया सदादत गंच कोत्वाली में मुखदमा दर्च किया गया इटावा में शराब के दुकान पर दबंगों ने मारपीट के पिरितने लगाए लूट पार्ट करने का भी आरोश शराब ठेका मालिक से तीन लोग घायल हो गए बारदाद कर आरोपी मौके से हुए फरार मामले की जांच परताल करने पहुँचे पुलिस बहराईश में बकाय पैसे कोले कर दो पक्षों में जमकर मारपीट लाठी डंडेव और धारदार हत्यार से युवक ने बोला हमला चबाभी हमले में युवक और बजुद दोड़ हुए घाल अमेठी में सरकारी भूमी पर करायश्वारा था वैंध दर्मार जानकारी मिलते ही यह स्ट्रियम ने राजोस्वत टीम को मौके पर बेचा जाश में दोशी पाए गए ग्राम प्रधान समें दो अने लोग सारवजनिक संपत्ति नोकसान अधिनियम के तहत केस तरच कर लिया गया हैचा में बाइक सवार दो लूटेरे ने महिला से लूट पाट किया परिड़त महिला से लूटी चेन और कान की जुमकी अपने पती के साथ बाइक से वो गाव जा रही थी पिड़तने थाने पहुचका है लूटेरे के खलाफ शिकायत किया घटना की जाज कर पुलिस लूटेरे की तलाश में जुट गई है बागपद में आठ बशे बच्ची के साथ फैक्टरी के सेल्समेंस ने दोशकर्म का प्रयास किया बहनों के साथ आईस्क्रीम लेने गई थी बच्ची पुलिस ने आर ओपी सेल्समेंस को गिरफतार क्या सेल्समेंस को गिरफतार कर कारेवाई में जुटी पुलिस मिर्जापूर में सरोवर में मिला लापता युवक का शब एक दिन पहले घर से लापता था सरोवर में नहारे गये ग्रामिडों ने पुलिस को सूचना दी युवक मालसिक रूप से विचिप्थ था कानवर्ट देहाद में SBI के लॉकर से लाखों के गहने वे लापता लॉकर धारफ महिला ने पुलिस को सुचना दी सुचना पर पहुंचे पुलिस चानवीर में जुट गई है बैंक करमचारियों पर लापरवाही के आरूप लगाए गया है थारा रूरा छित के कस्पा रूरा के SBI का ये पूरा मामला है अलिगर में मामूली का आसुनी कोले का दो लोगों में गोनी श्यंगर्स देखा गया है एक युवग गमी रूप से घायल हो गया है गर्दन पर उसे चाको लगा है चाको मार कर हमलावर मौके से फरार हो गया पुलिस ने घायल को शुलास पताल भेचाए थारा रोरावर के इंद्रा नगर सब्ची मंडी का ये पूरा मामला है आईपेल दोहचा 24 के 24 में मुखाबले में राजस्थान रॉयल्स और गुच्राथ टाइटन्स के भीश खेले गए रोमान्चक मैच में गुच्राथ टाइटन्स ने धमाकेदार चीत दर्च की है पहले बल्ले बाची करते हुए राजस्थान रॉयल्स ने चीत के लिए 167 रॉयल्स और गुच्राथ टाइटन्स ने सार्थ विकेट खो कर हासल कर लिया गुच्राथ के चीत में राशुत खान के हैं भूमिका रही जिनोंने 11 गेंदों में इनाबाद 24 रॉन बनाए शुमन गिल ने राजस्थान रॉयल्स के खलाब 72 रन बनाए लेकिन स्मैश में 27 रन बनाते हैं उन्होंने आइपेल में अपने 3000 रन पोरे कर लिए हैं और डेविद वॉनर की बराबरी कर लिया है वॉनर ने भी इतनी पारियों में तीन हजारन पूरे किये थे T20 क्रिकेट में उमेश यादव ने एक नया किर्थिमान अपने नाम कर लिया है सबसे छोटे फॉर्मेट में उमेश यादव ने अपने दो सब्वेकेट पूरे किये हैं इन्में घरेलू क्रिकेट, इंटरनेशनल और आईपेल सभी में शामिल हैं उमेश यादव ने अपना दो सामा T20 शिक्तार यशस्वी जयस्वाल को बनाया आईपेल के 2025 के सीजन कोले कर 16 अपरेल को एहमदाबाद में एक मिटिंग होनी थी जुसमें आईपेल की सभी टीमों के मालिकों और बी सीसी आई के अधिकारियों को कुछी जो पर चच्चा करनी थी अलाकि अब इस मिटिंग को पोस्ट पोन कर दिया गया है जुन से T20 वर्ल्ड कप का आगाज हो रहा उसमें पहले भारतिय टीम के मुख्य च्च्च्च करता जिस आगरकर ने विदात कोली की चमकर सराना की है उनका कहना है कि कोली ने नकिवल रन और श्रतक बनाने के मामले में बलके फिटनेस के मामले में बेशमार सेट किया है टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है रास्थानी के आश्याना के भद्रूप शेत्र में कारेवाई की है लगनों में नौकरी का जहासा देकर युवक से आठ लाग हटपे हैं पश्यूप आलन ने दिशालन में लिपिक पत का जहासा दिया आरोपियों ने खुद को पश्यूप आलन में तेनात कर्मी बताया सदादत गंच कोत्वाली में मुखदमा दर्च किया गया इटावा में शराब के दुकान पर दबंगों ने मारपीट के परितने लगाये लूट पार्ट करने का भी आरोज शराब ठेका मालिक से तीन लोग खायल हो गये बारदात कर आरोपी मौके से हुए फरार मामले की जाच बरताल करने पहुंचे पुलिस बहराईश में बकाय पैसे कोले कर दो पक्षों में जमकर मारपीट लाठी डंडे वो धारदार हत्यार से युवक ने बोला हमला जबाभी हमले में युवक और बजुद दोर हुए घाल अमेटी में सरकारी भूमी पर करायश्वारा था वैक दर्मार जानकारी मिलते ही यस्ट्यम ने राजोस्वत ट्रीम को मौके पर बेचा जाश में दोशी पाए गए ग्राम प्रधान समें दो अने लोग सारवजनिक संपत्री नुकसान अधिनियम के तहत के सर्च कर लिया गया हैचा में बाइक सवार दो लूटेरेरी महिला से लूट पार्ट किया परिड़त महिला से लूटी चेन और कान की जुमकी अपने पती के साथ बाइक से वो गाव जा रही थी पिड़तने थाने पहुचका है लूटेरे के खलाफ शिकायत किया घटना की जाज कर पुलिस लूटेरे की तलाश में जुट गई है बागपद में आठ वर्षे बच्ची के साथ फैक्टरी के सेल्समेंस ने दोशकर्म का प्रयास किया बहनों के साथ आईस्क्रीम लेनी गई थी बच्ची पुलिस ने आरोपी सेल्समें को गिरफतार क्या सेल्समें को गिरफतार कर कारेवाई में जुटी पुलिस नाकूर में बियस्पी अध्यक्ष मायवती का बीजेपी पर बड़ा हमला बीजेपी साम्प्रदाइक संकीर मानसिता वाली पार्टी कॉंग्रेस सत्ता से गई ये भी जाएंगे पश्चमी रण में भीशर संग्राम जारी बुलन शहर में जयन चौधरी बोले की साइकल फिसल चुकी है मलुक नागर राश्री लोगदल में हुए शामिल अखिलेश यादव पर भढ़के मौलाना तौकीर रजाव का आरिसेस के कहने पर चल रहे हैं अखिलेश यादव समाजिक नया मोर्चा से तौकीर उतारेंगे अपना उमीद बार्ट पीली भीत में तेज रफ़तार का कहर दो बाइक सवारों को डंपर ने कुछला हादसे में पांच की मौत बारा बंकी में तेज रफ़तार ट्रक ने तीन लोगों को कुछला हादसे में महिला और बच्चे की मौत स्वागत है आपका भारस समचार में आपके साथ मैं हूँ स्वातिश शर्वास तब शुरुआत बड़ी खबर के साथ बारबंकी में तेज रफ़तार से एक बड़ा हाथसा हुआ है ट्रक ने तीन लोगों को कुचल दिया है इस हाथसे में महिला और बच्ची की तत्काल मौत हो गई एक घायल भी है पुलिस ने घायल को जिला स्पताल में भरती कराया है शफ को कबजे में नेकर पोस्माटम के लिए भेजा गया है वाकियाज जहागिराबाद थानक्षेत्र के अंतरगत पारा खंदौली का बताया जा रहा है बड़ा हाथसा दो लोगों की मौत एक जखमी हुआ है शफ को पोस्माटम के लिए फिलाल पुलिस ने भेजा है साहरनपूर में दिल्ली यमुनोत्री हाइवे पर दो बाइकों की भिड़न्त हो गई जिसमें एक युवक की मौके पर ही माथ हो गई दो की हालत गंभीर है घायलों को प्राइवेट वाहन से अस्पताल दे जा गया आरिवेट wanna थाएंग अस्पताल रही हो जा प्राइव घाएवाथ प्राइव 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 प्राइवेश प्राइवेश लखनों में क्याबिनेट मंत्री ने ग्री मंत्री से मुलाखाद की अमिशा से मिले मंत्री संजा निशाद संजा निशाद और उनके बेटे ने मुलाखाद की क्याबिनेट मंत्री ने ग्री मंत्री अमिशाद से मुलाखाद की देखिए तस्वीरें भी सामने आई हैं हम इस शाह से मिले पहुचे मंतरी संजे निशाद संजे निशाद और उनके पे आगरा में बसपा के नेशनल कॉडिनेटर आकाश आनन ने जनसभा को संबोधित किया और कहा कि एक मंझे हुए खिलाडी की तरह वो नजर आये आपको बता दे कि बीजेपी से लेकर समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पर वो जमकर आकरामा रहे आकाश आनन निकाह कि जो सरकार आट बजे के बाद बच्चियों को कोचिंग के लिए सुरक्षा ना दे पाई वो महिला सुरक्षा की बात कती है लाल टोपी पहन कर आये समाज को तोपा पहना कर चले गए आज कर बोलते हैं भारत जोड़ो भारत जोड़ो साट साल दिया इस जंता नहीं ने साट साल तक सथा में रखा तब तो तुम लोगोंने भारत नहीं जोड़ पाए आज जब तुमारी हालत इतनी खस्ता हो चुकी है तो तुम सड़क पर घुनकर भारत जोड़ो की बात करते हैं मेरा समाज भारत जोड़ो की बात नहीं करता है हमारा समाज रोजगार की बात करेगा हमारा समाज आज की बात करेगा बहुत हो गया, साथ साल बहुत लंबा समय होता है, अगर साथ साल में तुम ना काम करता है, तो आज आगे भी पांच साल से नहीं कर पाओगा, जिद समय समय पर योजनाई निकाल के रहते हैं, आपके ध्यान बढ़ता हैं माबापों की सुरक्षा के लिए हमने किसको बोलता ह हम अपनी सर्कार पर ही वर्मुशा कर सकते हैं, कि वो हमारे माबापों की हमारे बढ़ों की सुरक्षा करेंगे, पलंतु यहां के मुख्यमंत्री जी बड़े गर से चुक्चा ओर्डर पास करते हैं, रात को आठ बजे, कि भई, कल से लड़किया, शाम को आठ बजे के हमारे मुख्यमंत्री जी इसकी गैरंटी नहीं ले सकती, कि भई, हमारी बेडियों को सुरक्षा दे सके, परंतु चौड के बहुत अच्छे से घर से भूम के बोलते हैं, कि आज उत्तरप्रदेश में बच्चा बच्चा सुरक्षत है, अरे भई, भूका मार दिया राष्ट्रिय लोगतल के राष्ट्रिय अध्यक्ष जन चौधरी निरोकसभा, गौतम बुद्ध नगर सीट से बीजेपी के प्रतियाशी महिश शर्मा के समथन में बुलन शहर में गुलावटी के इलाके में एक जनसभा को समोधित किया परिवार के सब लोग जिम्मेदार लोग उपस्तित होंगे, आज शुब अफसर है, मैं ईद की बदा ही देता हूं देशवासियों को, नव वर्ष का तिवार चल रहा है, और इस पाक पावन अफसर पर एक संदेश अपने लोगों को दूँगा, मलुक नागर जी, वरिष् एंडिये को मजबूत करना है, यहां से डॉक्टर महिश चर्मा जी और बुलन शहर से भी बीजेपे के प्रत्याश्ची के पक्ष में, भारी मदान करके, मुझे भी मजबूत करें, और चार सो पार के नारे को पूरा करें, यहां से लोगल एंडिये का एक अंग है, और लंबे समय से अपिक्षेत एक मांग थी, उनको भारत रतन दिया है, आज उन्ही के परिवार के वसीयत लिए वे उनके पौत्र, आज मेरी लोग साब आप छेतर में आये थे, मेरे समर्थन में, भारती जनता पार्टी के समर्थन में, एक संकल्प लेकर गए हैं, कि दोनों पार्टियां मिलकर देश को आगे ले जाएंगी, उधर बरेली में मौझूदा सांसत का टिकेट कटना, बीजेपी के लिए गले की फास बन गया है, जिसके चलते बरेली में विरोध का दौर जा रही है, देखे हमारी एक खास रिपोर्ट भारतिय जंता पार्टि के आठ बार के सांसत संतोष कंगवार का टिकट कटने के बाद से परेली में काफी उठा पठक चल रही है, एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप भी जमकर लगाए जा रहे हैं आज मेर डौक्टर उमेश कौतम पर आरोप लगाया गया कि उन्होंने एक सभा में संतोष कंगवार के खिलाफ अमर्यादित टिपडी की, जिसके बाद जमकर बवाल हुआ, मावला दूल पकड़ा तो प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद सिंग चौधरी को भेजा गया, जह सिवा ट्रस्ट में जमकर हंगामा हुआ, इतना ही नहीं उन्हें बंधक बना लिया और काफी देर तक गेट नहीं खुला, संतोष कंगवार को लोगों को समझाना पड़ा तब जाकर बमुश्किल गेट खुला, लेकिन उसके बाद लोगों ने उनकी गाड़ी को चारो करने की बात कहीं जानगारी है इस बारे में ताक क्यों कहा है इपबही ने समयधा इस परड़ादी को चात पर अनावर्शक ऐसी चलती रहते हैं तुराह में चलाते हैं धन्नवाद जो हमारे समाद के साथ हुए मानने महोदे जी के साथ जो बात हुए यहां के जो नेर थी उन्होंने बड़े मज से टिपड़ी की थी क्या टिपड़ी थी मैड़मागा? यह कुद्पड़ी की थी कि इक बहुत बड़े जनिप परित इनी पेड़े जिनका में नाम नहीं रूहा हुए उनको तो मैने नहीं प्योन हैं और आने वले समय में उनको पटक पटक के माननों और इंट से इंट बगत बजा दूंगा और उनके अगर वह बाउप से पैदा है तो मंच दोरा कहीं यह वागा संतोष कंगवार के समर्थन में काफी संच्छा में लोग उनके कारयाले पर इकठे हुए और फिर धने पर सडक पर बैट गए और नारेबाजी करे लगे इनमें से जादा तर कुर्मी समाज के लोग थे और उन्होंने मेयर के इस्तिफ़े की मांग की हंगामा करने लोगों ने कहा कि अगर मेयर का इस्तिफा नहीं किया जाएगा तो कुर्मी समाज चुनाव का बहिशकार करेगा और इतना ही नहीं समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को लड़ाया जाएगा दर असल बरेली लोग सभा में साड़े तीन लाख से अधिक कुर्मी समाज के लोग हैं यही बज़ा है कि संतोज कंगवार लगातार वहाँ पर जीतते आ रहे हैं सब्सक्राइब कर लिया और पूरी पार्टी माने संतोज जी के नित्युत में बरेली में एक जुट होकर पार्टी के प्रत्यासी के लिए काम करेगी सब्सक्राइब के लिए पार्टी के अंदर ही गुटवाजी हो रही है तो इन सब की बीक में बड़े नेताओं को खुद कंगवार जी को आना चाहिए सांसर है और उनको प्रेस कंवार जी करनी चाहिए हो किसी जात ही अब जात विशेश का नाम लिया गया हो तो फिर यह जानबूश के इस तरीके की जो साच से हो रहे हैं ऐसे सब्सक्राइब के खिलाब भार्टी जनता पार्टी को कारवाई करनी चाहिए और तेकि जब भी सुनाव आता है तो जो मैं पार्टी है उनके हर पा जो एक आडियो की बात कही जा रही है कि उफला विक्ति ने ऐसा वोला संटोस जी के लिए ओ आडियो कितनी सच्चा ही है कितनी नहीं है यह तो बात की बात पर जो ऊंपती जा जा आ है है वाई भूपेंज जोधरी के जाने के बाद भी कई худव तक हंगामा चलता रहा दरसल जब से संतोष गंगवार का टिकट काड़ कर संग से जुड़े पुरो मंत्री छटरपाल गंगवार को टिकट दिया गया है तब ही से लगातार छटरपाल गंगवार का विरोध हो रहा है आलम ये है कि कुछ दिन पहले एक खबर आई थी जिसमें छटरपाल गंगवार ने कहा था मुझे कोई चुनाव नहीं लड़ा रहा है इसलिए मैं अपना टिकट सरेंडर कर दूँगा हलाकि जब इस बारे में छटरपाल गंगवार से पूछा गया तो उन्होंने इस बास से इंकार कर दिया था और इसे विपक्षियों की साज़िश बताया था उन्होंने कहा था कि सभी लोग मेरे साथ हैं और मुझे चुनाव लड़ा रहे हैं वहें इस मामले में सांसर संतोष गंगवार के साले विरिंद्र गंगवार और फबीरू का कहना है कि मेर ने संतोष गंगवार के बारे में आमर्यादित टिपड़ी की है के देखा जा रहा है वही जो संतोष गंगवार आठ बार के सांसर हैं बरेली से सांसर रहें कई बार केंद्रिय मंत्री रहें उनके सखमर्थ को में बड़ा उबाल देखने को मिल रहा है कि कुछ लोग हैं तशाक किस समर्तक हैं जो इस वास्का ग्रोथ करें इससे चुनाओ पर आने वाले चुनाओ पर कोई पर्ख भी पड़ेगा अब तो ये आने वाला वक्त यानिकी सास मई बताएगी कि आखेर भार बरेली की जनता किसको लोक्तवा भेजने का काम करती है कैमरा में नितिम जैसा दीकक शर्मा बारा समचा बरेली साहरन पुर में ये तीसरा दौरा होने जा रहा है अगली बड़ी खबर लखनों से मौलाना कलबे जबवाद के आवास पहुचे नीरस सिंग विजेपे नेता नीरस सिंग ने भेट की इद की शुब कामना दी मौकेश शर्मा ने भी मिलकर इद की शुब कामना दी मौलाना खरी खालिद रशीद फरंगी महली भी उनके साथ मौजूद रहे उदर लखनों में मौकेश सचीफ दुरगा शंकर मिश्रा ने माच चंद्रिका देवी मंदिर में माथा ठेका माकेश दरबार में विधी विधान से पूजा अर्चुना की तीसरे नवरात्रि में माच चंद्र का देवी में टेका माथा साथी साथ मंदिर परिशन में परेटिम भवाग के हो रहे कारियों का भी निरिक्षन किया मंदिर संडक्षा को और MLC पवन सिंग चौहान मौजूद रहे मेला विकास समिति के सदे से भी मौजूद हापुल में पुलिस ने दो अफीम तस्तरों को दबोचा है आरूपियों से 5 किलो 100 ग्राम अफीम बरामद हुए मेरा टेंटियाफ कीम और गढ़ कोद वाली पुलिस ने नारूपियों को धर्द बोचा है शामली में बेस्पी प्रत्याशी ने आचार सहीता की जमकर धजिया उड़ाई है केराना से श्रीपाल राड़ा को वेस्पी प्रत्याशी बनाए गया है और ऐसे में वेस्पी प्रत्याशी ने सैकलो लोगों की फीर गुला ली सभा के बाद गाओं में ढोल बजा कर जुलूस निकाला गया स्थानिय और पुलस प्रशासन की भी कोई पर्मीशन नहीं लिए सबसे पहले तो मैं मैंगोरी से बीजेपी प्रत्याशी घुशित होने के बाद जैवीर सिंग ने शेतला मंदिर में पहुचकर पूजा चुना की जैवीर सिंग ने कारिकरताओं से मुलाकात की चुनाब जीतनी की टिप्स दिया और उने कहा कि बीजेपी जबार अस्ती की सिटे जीतेगी कि लोगों का उस्ता जो पहुर्या यही चुनाब को आधार है पूरे लोगसवा का प्रजित तुखाई पढ़ा है कि जो तार करता में है यही मैनपुरी का परवर्तन लाएगा यही कमल खिलाएगा यही भववा लहराएगा इस बार परवर्तन सुनिश्चत है गड़ अधर कौशंबी में जमीन के विवाद को लेकर दो पखशों में जमकर लाठी दंडे चल गया है। गुष्यों सेघ्ट करते हैं और अगली खबर गाजीपूर से है इद पर मुक्तार अंसारी के घर पर भी लोगों का भारी जो हुजून था वो जमा रहा मुधाबाद में मुक्तार के पैतरक घर पर बड़ी संख्या में लोग जुटे पता दे कि मुक्तार की मौत के बाद ये परिजनों के लिए पहली ईद है और ऐसे में सादगी के साथ परिजनों ने ईद मनाए देवरिया में भारस समचार की खबर का बड़ा सर योगतियों पर ऐसे डिटेक कारण पर पुलिस का बड़ा एक्शन मुटवेड के दौरान दो बदमाशों को बोली लगी है दोनों आरूपियों को अस्पताल में भर्ती कराए गया है गौरी बाजार धानक्शेत्र के कालवन के पास मुटवेड हुई थी एसपी संकल्प सर्मा भी मौके पर रबाना हो गया पतेपुर में भारती किसान यूनियन की राष्टी प्रवक्ता राकेश टिकैद का कारिकरताओं ने जोड़दार स्वागत किया किसानों की समस्याओं पर राकेश टिकैद बोले कि खेतों में आग लगनी की घटनाओं को रोखना आवश्चक है सरकार से किसानों की समस्याओं पर बात करेंगे कारिकरताओं पर फर्जी मुकदमे बरदाश नहीं होगे यह पूरे परदेश वर्म है पूरे परदेश वर्म है इस तरह की समस्याओं और इसमें चागरुक सब को होना पड़ेगा कि सरकार कूपी रहना पड़ेगा जो आम लोग हैं कि सोट सरकुट ना हो बीडी पिने वाले या कोई आग जला दें उससे सब को शावदान रहना पड़ेगा अपना इंतियाम राखें अगर एक खेत माग लगी कि तो बहुत दूर तक जाती है अपने फसलों को उठा के घर तक लेका है यूँकि इस टाइम पे फसल सबसे महत्पून है अलक्सम से दूर रहे है ओट जिसको देनी है वो अपना देले ज आदेनी है लेकिन है कि किसी की चंटा लगागा कि किसी की गाड़ी में बैठना हो करना उससा दूर रहना चाहिए अमेटकर नगर में दो पक्षों के बेच पत्थर बाजी का मामला सामने आए है आप सिद्वाद में मारपीट का वीडियो वाइरल हुआ है सोचना पर पुलिस पहुंची मामले को शान्त करवाए गया अलग-अलग समुदायों से जुड़ा ये मामला बताय जा रहा है हाला सिद्वाद के मामला बताय वाइरल हो ये मेंगले क सकत्ता रहा है ऊचसै कि उत्ता है सोचना प्रु तेया पुलिस प्रगंगी वेखने कि ए्क्रश है क्ष LIVE लखनों में हजरत गंज के गोखले मार गिस्थित खनिच भवन में भीशनाग लगी लेकिन अब ये पूरा मामला किसी बड़ी साज़िश की तरफ भीशारा कर रहा है यही वज़ा है कि इस अगनी कांड की जाच उत्तर प्रदेश स्टेफ को दी गई है स्टेफ की टीम ने फॉरंसिक टीम के साथ अपनी परताल शुरू कर दी है तो अगनी कान की जो जाच है वो उत्तर प्रदेश स्टीएफ को दी गई है स्टीएफ ने खनिच भवन पहुचकर आज मामले की जाच परताल शुरू की क्योंकि देखें से पहले भी लगातार ये मामला काफी सुर्खियों में रहा था यहां से कई महत्वपूर्ण दस्तावेज फाइलों को खंगाला गया कुछ जो महत्वपूर्ण दस्तावेज थे उनको टीम ने अपने कबजे मिलिया कल खंग भवन में भी शुर्ण आग लगी थी और ये मामला काफी सुर्खियों में भी रहा था लेकिन अब ये बड़ा सवाल है कि यह आग वाकई में लगी है स्वाभाविक तोर पर लगी है या फिर इसके पीछे कोई और घट्टा है तमाम पहलों की जाच परताल हो रही है हजरत गंके को खिले मार्क पर खंग भवन में लगी आग के मामले में बड़ा फैसला सरकार ने लिया है और इस पुरे मामले में एस्टे अप को जाच सौप दे गई है इसके अलावा विभाग की तरफ से भी जाच कमेटी का गठन किया गया है जो कमेटी जाच लगातार सुरू कर चुकी है और एस्टे अप की टीम इसी जो आप देख रहे हैं यह जो खनिज भवन है जहां पर आप देखे कि लाश्ट में फार्स सेकेंड थर्ड जो फ्लोर है उसमें जो है भीसरा आग जो है वो लगी थी और जिसके चलते जो तीनों फ्लोर है वो जल करके पू विवा की डिरेक्टर है माला सिर्वास्तो साही जो तमाम जो करमचारी अधिकारी है वो मौझूद थे लियाज़ दूसरा बड़ा फैसला लिया गया है क्योंकि खनन को ले करके जो है सी बी आई की जाच है वो भी इसमें चल रही है लिहाज़ा यह आसंका जताई जा रही ह कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि यह जो आग है किसी बड़ी साजिस का जो है वो हिस्सा है अब यह देखना होगा कि कहीं यदि किसी साजिस के तहट इस आग की गटना को अंजाम दिया गया है तो उससे पहले कौन कौन से मोबाइल जो है वो जो है एक्टिव थे कहा कहा पर किस से किस तरह से बात की गई है और क्या वास्तों में किसी साजिस के तहट इस आख को लगाया गया या महज जो बयान सामने आये थे अधकारियों के उसके मताबिक सिर्फ एक हादसा है कैमरा इसके वर्मा साथ अनुप कुआ भरा समच्चार लखनाओ खबरों में फिलहाल इतना है जादी का किचिन में के जहां कोल्डी किचिन किंग मसाले 100% हो वहाँ जहां जाए रिष्टा बढ़ाए गॉल्डी मसाले घुटना, कंधा या कबर चाहे जैसा हो दर्थ डॉक्टर रॉठ्व आपको देता है दर्थ से पूरी आजादी ये कोई टेंटरी पेंटिलर नहीं अयुर्वेदी कॉश्यदी है इंडिया का सबसे बड़ा एलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शायद नहीं मिलेगा टीवी, लापटॉप, मॉबाइल, फ्रिज, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाएंसे सब पे पाईए best deals सिफ ग्रिलांस डिजिटल के digital discount days में जोईट पेंट के लिए डॉक्टर ओर्थो ओईल के amazing results सब को पता है पड़के आपको पता है कि पुराने और जादा बिगडे दर्द के लिए डॉक्टर ओर्थो ओईल के साथ साथ डॉक्टर ओर्थो कैपसूल्स को भी रेगिलर यूज़ करना चाहिए ये कोई temporary pain killer नहीं, आयूर्वेदिक ओश्यती है और बदल जाते हैं, मगर आपकी पहचान नहीं जैसे servocon, पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नमबर वन टॉप क्वालिटी डॉमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की servocon, रखे सब कंट्रोल में चॉइंट पेन के लिए डॉक्टर ओर्थो ओईल के अमेजिंग रिजल्ट सब को पता है पर क्या आपको पता है कि पुराने और जाधा बिगड़े दर्थ के लिए डॉक्टर ओर्थो ओईल के साथ साथ डॉक्टर ओर्थो कैपसूल्स को भी रेगिलर यूज़ करने चाहिए ये कोई टेंप्रिरी पेन के लर नहीं, आयूर्वेदिक और शदी है आईपेल दोहचा 24 के 24 में मुखाबरे में राजस्थान रॉयल्स और गुच्राथ टाइटन्स के भीश खेले गए रुमान्चक मैच में गुच्राथ टाइटन्स ने धमाकेदार चीत दर्च की है पहले बले बाची करते हुए राजस्थान रॉयल्स ने चीत के लिए 197 रॉयल्स ने चीत के लिए एकसाथ शूदिया जुसे गुच्राथ टाइटन्स ने साथ विकेट खो कर हासल कर लिया गुच्राथ के चीत में राशुत खान के हैं भूमिका रही जिनोंने 11 गेंदों में इनाबाद 24 रन बनाए शुमंगिल ने राजस्थान रॉयल्स के खलाब 72 रन बनाए लेकिन इस मैश में 27 रन बनाते हैं उन्होंने आईपेल में अपने 3000 रन पूरे कर लिये हैं उन्होंने 94 पारियों में आईपेल में अपने 3000 रन पूरे किये हैं और डेविद वॉनर की बराबरी कर लिये हैं वॉनर ने भी इतनी पारियों में 3000 रन पूरे किये थे T20 क्रिकेट में उमेश यादव ने एक नया किर्थिमान अपने नाम कर लिया है सबसे छोटे फॉर्मेट में उमेश यादव ने अपने दो सब्वेकेट पूरे किये हैं इन्में घरेलू क्रिकेट, इंटरनेशनल और आईपियल सभी में शामिल हैं उमेश यादव ने अपना दो सामा T20 शिक्तार यशस्वी जयस्वाल को बनाया आईपियल के 2025 के सीजन कोले कर 16 अपरेल को एहमदाबाद में एक मिटिंग होनी थी जुसमें आईपियल की सभी टीमों के मालिकों और BCCI के अधिकारियों को कुछी जों पर चच्चा करनी थी अलाकि अब इस मिटिंग को पोस्ट पॉन कर दिया गया है जुन से T20 वर्ल्ड कप का आगाज हो रहा उसमें पहले भारतिय टीम के मुख्य च्च्चा करता आज इस आगरकर ने विदात कोली की चम कर सराना की है उनका कहना है कि कोली ने ना केवल रन और शतक बनाने के मामले में बलके फिटनेस के मामले में बेचमार्ट सेट किया है लगनोवे एडिये के प्रवाटत दस्तेनी बड़ी कारेवाई की है मान चेत्र विपरित निर्मित शॉपिंग कॉंपलेक्स सील कर दिया टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है रास्थानी के आश्याना के भद्रूप शेत्र में कारेवाई की देहरदोन में पियम मोदी के चुनावी हुंकार रिशिकेश में जनसभा को किया संबोधित कहा ये दशक उत्राखन का दशक है रिशिकेश में सीम धामी का दिखा भक्ती भाव तिर्वेडी घाट पर माग गंगा की किया राधना उत्राखन की उन्नती के लिए की कामना पर रिश रावत का बड़ा दंज कहा राजनितिक रास्तों पर चलते चलते बीजेपी की वज़ा से भटक गए रास्ता बाबारामदेव देश भर में मनाए गया ईद का पर्फ रोड की ध्यात में भी अधा की गई ईद की नमाज नमाज को लेकर पुलिस प्रशासन दिखी खासी अलर्ट आप देख रहे हैं खबरे उत्राखन से आपके साथ मैं हूँ स्वाति शुर्वास्तर शुर्वात बड़ी खबरों के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उत्राखन दोरे पर आज पहुँचे जहां परिशिकेश से उन्होंने बीजेपी प्रत्याशों के समर्थन में जंसभा को संबोधित किया प्रधान मंत्री ने कॉंग्रेस पर तंच कसते हुए कहा कि कॉंग्रेस सरकार थी तो गरीबों और बेरोजगारों का पैसा बिचॉलिया खा जाते थे साथ्यों मुझे आद है आज देश में ऐसी सरकार है जिसने बीते दस वर्ष में भारत को पहले के मुकाबले कई गुना मजबुत कर भिया है जब जब देश में कमजोर और अस्थी सरकार रही है तब तब दुश्मनों ने फाइदा उठाया है कॉंग्रेस की कमजोर सरकार सीमाओ पर आदुनिक इंफ्रास्टर्चर नहीं बना पाई आज देखिए पूरी सीमा पर आदुनिक सडके बन रही है आदुनिक सुरंगे बन रही है साथ्यों कुछ साल पहले बाबा केदार के दर्शन के बाद मेरे मुँ से अचानक ही निकला था ये दसक उत्रा खंड का दसक है देश को बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ का मंत्र देने वाले आदनी प्रधान मंत्री जी का सानिद्य हम सब को प्राप्त हो रहा है जो हम सब के लिए बहुत ही गर्व की बात है मैं इसले भी कह रहा हूँ ये इसले भी महत्तपूर है कि आदनी प्रधान मंत्री जी की प्रेणा से हमने पूरे प्रधेश के अंदर नारी सक्ति के बंदन के उत्सव आयजित किये थे और इसके माध्यम से हम हर एक महात्र सक्ति के साथ पूरे प्रदेश के तेरा के तेरा जन्पदों में सीधे संबाद करने का हमको सुभा उसर प्राप्त हुआ था पिछले दस बरसों में आरणी प्रदान मंतरी मोधी जी ने जिस प्रकार से अपने जीवन का एक एक पल और एक एक छण भारत माता को आगे बढ़ाने में लगाया है गरीब कल्यान के लिए लगाया है पूरे देश वासियों को अपना परिवार मान कर राद दिन ठके बिना र आरती ग्रूप से समर्द हो रहा है आत्म निर्बर हो रहा है वहीं सामरी ग्रूप से भी द्रिश्टी से भी अधिक ससक्त और सुरक्षी दो रहा है तो देखिए देश में लोगसभा चुनाव को लेकर काफी कश्मकस चल रही है कुछ ऐसी तस्वीरे सामने आ रही है एक देश एक प्रधान अपने प्रदेश के मुख्याओं को रास्ता दिखाते वे नजर आ रहे हैं ऐसी ही तस्वीर उत्राखंट से आज सामने आई जसमें म सधार मंतरी नरेंदर मोदी के रहली हो रही थी और पुशकर धामी भी शामिल थे ये तस्वीर उत्राखंट की रिशिकेश किये जहां पर चुनावी सभा थी जब सभा में मुख्य मंतरी धामी को संबोधित करने का समय आया तब सियम पुशकर सिंग धामी पीम के सामने से गुजरना नहीं चा रहे थे से लिए पोडियम जाने को पीछे से निकलने उठे लेकिन पीम ने उन्हें अपने सामने से होकर जाने के लिए हाथ पकड़ कर इशारा किया अलद्वानी पहुचे बीजेपी के प्रदेश प्रभारी दुश्यन गौतम ने बीजेपी का रेले में प्रिस वार्ता करती हुए कहा कि उत्राखन में मतदान के अब आठ दिन बचे हैं लेहाजा युद्धिस्तर पर आज से ही कारेकरता घर घर जाकर जन संपर्क करेंगे इसके साथ ही कई बड़ी रेलियों के आयजुन होंगे और प्रिचन बहुमत के साथ बीजेपी उत्राखन की सभी पाचों सीटों को जीतेगी ऐसकी पार्ते जन्ता आसे करदों मेरे आध दो के अंदर आसमेफी शुक्रत माईन में कौन सीक गया घर जाएगगा निबेदान करेगा और जो परौतिंग mm वोतिंग वाले दिन सुभे से लेकर साम तक जब तक बोटिंग ुले वापनतर रहेकर मत्र पेटियों को जो मशीन है उसके इस्थान करना काम करें! रिशी केश में ये सिम धामी ने तृभेडी घाट पर मा गंगा की अराधना कि मा गंगा की संपून विधी विधान से पूज़ा अर्चना करके संकल्प विक्सित भारत के पूरे होने की कामना की उत्तराखन के उड़नेती के लिए भी उखिवंत्री धामी ने कावना की 19 अप्रेल को 5 लोगसभा सीटों पर उत्तराखन में वोटिंग है ऐसे में मतदान पृतिशत बढ़ाने के लिए इस बार निर्वाचन आयोग ने कई प्रयोग किये है और इस बार 85 प्लस और दिव्यांग मतदाता अपने घरों से ही मतदान कर रहे है ऐसे में गरपती महिलाओं के लिए भी मतदान वाले दिन निर्वाचन आयोग डोली की सुविधा देने जा रहा है हमने तयारी तो अच्छा किया है शांती विज्ए औसिता की मामले में हमारी तैयारी पूर में है हमारे मेन चैलंज है उत्राकर में हमेशा चाललेंज रहे टरमनोट पोलिंग पर्सनीच dif घर हमेशा कम रहे इस बार उसको इसको 75 कैसा करें यह हमारा मेंन चैलेंज है, उमने इस बार काफी अच्छा अच्छा अट्यूटीस किया, उमीद है कि इस बार हम लोग 70% पोलिंग परसंटेज एचिव करें। जो राम मंदिर के बुद्धे को अपने तीस साल पहले अपने जंटे का विशे बनाया था, उस पर हम लोग अपने जिस विशे को लेकर अपना कार्य प्रारब किया था, वो हमने किया। देश की जमता में पाइटी का दिश्च्पोर रखते रहे और जिसके परिराम सरूप देश की जमता ने हमको पहले अटन जी के रूप में परदार मंतरे दिये उसके बाद में 2014 में मानने मोजी जी के रूप में पूर्ण महुमत की सरकार दी रुड़की में एदुल फितर की त्योहर पर मुबारक बात देने के बाद कॉंग्रेस के पूर्वसी अमहरी श्रावत मीजा से मुखातिब हुए जब सवाल पूछा गया बाबा रामदेव का तो चुटकी लेते हुए उन्हों ने कहा कि सही रास्ते पर चलते हुए बाबा बीजेपी के रास्ते में खुद ही ब्रहमशील हुगए योग के रास्ते में बुलंदियों पर थे जो काम वो आयुर्वेद भारती चिकित्सा पद्धि के लिए कर रहे थे वो अतुल्निये हैं लेकिन उन्होंने राजनितिक रास्ता अक्तियार कर लिया इसलिए वो भटक गए अधर में सही रास्ते पर चलते चलते बाबा जो है भाजवा के रास्ते में जाकर के खुदी ब्रहमशील हो गए है जो योग के रास्ते में बड़ी उंचाई की तरफ थे बुलंदियों की तरफ थे और जो काम को कर रहे हैं आयुर्वेद में और भारती चिकित्सा पद्ध थे बड़ी में वही अतुल्नी है मगर उन्हें जो राजमीतिक रास्ता अपना लिया है जो जास्ते से जो है वह भागिना है कॉंग्रिस के प्रदेश प्रभारी कुमारी शेलजा का उत्राखन दोरा कॉंग्रिस का रेले पर कारिकरताओं के साथ उन्हों ने बैठा कियो और शेलजा का बयान के उत्राखन की पाचों सीटे कॉंग्रिस जीत रही है राश्टी नेत्रत को जनसभा करेगी और ऐसे में तमाम सीटों को लेकर मजबूती से हम चुनाव रहना है को जोगे बात है greater आने वालेले लोक सावा चुनाव से ठीक पहले ए दोरा जो है इसका दोरा लगाता है और देखना ही होगा की कोमारी शैल्या का यह दोरा जो जो कितना सपल साबित होता है आने वाले लोक सावा चुनाों के बद्यनदर हाला कि सबसे बड़ी बात ये भी है कि कॉंग्रेस के जो राश्टे नित्रतु है उसके जो दोरे हैं वो कहीं न कहीं फिलाल सीमित हैं आने वाले वक्त में प्रियंका गांधी का और रहुल गांधी का और मलिका आरजुन खडगे का दोरा भी जो है वो उत्राखन में हाला कि रहुल गांधी और मलिका जुन खडगे का दोरा कब तक उत्राखन में होता है ये एक देखने वाली बात होगी फिलाल जो एक कुमारी शैल्जा का दोरा है कितना सफल साबित होता है और कितने जो है उत्सा कारीकर्टाओं के मन में भरता है ये एक देखने वाली बा कि कॉंग्रेस पूरे प्रदेश में योजना के विरोध में पूरी तरह से मुखा है और अगनीपत योजना बहुत अच्छी है कि कॉंग्रेस का यह है हमने अपने गोश्रापत्र में का है और उत्राखण में तो दिशेश तौर पर पांचों लोगसवा सीटों पर हमारा पार्टी की राश्चे हमारी मेनिफेस्टो जो जारी हुआ है उसमा मने इस परस पूप से का है इसको स्क्रैक किया जाए और जो पहली वाली योजना है उसको ही लागू किया जाएगा उत्तरकाशी जिले के डूंडा ब्लॉक के पटोडी दुगाल धनारी में आज एक आम बैठक का जुन किया गया बैठक में ग्रामिलों ने ग्राम प्रधान रपाल सिंग बोटोला और प्रधान रामलाल के अध्यक्ष्ट में तैय कि 19 अप्रेल कोने वाले चुनाव का पोन बहिशकार करेंगे क्योंकि इनकी कई समस्याएं हैं ऐसे में तमाम लोगों ने मतदान बहिशकार करने का एलान किया है और प्रशासन विगत कई सालों से इनकी मांगों को नहीं सुन रहा है कोई भी मतदाता लोग्षभाद चुनाव के लिए पॉलिंग बोत पर मतदान यह जो मांग चलिये हमारी यह बरसूं कई बरसूं से चलिये जबकि भारत सरकार उत्राखंड सरकार ने इस रोड़ को पूर में पांचवा धाम भी घोसित करकर से मुखे मोटर मार की नाम से ज को तिन में हमारा उत्राखंड राजी अलग होगे तब से हम इस अन्रोलन को कर रहे हैं और आज सब्सक्राइब बातों पर किसी ने गहराई से अमल नहीं किया जिस कारण हमें आज निगत निकट जो हमारे समय ले लोग सबद चुनावा रहा है उसका वाइसकार करना बर लो सब्सक्राइब लोग सब्सक्राइब करते हैं अपर मुखिन निर्वाचुन अधिकारी विजय कुमार जोगदनेरी मीडिया सेंटर में प्रेस कॉन्फरेंस करते हुए कहा कि राजी के सब ही जनपदों में घर घर जाकर पोस्टल बैलेट के माध्यम से पहले चरण के मतदान की कारिवाई आज पूरी होगी अभी तक 85 वर्ष से ज्यादा 993 मतदाताओं में से 8,680 ने मतदान कर लिया है जबकि 2,899 दिव्यांग शुरी के मतदाताओं में से 2,595 दिव्यांग मतदाताओं ने अभी तक पोटिंग की प्रक्रिया को पूरा कम्प्लीट किया कि निर्वाचन आएक इंदर देश के नुकुरम में सभी जनपदों में जो 85 वर्ष से अधिके मतदाता थे और जो दिव्यांग शुनी के मतदाता थे उनके घर से मतदान के लिए डाक मत पतरिक विशिद किये गये थे उसके चो टीम के साथ गई थी उनके द्वारा जो पर राब्द हुई है उसके अनुसार 9993 जो 85 वर्ष से अधिकायों के मतदाता थे जिनको घर से मतदान की सुमिधा दी गई थी उसमें से 8,680 विक्तियों के द्वारा मतदान पूर्ण किया जा चुका है अभी भी ये कारवाई जो है आज चल रही है पीम मोदी के द्वारा रिशिकेश के आईडी पील में अपने संबोधन के दौरान आदी शक्ति मा जुआलपा देवी का इसमरार करने पर उसके पुजारियों में खुशी की लहरे जन्पत पौडी में स्थित मा जुआलपा देवी के मुखे पजारी पंडित राजेंदर द्वाल ने पीम का अभार भी व्यक्त किया देख घूम रिशिकेश में भारत के यस्वशी प्रदान नंत्री जी ने मा जॉल्पा का इसमरार अपने उस्वदन में किया और आसिरवार की कामना की यह जाई होने के नाते लिए भगवती से प्रात्ता करता हूं कि उनको यस् और जो उनका इस पूरे दुनिया में फैल रहा है बारत माता का इस पूरे दुनिया में फैल रहा है उसको होर बड़ायर उनका जो जंकल्प है वो पूरा हो ऐसी कामना और प्रात्ता करता हूं मा भगवती पूरे देश को सुकी रखेगी नवरात्र की बढ़ाई के साथ सा कि जबर्दस लड़ाई का वीडियो वाइरल हुआ है। ग्रामिलों में देशत पमोहले वही मामले में कॉर्बेट टाइगर रजर्ब के उपने देशक ने बताया कि ये वीडियो उनके संग्यान में। कि अधिकुली के पास आज एक वीडियो वाइरल हुआ है जहां पर एक अवारस अंड और टाइगर का टसल वा था और अभी तक उसका जो बुलक है उसका कोई ओनर आया नहीं है ना ही उसको कुछ टाइग लगा था वटेने डिपार्टमें से जो टाइग लगता है और यही ट इसको देखते हुए हमने वहाँ पर अलीडी हमारे कैमने टाइप्स लगे हैं हम आपर इसका मॉनिटरिंग हो टाइमिंग का भी मॉनिटरिंग हो और अगर अशेकता पड़ता है तो वाँ पर स्टाइप को भी डिप्रेट करते हैं बरती गर्मी के साथ डेंगू की संभावनाई भी बढ़ने लगी है जिसको देखते हुए यहाँ पर फॉगिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी है पिछले साल देरादूर में डेंगू का भयावय देखने को मिला था जहां इस्पतालों में डेंगू की मरीजों की भरमार थी क्यां दॉए है तो जहां जहां पर अगर बी मच्छेडों की शिकायते आरही है जिन लोलाइं एरिया में या बस्तियों में यार नदियों के किनारे तो वहां पर घ। हमारी गाडिया जहां फ़ाग इंग ऑफ्वार ही बड़ी मशीनों के त्वारए और इसके साथ-साथ ज जहें जगे जगे शिकायत है जहें वो लोग फॉगिंगे और साहरनपुर से बड़ी खबर है गड़बंधन प्रत्याशी इमरान मसूद पर संगराम छिड़ गया है इमरान मसूद ने मंदिर में किये दर्शन पूजन सिद्वीट त्रिपूर बाला सुंदरी देवी के करने की तस्वीर भी इंटरनेट पर वाइरल है और दर्शन पर बजरंग दलने नाराज की प्रकट की और कहा है कि गैर हिंदू को मंदिर में प्रवेश ना करने दिया जाए इम्रान मसूद जो की प्रत्याशी हैं कटबंधन के सारनपुर से ऐसे में विवाज छिड़ा है क्योंकि मंदिर पहुचे थे इम्रान मसूद और मंदिर में उन्होंने दर्शन पूजन किये सिद्धपीट ट्रिकूर बाला सुंद्री देवी के वो दर्शन करने पहुचे लेकिन अब बजरंग दल ने नाराजगी जता दिये और उन्होंने कहा है कि गैर हिंदू को मंदिर में प्रवेश ना करने दिया जाए दर्शन पर बजरंग दल ने अपनी नाराजगी जाहिर की है साहरन पूर से प्रत्याशी इम्रान मसूद इंडिया गटबंधन के दर्शन इम्रान मसूद इस वक्त काफी प्रचार कर रहे हैं जन्सभाओं में भी वो लगातार रभ खुद को जिताने की लोगों से अपील कर रहे हैं और इसी सिलसले में मंदिर भी पहुचे थे दर्शन करने की जो तस्वीर थी वो इंटरनेट पर वाइरल हुए और दर्शन पर बजरंग दल ने नाराजगी जाहिर कर दिये और उन्होंने कहा है कि गैर हिंदू को मंदिर में प्रवेश ना करने दिया जाए गटबंधन प्रतियाशी इमरान मसूद पर विवाद छिड़ गया है सहरनपूर से खबर इमरान मसूद ने मंदिर में दर्शन पूजन किये तो मानिय बवाल खड़ा हो गया सिद्ध पीट त्रिपुर बाला सुंदरी देवी के उन्होंने दर्शन किये और ये जब तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हुई दोगों के सामने आई तो बजरंग दल ने अपनी नाराजगी जाहिर कर दी और कहा गया उनकी तरफ कि किसी भी कैर हिंदू को मंदिर में प्रवेश ना करने दिया जाए और अगली बड़ी खबर आपको बता रहे क्याबिनेट मंत्री ओपी राजभर की मा का निधन हो गया है सुभा सपा अध्यक्ष ओपी राजभर की मा का निधन हुआ है अभी कुछ दिनों पहले वो भरती भी थी अस्पताल में और ओपी राजभर भी कह रहे थी कि उनकी मा की तब बेठ ठीक नहीं है लेकिन आप ये दुखत खबर इस बीच सामने आई और अपी राजभर की मा का निधन हो गया है क्याबिनेट मंत्री ओप्रदेश सरकार में और अपी राजभर की मा का निधन हुआ है तो पिछले कुछ समय से ओपी राजभर की मा की हेल्थ ठीक नहीं थी स्वास्त ठीक नहीं था अस्पताल में भरती भी करवाए गया था और ओपी राजभर अपनी मा की लगातार केर भी कर रहे थे लेकिन इस बीच दुखत खबर उनकी मा का निधन हो गया है सुभा सपाध्यक्ष ओपी राजभर की मा का निधन खबरों में फिलहाल इतना ही बने रहे ये भारसमाचार के समय मुझा जाते हैं मगर आपकी पहचान नहीं जैसे सर्वकौ पिछले 35 सालों से पहचान है भरोसे की भारत के नंबर वन टॉप क्वालिटी दुमेस्टिक और इंडस्ट्रिल प्रड़क्स की सर्वकौ रखे सब कंट्रोल में चादी का किचिन में के जहां गोल्डी किचिन किंग मसाले हंडर्ड़ पसें हो वहां जहां जाए रिष्टा बढाए गोल्डी मसाले इंडिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रोनिक सेल शुरू हो चुका है इससे बड़ा सेल शायद नहीं मिलेगा टीवी, लाप टॉप, मोबाइल, फ्रेज, वाशिंग मशीन, किचन अप्लाएंसे सब पर पाईए best deals सिफ ब्रिलांज डिजिटल के digital discount days में पलग जपकते ही होगी डाउनलोडिंग कमप्लीट क्यूँकि लगनों के कोरे-कोरे में है Sikha broadband का high-speed fiber internet मात्र 400 99 रुपए पर मंत में 100 mbps unlimited data की speed और free unlimited land 9 calls आज ही बुक करें अपना Sikha broadband connection visit Sikha net.com मेरा एक दोस्ट जॉइंट पेंज से परेशान था मैंने पूछा डॉक्टर और्थो ट्राई किया तु उसने बताया सोच रहा हूँ बस यही प्राब्लम है सब को पता है डॉक्टर और्थो जोडो के दर्द का जबरदस्ति लाजए आयूर्वे दिखे और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है पासवाले मेडिकल स्टोर पर ही मिलता है लेकिन लेकर कौन है मेरी बात मानिये अगर दर्थ से परेशान है तो आज ही डॉक्टर और्थो ओयल और कैप्सूल्स ले आईए लगनों में अडिये के प्रवार्थत दस्तिनी बड़ी कारेवाई की है मानचेत्र विपरित निर्मित शॉपिंग कॉंपलेक्स सील कर दिया टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है रास्थानी के अश्याना के भद्रूग शेत्र में कारेवाई की है लगनों में नौकरी का जहासा देकर युवक से आठ लाग हड़पे है पश्यूपालन निदिशाले में लिपिक पत का जहासा दिया आरोपियों ने खुद को पश्चु पालन में तेनात कर्मी बताया सदादत गंच कोत्वाली में मुखदमा दर्च किया गया इटावा में शराब के दुकान पर दबंगों ने बार पीट के पिड़ितने लगाया लूट पार्ट करने का भी आरोश शराब ठेका मालिक सही तीन लोग घायल हो गया बारदात कर आरोपी मौके से हुए फरार मामले की जाच बरताल करने पहुंचे पुलिस बहराईश में बकाय पैसे कोले कर दो पक्षों में जमकर मार पीट लाठी डंडे वो धारदार हत्यार से युवक ने बोला हमला चबाभी हमले में युवक और बजुद दोर हुए घाल अमेठी में सरकारी भूमी पर करायश्वारा था वैंध दर्मार जानकारी मिलते ही एस्ट्यम ने राजवस्वत टीम को मौके पर बेचा जाश में दोशी पाए गए ग्राम प्रधान समें दो अने लोग सारवजनिक संपत्ति नोकसान अधिनियम के तहट केस तरच कर लिया गया हैचा में बाइक सवार दो लूटेरे ने महिला से लूट पार्ट किया पिड़त महिला से लूटी चेन और कान की जुमकी अपने पती के साथ बाइक से वो गाव जा रही थी पिड़तने थाने पहुँचका है लूटेरे के खलाफ शिकायत किया घटना की जाज कर पुलिस लूटेरे की तलाश में जुट गई है बागपद में आठ वर्षे बच्ची के साथ फैक्टरी के सेल्समेंस ने दोशकर्म का प्रयास के बहनों के साथ आईसक्रीम लेने गई थी बच्ची पुलिस ने आरोपी सेल्समें को गिरफतार क्या सेल्समें को गिरफतार कर कारिवाई में जुटी पुलिस मेर्जापूर में सरोवर में मिला लापता यूअक का शब एक दिन पहले घर से लापता था सरोवर में नहारे गये ग्रामिडों ने पुलिस को सूचना दी यूअक मालसिक रूप से विचप्त था कानवर्ट देहाद में SBI के लॉकर से लाखों के गहने वे लापता लॉकर धारफ महिला ने पुलिस को सुचना दी सुचना पर पहुंचे पुलिस चानविर में जुट गई है बैंक करमचारियों पर लापरवाही के आरूप लगाए गया है थारा रूरा छित के कस्पा रूरा के SBI का ये पूरा मामला है अलिगर में मामूली का आसुनी कोले का दो लोगों में गोनी श्यंगर्स देखा गया है एक युवग गंभी रूप से घायल हो गया है गर्दन पर उसे चाकू लगा है चाकू मार कर हमलावर मौके से फरार हो गया पुलिस ने घायल को शुलास पताल भेचाए थारा रोरावर के इंद्रा नगर सब्ची मंडी का ये पूरा मामला है आईपेल दोहचा 24 के 24 में मुखाबले में राजस्थान रॉयल्स और गुच्राथ टाइटन्स के भीश खेले गए रोमान्चक मैच में गुच्राथ टाइटन्स ने धमाकेदार चीट दर्च की है पहले बल्ले बाची करते हुए राजस्थान रॉयल्स ने चीट के लिए 1977 रॉयल्स और गुच्राथ टाइटन्स ने साथ विकेट खोगर हासल कर लिया गुच्राथ के चीट में राश्रुत खान के हैं भूमिका रही जिनोंने 11 गेंदों में इनाबाद 24 रन बनाए श्योमंगिल ने राजस्थान रॉयल्स के खलाब 72 रन बनाए लेकिन इस मैश में 27 रन बनाते हैं उनोंने IPL में अपने 3000 रन पूरे के थे T20 क्रिकेट में उमेश यादळ ने एक नया किर्तिमान अपने नाम कलिया है उमेश यादळ ने अपने 200 विकेट पूरे के थे इन्में घरेलू क्रिकेट, इंटरनेशनल और IPL सभी मेंश शामिल है उमेश यादव ने अपना दो सामा T20 शिक्तार ये शस्वी ज्यस्वाल को बनाया IPL के 2025 के सीजन को लेकर 16 अप्रेल को एहमदाबाद में एक मिटिंग होनी थी जुसमें IPL की सभी टीमों के मालिकों और BCCI के अधिकारियों को कुछी जो पर चच्चांग करनी थी अलाकि अब इस मिटिंग को पोस्ट पॉन कर दिया गया है जून से T20 वर्ल्ड कप का आगाज हो रहा उसमें पहले भारतिय टीम के मुख्य च्च्च्च करता आज इस आगरकर ने विराट कोली की चमकर सराना की है उनका कहना है कि कोली ने ना केवल रन और शुतक बनाने के मामले में बलके फिटनेस के मामले में बेशमार सेट किया है आप देख रहे हैं भारत का सरवश्रेष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार प्रेरेष्ट अरीधिश कि अाली चैनल ग्काल में यूरोरर कज़के सेखय है आपेडस सेखया ऑसरे हाह्स म Natomiast, Şu उनकास, दो प्रेष्ट कोला में डेख्ता हे कि में दो सुतक पालीशाद में अधनिवार ग्वाचास में ओॉत्सफान अबिवादन सुईकार कीजिए ब्रजेश मिस्त्रा का और आप देखना शुरू कर चुके हैं दडिवेट बैनों भाईयों अब पहले और दूसरे चरण के मत्दान को बहुत थोड़ा वक्त बचा है 19 तारिक को पहले चरण का मद्दान होगा और 17 को परचार समापत होगा 26 को दूसरे चरण का होगा 24 को परचार कारी समापत होगा यानि अब वक्त जादा नहीं है अल्मोश्ट 12 दिन के अंदर दोनों फेज के वोट पड़ जाएंगे दोनों फेज मतलब 8 प्लस 8, 16 सीटे और तीसरी की तैयारी है जो बरेली रेंज की तरफ आगरा की तरफ चुनाओ होना है वो तीसरा चरण अलग से अब उसकी भी शुरुवात बांगे क्या चल रहा है इस इलाके में किस समस्या से एंडीय अ या एलाइयंस और इंडिया एलाइयंस जूज रहा है दोनों की ये कामन समस्या है ति क्या है वो कामन समस्या और इस वक्त पश्य उतर प्रदेश की इन 6सीट के ऐगर करने है सेंट्रल यूपी में क्या चल रहा है ये इस्ट यूपी में क्या महौल है ब्रज छेत्र के क्या हाल है आज पूरी और खुली चर्चा इस डिवेट में हम करने वाले बैनबाईयों सोला सीट के चुनाओं को बहुत महज थोड़ा सबक से बचाए कि 19 और 26 उत्तरप्रदेश की इन 16 सीटों पर मद्दान होने जा रहा है एक समस्या है जिससे भारती जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी दोनों एक साथ पीड़ी दोनों की प्राब्लम एक है दोनों को एक ही बिमारी डाइग्नोस हुई है क्या गुट बाजी आपसी कलह मारकूट और टिक्टों के बित्रन को लेकर बवाल इस समस्या से दोनों दल बहुत बुरी तरह से पीडित है क्यों पीडित है क्योंकि बड़े बड़े दिगजों के टिकट कटे बहुत बड़े बड़े लोगों ने अर्मान पाले थे कि उनको टिकट मिलेगा यहां समाजवादी पार्टी ने एक फा दूसरे जिलों में भी यही हाल मचा हुआ है यह स्मंजस की स्थिति क्यों है कारेकरता और पार्टी बेहत परिशान है समाजवादी पार्टी तो विशेश तोर प्रपीडित है और भारती जंता पार्टी जिसके अनुशासन नंबर एक पर हुआ करता था उनके आं भी लड़ उसको महसूस कर रहे होंगे इस बार तापमान चुनाओं का उतना पहुंच निराज जिस डिग्री सेल्सियस पर चुनाओं हुआ करते हैं न वो जोश दिख रहा है न उमंग उत्तेजना उत्सा और उत्कंठा यह सब इस बार के चुनाओं में मिसिंग है उस हाई डिग्री पर नहीं है जिस हाई डिग्री पर कम से कम उत्तर प्रदेश में तो चुनाओं हुआ करते हैं इस बार विचारधाराओं से अधिक आपसी कला बहुत मची हुई है और इससे कोई अचुपता नहीं है सब को टिकट चाहिए लेकिन पार्टियों को पार्टिकट होता है एक को कोई अपने गुट को लड़ाना चाहता है कोई अपने गुट को लड़ाना चाहता है लखनव किसी को लड़ाना चाहता है दिल्ली किसी को चाहता है सर्वे किसी का आ रहा है इसी में अपने पुराने सांसदों को भी टिकट देना है इन समस्या से पीड़ी थे हर पार्टी लेकिन बैनो भाईयों ये गुडबाजी कई बार उन पोलिटिकल पार्टियों को बहुत भारी पड़ जाती हैं जो जीतने के एकदम मुहाने पर खड़े होते हैं और ये उनको बहुत नुकसान दे जाता है कभी कभी इतना नुकसान दे जाता है कि ये सीटें वो अपनी खो देते हैं और इस बार सबकी लडाईयां खुली हुई है कोई किसी का अनुसासन और डर ज्यादा दिख नहीं रहा है तो इन 16 सीटों पर महौल के आहिकीन मुद्दों के आधार पर चुना हो रहा है बैनो भाईयों काफी वक्त के बाद मैं यह महसूस कर रहा हूं कि इस बार ग्राउंड पर मुद्दों की आहट अधिक है यानि जो पब्लिक कोर इसूज हैं किसी भी आप पब्लिक ओपिनियन सोज में जाहिए डिबेट शोज में जाहिए जो जनता के वीच हो रहे हैं अब जब आप देखेंगे और उनसे बात करेंगे हर व्यक्ति अपने मुद्द कुले कर बात करता है जा शांति सुरक्षा समरद्यी स्क्षा और सेहतर और इसके बाद रोजगार यह को मुद्दों के पर भी बड़ी चर्चा है उदर इन चर्चा के बीच जनता की ओपिनियन क्या है अपनी गुडबाजी कला और आपसी खेमा बंदी से पार्टियां कैसे लड़ रही है इन सब मसलों पर आज खुरी चर्चा करने वाले हैं आप कुछ स्टेटमेंट सुनें फिर आज की डिवेट को हम आगे बढ़ाएंगे अधकालिक नाराएगी और एक इस्टानी मुद्दों को लेकर को नाराएगी थी अब कोई नाराएगी नहीं है जब उतका अधिकार बनता है कि हम चनाल बढ़ते हैं हमारे बार नहीं तुनिया रही तम नाराएगी वाना पार्टी जीतेगा असी में आप देखना इनकी तर्म जूट की बाद इतना इस बार इस बार कप जो पढ़नाम आने वाला है आम जनता चुनाव लड़ लिए आम जनता समर्थन करो परचर्चा को आगे बढ़ाएंगे समीर सिंग उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी के प्रवक्ता है अंसू अवस्थी उत्तर प्रदेश में कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता है दीपक रंजन समाजवादी पार्टी से हैं अनिल दुबे राष्ट्री लोगदल से हैं हेमन तिवारी जाने माने पत्रकार के पी मलिक जी हमारे साथ मेरट से जुड़े हूं बहुत ही जाने माने चर्चित पत्रकार है और वीरें सिंग जी हमारे इस्टेटेट बहुत शुक्रिया और धन्यवाद मेरे साथ इस पर चर्चा का हिस्सा बनने के लिए बैन वाई और बीजेपी वालों को आज ख़ड़े साए कुर्ता है इनका पीला हलाकि दो हमारे पत्रकार यह अलग अलग कपड़ा पहिन क्या है मैं तो अपने कपड़े पहिन क्याता हूं विरेन सिंग जी भी हमारे साथ है कारकाम की शुरुगात करते हैं डाक्टर समीर सिंग मेरे साथ मौझूद है वीजेपी के प्रवक्ता है समीर जी मुझे आप बताईए यह जो आपकी पार्टी में गुडबाजी हो रहे हैं इसके वीडियो बड़े सारजनिक हैं आप तो कहरें कि आप पार्टी विदे डिफरेंस बड़े अनुशासन वाली है आप क्या तो सड़कों पे पार्टी को जिताने में लगा है जहां गुटबाजी है महां की चर्चा आपने नहीं किया मैं बीजेपी के प्रवक्ता होने के नाते आपको विश्वास के साथ कहता हूं कि पहली बार यह उदाहरन प्रस्तुत हुआ कि प्रयाग के अंदर अभी कल पार्टी ने दे दूँगा उन्होंने आसिरवाद दिया और उनको पूरा समय ले गए मैं जो बात आप ने कहा मैं उसी को आगे बढ़ा रहा हूं रही बात आप जो पस्री में उत्तर पदेश की बात कर रहा है बहुत अच्छे प्रकार से भारती जंता पाटी और सहयोगी दल के साथ हम हैं आपको ब्रहम हुआ होगा आज दोनों लोग एक ही साथ मंच पर थे कल माननी मुख्यमंत्री जी के साथ दोनों लोग एक साथ मंच सब लोग देखें भारती जंता पाड़े आपके पास मैं कभी शह महीने से डिवेट कर रहा हूं और एक कि योजना में काम कर रहे हैं और चिन्स की बायरी यह आपकी आपकी जॉज़ते हैं वहां तो आपकी पार्टी सकते हैं ने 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 संतोस गंगबार जी निरंतर पर फ्रचार हमारे हम लोगतंत्र विज्जेश जी आप उंकी बात क्यों पर चाहिा तो वो आ संगठन मंत्री से हमारे मुख्य मंत्री से अपनी बात करता है . सब लोग भारती जनता पाटी के परचार में हैं कमल के फूल में है कमल के फूल के परचार में है और सोले की सोले सीट भारती जनता पार्टी पहले और दूसरे चरण की जीतेगी यह मैं आपको आज यहां विश्वास दिला के जाता हूँ फिर चार के बाद आपको पार्टी के साथ है जाती किसी मां टूटी यह उननीस में भी टूटी थी मैं तो पूछ रहा हूँ कि जो यादो में यादो नहीं तेंकर पा रहा है अखिले से यादो बताये ने परिवार की सीट नहीं तेंकर पार रहे है शुपाल यादो बदायू लड़ेंगे क्या साहारनपूर में जगह ननवता नाम सुना है ननवता में क्या चल रहा है आपके साथ कुछ नहीं चल रहा है कम से कम 20,000 छत्री वहां इकठा हुए आपके खिलाप पंचायत की है जा रहे हम सहारनपूर कर बड़ी बमत्री जीतेंगे हमने सहरनपूर से मंत्री दिया है बुर नतरी जाकायत को सबका साथ मिल रहा है बड़ी बहुमत के साथ जीतेंगे एक भी सीट ऐसी नहीं होगी जो नहीं जीतेंगे बिने संगीत स्यों मनाया आप मुझफर नहीं कौन कहता नाराज है आज ही परचार कर रहे थे आज वह प्रत्यासी के साथ घूम रहे थे कहीं न कहीं बिरोधी ऐसे ब्रह्म फैल आ रहे हैं यह बहुत पहले से ऐसे ब्रह्म फैल आते हैं इसका कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला और लाइट में समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता दीपक रंजन को इस डिबेट में अमंत्रित करता हूं दीपक जी आपका शुक्रिया धन्यवाद इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए मैं आप से जानना चाहता हूं कि आप कहां गुडबाजी अभी बंद नहीं हुई और आज तो मैंने मुलाना तौकीर रजा का स्टेट्मेंट सुना वो तो बता रहे हैं कि समाजवादी पार्टी आरेसेस की बी टीम है और आपकी पार्टी मुरादाबाद में वर्टिकली डिवाइडेड है रामपूर में वर्टिकली डिवाइडेड है आपकी पार्टी के त्पृश्चिन से ले करके और उत्तर से ले करके दक्षिन से लेकर करके 4 उतरबाज महौल इनके खिलाब है अब इस महौल को यह भाफ नहीं पा रहे हैं आज की ठारीक में महौल जो जो है वो अंडर करेंट जो वो इनकी खिलाफ है अब ये कहने को कुछ भी कह दें लेकिन ओन एर जो चीज़ें हैं जो चीज़ें दिख रही है सामने उन चीज़ों से कोई नकार नहीं सकते अपने पार्टी के वीतर जी गुडवाजी जिसका जिक्त मैंने किया उस पर इस्तिती इस पर बिजेपी से बात में लड़ेंगे पहले लड़िए बिजेज जी यह मुरादा बात कि अगर आप बात करें तो हैस्टी हैसन साहब ने इस पर वाइट में का आपने इंट्रिव्यू में कहा कि समाजवादी पार्टी मेरी मधर पार्टी है मैं इसका विरोध में कैसे कर स सब्सक्राइब वैस्टाइब और सब्सक्राइब स्वम्राइब सब्सक्राइब the key and ì कर देंगे घुए और उट किस दिन निस को पढ़ना या जिसको फोन के दवारा कहना ए इतने बड़े ने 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 अंगे सब को तो रोट जहेंगे हूं आपके प्रत्याशी के मौलाना के साथ गाड़ी पर बैठने को तयार नहीं है एक नेता वहाँ पर देखे बिजे जी समाजवादी पार्टी ने इतना अच्छा पुला विरोध कर रहे हैं अब आजम खासाब का उनका पुरा अशिरवाद उनके उपर है और आपने देखा होगा कि वहाँ पर रामपूर में समाजवादी पार्टी ने इतना अच्छा प्रत्याशी आपके उतारा है यह पार्लियमेंट के जो है मौलाना है मौलवी हैं और मुतवल्ली है और वो जो है कोई गुडवाजी नहीं बिजेज जी आज यह तो 400 पार की बात कर रहे हैं अपनी असीके सिते बात कर रहे हैं यह परचार करने इसे हम लोगों के बीच में जा रहा है लोगों का दुखदर समझ रहा है पीडिये की आवाज बहुत शुक्री आपका धन्यवाज जुम्लेबाजी कर रहे हैं उपना मन सजा करके मैं अंसु अवस्थी को इन्वाइट करता हूं उतर प्रदेश में कांग्रेस कमेटी के चरण का प्रचार आलमोष्ट समाप्त होने में 17 को हो जाएगा मुष्टि से चार दिन बचे हैं 17 को बंदी हो जाएगा आपकी पार्टी का एक भी श्टार प्रचारक मुझे कहीं प्रचार करते नहीं दिखा ब्रजेश जी देखे जो अमेठी रैबरेली की बात है तो अमे लोग इस बात को कह रहे हैं कि गांधी परिवार का ब्यक्ति वहां से चुना रहे हैं और हमें पूरा भरुसा है कि गांधी परिवार से लड़ेगा राहूल गांधी दूसरा नहीं देखे राहूल गांधी जी बिलकुल हम तो मांग कर रहे हैं हम सब तो कह रहे हैं सब को प पार्टी सवालों का जवाब नहीं देबाएं तो देखे दूसरा प्रचार की बात देखे ब्रजेश जीब मैंने उस दिन भी कहा था आज भी कह रहा हूं कि स्टार प्रचारक भी आएंगे और हमारी रड़नीद का हिस्सा है भारती जनता पार्टी का जो जूट है वो जनता स चले गए अब जनता इस बात को देख रही है जो हमारा न्याय पत्र आया हमने जो पांच न्याय 25 गारंटी दी है जनता उस पर उट करने जा रहे हैं और हमारी इस्टार प्रचार क्यों नहीं करने जा रहा हूं समझ नहीं कौन गया है आपको कल से सारे परसों से सभी पादेश आरा जो तो उस हिसाब से चल रहा है तो आपने इम्रान मसूत को लावारिस को छोड़ दिया लावारिस का पुरी मजबुति से लड़ा रहा है और देखें बीजेपी की लोग इसलिए परचार करें उसका दूसरा कारण है सर्वे की रिपोर्ट लीक हो गई है जो आरेसेस का सर्वे था ऐसा तो नहीं कि वह सर्वे देखने के बाद आप परचार करने की हिम्मत गवादी हो ना ना भारती जिंता पार्टी एक माहौल बनाना चाहती सर्वे की रिपोर्ट तो आप भी जानते क्या है आपको ही पता है पताईए ना आप मेरे उपर क्यों ठे अगर बीजेपी अब देखे ना कितने कांग्रेस के लोग भाजपा में चले गए तो थोड़े आरेसे इम्रान मसूत के आसपास में देखना हूं कोई स्टार परचारक आपने तो उनको टिकट दे के एकदम लावारिस कर रखा है इम्रान क्या उनको को चूने को भी तैयार इम्रान मसूत जी पुरी मजबूती से लड़ रहे हैं वो सेकुलर नेता है और आप यकीन मानिए कि जिस तरीके की परिष्टितियां और समीकरण बीजेपी ने जूट बना कर बोलकर तयार किये हैं आरे वो तो लड़ी रहे हैं आपका क्या है आप कोई सपोर्ट करोगे उ होता है संग्षाल लगातार लगा है सर्वे की रिपोर्ट जो लीक हुई है बीजेपी उससे परेशान है मैं अनिल दूबे जी कौम अंत्रित करता हूं राष्टरी लोगदल के निशनल से जनरल से करेटरी हैं और प्रवक्ता बहुत शुक्री आपका दूबे जी कुर्था सवाल किया तो नों जवाब दे दिया वे सवाल क्यों बार बार एक ही सवाल हो रहे हैं हम यह तो परिवर्तन का नियम है परिवर्तन सास्वत है सभी परिवर्तन होता रहता है हम किसानों को खुसाल बनाना चाहते हैं किसानों के भले के लिए काम करना चाहते हैं और सत्ता मे रहकर की तो हो सकता है जब हम सक्ष tenga में जाएंग के तो भी थो हम कुछ कर पाएंगे और बिपच विपच यह चाहता है कि किसान जो है सऽळकों पर बैठा रहे किसान लगाता रांदोंड करता रहे हो खुछाल न हो पावए हमारे हमारे नेता चोधी जैन सिंग जी चाहते हैं कि उत्तरपदेश का किसान देश का किसान खुसाल हो वो सत्ता में उसकी भागीदारी हो उसको अपनी उपज का लाफकारी मूर निमिले और भारती जनता पार्टी ने भारती जनता पार्टी की सरकार ने वो उस दिस्ता में कदम पढ़ाए हैं चोद की पार्टी के खिलाब भी चुना हूँ लड़े थे और आज ही आपने उनको अभी शाम को मैं देख रहा था उनको नेशनल जनरल सेकरेटरी बना दिया गया नहीं नहीं निकाला था कोई हमने थोड़े निकाला था हमारे हाँ आए हैं उनका विचार हम हमसे मेल खा रहा है और वह किसानों के लिए काम करना चाहते हैं तो हमारे आए हमारे उनका स्वागत है और वह पहले भी हमारे यहां रह चुके हैं अच्छा के पी मलिक बता रहे थे कि गूजा रोट मैनेश नहीं हो रहा है चंदन चोहान का कुछ टाइट चल रहा है इसलिए मलूक नागर को अच्छी समीचा करते हैं वह पश्मियुत्र पदेश की समीचा वह पटाओ मत उनको इस तरह मत गया है वह सही बोलेंगे वह तो हमारी अलोचना भी करते हैं हमारी पार्टी की वह अलोचना भी करते हैं तो बहुत बहुत बड़े नेता घुर जरों के आप मलूकी बड़े क्रदी नेता है वह आया है उनका वो तब यह तो आया है के चार दिन पहले आप से सथ नहीं हो रहामारे लाज़ की करीब होंगे तब हमारे यहां आया है न क्यों पहले से पहले तक राता तुम्हें पता है हो कि वह हमारे युवा लोगदल के राष्टी अध्यच भी रह चुके हैं पहले से वोगदल में रहे हैं उनके विचार चौधी साहब के करीब पहले से वह हैं इसलिया चार-पांच दिन पहले कईसे विचार आगया अचानक से अब उनका बन हुआ कि उसका मतलब आप से गेले गुर्जर मैनेज नहीं हो रहे हैं उनको लगा कि अब किसानों के लिए काम करें और किसानों के लिए बहतर पाटी रा करूब निए और हमें अगर सत्ता को के सकते हम हम अपने की लोगों करشा है आपका सवाल क्यों अ Tuesday को ऑफ पर अगले वाद करना चाहते हैं वह सब को अमान अब तो चुकि आपकी हार्दिक इच्छा है तो मैं केपी मली को ले आता हूं ने बिल्कुल ले आई दूबे जी की अनुमत से केपी मली को स्क्रीन पिलाए जाए मलीक साब यह जो बाते कर रहे हैं अब सही सही बात आप बताओ इन सोला सीटों पर क्या महूल दोनों तरफ का बताना इंडिया एलाइंस कभी और इंडिया लाइंस कभी कि देखिए प्रिजेश जी पहले तो हमें आप से कुछ एत्राज है कि देखिए इन्होंने सबको आपने जो है ड्रेस दे दी है और हेमन्त तिवाट अरे मैंने नहीं तु सपा वाले भी कांगरेस से कह देते हैं कि आज ही ड्रेस में आएंगे जी दूसरा जो है कि आपने हमारे मित्र अनिल दूबजी की जोनी की है कि रही मलूक नागर आगे हैं चार दिन पहले क्या मलूक नागर थो बहुत दिनों से परियास कर रहे हैं राषटी लोगदल के राषटी अध्यक्स को वो समय नहीं मिल पा रहा था क्योंकि वो चुनाओं में बड़ी-बड़ी रहलीयों में परदान मंत्री के साथ मोधी जी के साथ अमित्षाजी के साथ और योगी जी के साथ व्यस्त है उनके टाइम नहीं है आज टाइम उनको मिल गया तो उन्होंने जोइन करा लिया अब मनुप नागर जी का प्रियोग कैसे करेंगे मनुप नागर जी के पास कुछ कुछ है तो नहीं वह तो चले हुए पत्ते हैं अब उनका कहा आप यूज करेंगे तो आ गए है अपना वही बैठे आ के जैसे यह लोग बैठें वही बैठेंगे जाए वहां पर चंदन चौवां से बड़ा गूजर नेता इनके पास इनको ज़ुरत नहीं है अब वो मलुक नागर जी आ गए है किसी पार्टी में है नहीं किसी पत्पे है नहीं कहीं थे निखाली आ गए आरल्डी सब का घर है कोई भी जा सकते हैं कोई बात नहीं को किनारे करें आप बताएं कि यह सोला सीटों पर चुनाओ कैसा चल रहा है कौन कहां किस पोजीशन पर देखें बिर्जेश जी अगर वेस्टन यूपी की बात करते हैं 19 तारीक को पहले चरण का मद्दान है और कई जगे पर जिस परकार से यहां पर भारती जनता पार्टी के विरोध में कई सवाज परदर्शन कर रहे हैं अब भारती जनता पार्टी उसको बहुत हलके में ले कर रहा है कि भारती जनता पार्टी को इस पर संग्यान लेते हुए इसको सीरियस लेना चाहिए और इसका कुछ रास्ता निकालना चाहिए अगर भारती जनता पार्टी इसको इग्नोर करेगी तो भारती जनता पार्टी के लिए आने वाले समय में यह मुश्किल होगी मैं को बताना चाह रहा हूं तो 17 तारिक को ब्राह्मन समाज का विरोध परदर्शन है उनकी पंचायत है इसके अलावा त्यागी समाज सैनी समाज भी छोड़ी-छोड़ी पंचायत has और अगले उनकी पंचायत है और अगले अधुकरे उनकी पंकी पंचायत धागई हैं ऐसेुरी जग कोई कह रहें तो गुंड़ा पालते हैं दस साल से किसी के बीच दिखते नहीं है लोगों के मिलते नहीं है काम नहीं करते हैं तो कैसे संगीत सोम पर BJP कोई कारवाई नहीं कर रहें जो संग्जी उबालयान पर ऐसे ऐसे आरोप लगा रहे हैं देखे बिर्जेश जी आपने समीर जी से सवाल पूछा दा और समीर जी ने ये बात नकार दी है जबकि ABP न्यूज और आज तक पर उनकी दोनों की बाइट चली है और दोनों में साफ साफ तल्खी दिखाई दे रही है और मुझे नहीं लगता कि इतने कम समय में तल्खी बालियान और दूसरे जो वहां पर नेता है जो गन्ना मंत्री सुरेश राना थे वह भी कहीने के विमुक संजी बालियान से रहते हैं अब यह राजनेतिक लोग तो इन चीजों से दूर हैं लेकिन जो सामाजिक लोग हैं वह पंचायत कर रहे हैं और बड़ी तादाद में पंचायत हो रहे हैं आप सोचिए कि सारणपूर में छे तारिक को परदान मंत्री की रैली होती है और जिसमें बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं आती उसी ननोत्ता में अगले दिन भीड़ होती है और पचास हजार से एक लाग के बीच में पंचायत होती है तो यह जताता ह कि पंचायते कैसे हो रही है इनके खिलाब परसासन या पुलिस या चुनावायों कर रहा है क्यों नहीं कर रहा है जातिकत तो मना है नहीं तो एमसी सी का उलंगन है हो कैसे रहे हैं देखे बिरजेश जी अगर आप ननोता की बात करें वहां पर हमें जो सूचना मिली थी हम बाकी वहां पर इंटरनेट बंद कर देना दूसरी चीजें बंद कर देना उस तरह क्या जो सावधानी थी वह परसासन ने बरती है लेकिन रोकने की इम्मत परसासन करेगा इस पर थोड़ा सा डाउट है क्योंकि फिर वहां पर मामला बढ़ सकता है यह सोचते वे परसासन होने दिया है कानून के उलंगन को बरदास्त नहीं किया जाना चाहिए अगर आप इस चीज को करेंगे तो यह भारत्य जनता पार्टी के और ज़्यादा खिलाप जाएगा क्योंकि भारत्य जनता पार्टी सत्ता में है और अगर कोई भी परसासन कदम उठाता तो सीधा सीधा सत्ता दारी दल पे आरोप लगे-गा और उसका और ज्यादा नुक् उसे बैठ कर कुछ और नजारा देख रहे हैं अब बिजेंजी दो चीजें हैं कि इस बार जो है चुनाव बहुत ठंडा है और मोसम जल्दी गरम हो रहा है तो तालमेल बन नहीं पा रहा है मैं अपने पत्रकारिता के जीवर में इस तरह का चुनाव नहीं देखा कि इतना ठंडा चुनाव हो लोगों में कोई हरसु लास नहीं है खासकर वेस्टन यूपी में चुनाव में अच्छी खासी रोनक होती थी वो रोनक आपको किसी भी सीट के ओपर दिखाई नहीं दे रह परिचर्चा को आगे बढ़ाता हूं और उत्तरप्रदेश के जाने माने राजनीतिक मामलों के एक्सपर्ट और पत्रकार हेमन तिवारी जी को आमंत्रित करता हूं हेमन जी आपका बहुत शुक्रिया आप सबकी ओपिनियन लेने के बाद आपस की बारी है कि आप हमारे दर आप देखिए यह चुनाव बड़ा महतपूर चुनाव है वैसे धर चुनाव महतपूर होता है लेक्स चुनाव में एक नए चीज देखने को मिली है इसमें कोई शक नहीं कि भारती जनता पार्टी के अपने कुछ नेताओं कुछ नेताओं के बीच में अंतर विरोध हैं जो दूसरी शक्ल ले रहे हैं जिसका जिकर अभी मलिक साहब ने किया और यह आज की बात नहीं है दो हजार बाइस से मामला चल रहा है दो हजार बाइस के असंबले एलेक्शन में ऐसा मानते हैं संगीत्सों कि उन्हें चुनाव हराने में संजीव बालियान की बड़ी पा रही और यही कमोबेश सोचना सुरेश राणा का है जो जीतते तो मंत्री होते लेकिन उन्हें जीत नहीं पाए संजीव वालियान और कहीं ने कहीं प्रदीप चोधरी से भी जो कहराना के संजोग देखिए कि संगीत्सों में सुरेश राना एक जात से आते हैं इसलिए इन सारी बातों को जो ठाकरों की नाराजगी बताई जा रही उससे भुज़ोड करके देखा जा रहा है यह सच है लेकिन भारती जनता पार्टी के बारे में एक चीज़ बता दूं कि पहले त कि भारती जनता पार्टी अगर 95 और 100 की रफ्तार में चुनाव लड़ रही है तैयारियों के साब से मेरे तमाम में तरभी नाराज हो जाएंगे अपोजीशन 10 से 15 की स्पीड वे दोड़ रहा है मैं एलेक्शन पर प्रप्रेशंस की एक एक कंस्यूंसी की बात बता रहा हू इंडिविज्वल कंडिट्स लड़ रहे हैं पार्टी की ओर से आपने खुद मिंसिन किया कि 17 तारिक को आखरी परचार है 17 की शाम को 19 को वोटिंग है अपोजीशन का कोई एक नेता बता दीजिए जो वेस्टन यूपी की इन आर्ट चीटों के परचार में भी तक गया हु इस निकल रहे हैं अब पीली भीत के बगल में बरेली है जहां तीसरे चर्ण में चुना हुआ है इस्टिजिकली क्या उनकी प्रपेशन आप समझ सकते हैं जबकि आठ में दो सीटें ऐसी है कैराना और मुझा फन अगर जहां उनकी पार्टी जब अर्दस चुनाव लड़ है जहां बीजेपी को नेक नेक फाइट दे रही है कि बाकिच्छा सीटों में भारती जनता पार्टी बहुत बहुत आगे मतलब लंबी त्यारी में तो उसी गुट बाजी और कलाय में जूजा हुआ है आप चाहे रामपूर देख ले या फिर मुरादाबाद बिल्कुल सा पहुआ कि तो बता रहा हुँ प्रजेश जी कैस्ती हैसन का टिकट होता तो भारती जनता पार्टी पसीना पसीना हो जाती है और आज की तारीक में तारीक मी वाता हुरह है भारति जन्ता पारटी वह चुनाव जीट सकती है जीत रही है इस आम समझ सकते हैं आपोजीशन के जितने बड़े लीडर है जो स्टेटीट्जिस्ट हैं वो क्या कर रहे हैं वो कागच पर जाती है आउनकरे को जोड रहे हैं तो बीजेपी के लोग गाउं गाउं तहसिल तहसिल ब्लाक मतब मंडल अस्तर पर और बूत अस्तर तक जा रहे हैं यह बूत बुनियादी फरक है और अपोजीशन का यह जो तरीका है यह मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा आप खाली यह देखें भाजपा मंतर कला है और आप जी जाएंगे तो इस तरह चुनाओं नहीं जीते जाते हैं यहां यहां एक एक कदम पर लड़ाई है और यहां आप पोजीशन की तैयारी एक पोजीशन की स्टेट्टी मैं एक कदम कमजोर मानता हूं आप जिस भारनपूर की बात बार बार करते हैं लोग इम्रान मसूद साहर इनपूर की आप परड़ाम आने दीजिए आप देखिया क्या परड़ाम होता यह जो अंतर विरोध वगरा की बात आ रही है मुझे नहीं लगता है कि मिलिक साब तो पेस्टर यूपी यह जातियों की पंचायत वाली जो की कानूनी रूप से गलत देखिए मैं कह रहा कर दिया बट मुकदमा लिखिए कि सार ऐसे तो फिर कोई भीड लेकि आएगा और करके निकल जाएगा और मुकदमा कानून कराच किसी को है इसी तो कहते हैं बड़ी बड़ी वजदार चीज उन पर एफाई अर्दर जोनी चाहिए ब्रजेश जी गी रुची वीरा के खिला चुनाओं में और तीसरे फेज की जो बरेली और आगरा रीजन में है चुनाओं क्या आपके पास इंपूट और फीडबैक है यहां चुनाओं कैसा चल रहे हैं कि यह अंतरकला और गुडबाजी का काफी सारी चीजें हमें देखने को मिली हैं और यह कह सकते हैं कि यह दोन उसमें मायवती भी एक बड़ा फैक्टर रही हैं खास और से पिछले चुनाओं में यह जो पहले और दूसरे चल के जो सीटे हैं इसमें बसपा की भी कई सीटे निकली थी आज बात अलग है कि वो गटबंदन में नहीं हैं आज भाजपा में एक बात आई कि किसान अंदोल है 35 सीटों पर लड़े थे भाजपा ने फिर उस नाराजगी को खत्म कर लिया आरेलडी को अपने साथ मिला लिया लेकिन एक नहीं चुनवती आ गई छत्रियों की नाराजगी की कि उनके समाज के टिकट ज्यादा कट रहे हैं और छत्रियों को टिकट नहीं दिये गए संब कि यह भी है लेकिन दूसरी और जबाब देखें तो बरुण गांधी की भी बाद पीली भीत में आती हैं लेकिन रामपूर में आजम खा के मन्चाहे वेक्टी को टिकट नहीं मिला तीन तीन नामांकन हुए समाजबादी पार्टी में भी त्यमान विरोध के स्वर रहे मु लेकिन इतना जरूर है कि बाजपा इस बिरोध को रोकने की कोशिस करती है इंडिया गडबंदन में कोई नियत्ता सुला सपाटा कराने नहीं जाता मुख्यमंत्री ने संजीव बालियान को और संगी सोम को बुलाकर मंच पर बैठाया और कोशिस की एक मैसेज दिया कि यहा पहला चलन खास्तोर से मैं आज बोल रहा हूं इसमें भी यह जाट लैंड का काफी हिस्सा है जैन चौधरी की परतिष्ठा का यह चुनाओं है सहारनपूर कहराना मुझफर नगर नगीना विजनोर यह चार-पांच सीटे सीधे सीधे रालोत के आने के बाद क्या स्थिती पनेंगी यह भी एक टेस्ट है संजीव बालियान मुझफर नगर से जीते हैं पहले एक बार वो चौधरी अजीर सिंग के खिलाब भी लड़े थे और परड़ाम लोगों को पता है आज आरेलडी उनके साथ आ गई है तो सुभावी कह कि बीजेपी का बहुत ज्यादा कोई नुकसान नहीं होगा लेकिन गुटबाजी की बात करें हम चाय अंतर कला की यह चुनाओ परत्यासी नहीं लड़ रहे हैं यह चुनाओ पार्टियां लड़ रही हैं यह चुनाओ एंडिये और इंडिया का गड़बंदन लड़ रहा है जैंता ने यह मन बनाया है कि हमें प अपना वोट डालने का मन बना लिया कौन कहां ओड़ देगा वो अपने मन में रखे हुए है बहुत साफ है अब यह परचार हला हंगामा से जादा कुछ नहीं होगा हाँ कोई धार्मिक उनमाद या कोई अच्छा केपी मलिक साब कह रहे हैं बहुत ठंडा है बिरजैज जी ठ है रहूं कि यहां पर्तियासी कोई है चुनाओ पार्टी लड़ गई है देखिए मताब कमानना है गुडबाजी ज्यादा असर नहीं करने वाली ज्यादा उम्मीद नहीं है लेकिन भाजपा को ज्यादा घवराने की भी जरूरत नहीं भाजपा बिना आरेलडी के भी लोक् जी आप इतना बोल दोगे अगले राउंड में में जोच पर बढ़ जाएंगा जैन्त जी ने कहा है कि हमने पल्टी नहीं मारी है पठकनी दी है अभी पठकनी का परड़ाम आना बाकी है यह तो यह चीजें आएंगी साथ में जी मलूक नागर एक सांसत है बीजेपी के उन आन्विया इन्होंने सामिल करा लिया लेकिन इस देश की जैंता मलूग नागर नहीं मलूग दास को जानती है जो एक संथ थे और जो कहें गए कि अजगर करें नचाकरी पंची करें नकाम और दास मलूग का कहें गए सबके दाताराम यानि कि सबका पालनहार इस्वर है चाहे कोई काम करो चाहे ना करो यह आलची लोगों के लिए वैसे काफी उचित का था मलूग नागर ने इसका दूबे जी से कोई ताथ पर नहीं है बिर्जेज जी उत्तर प्रदेश में असी सीटों पर चुना हो रहा है पश्मी उत्तर प्रदेश में जाक लैंड में किसान और चौदरी अजीर सिंग भाजपा समाजवादी और बसपा यह सब के मिले जुले लडाई है यह कोई अ जो काने वाला हो सकता है जब पढ़ाम आएगा तब लोगों को पता चलेगा जी कंक्लूड करने भी रिंजी वैसे गुर्जर जाट यह वोट तो काफी सब के लिए महात्पूर्ण रहे हैं बाइराल सुनिएगा चार लाइने हैं कि चिंता नकरो परचार करो जंता के बीच रहो पढ़ाम जो होगा देखा जाएगा उपर वाले के हाथ में छोड़ दो कहते हैं कि राहें जहां तक जाएंगी रहागीर वहां तक जाएगा और तुम दर्या से क्या पूछ रहे हो नीर कहां तक जाएगा जिए और खीच धनू की दोर निसाना साधों अपनी मंजिल प और पॉलिटिकल फीडबैक देने के लिए वहां दो चरणों के चुनाओं की चर्चा करने डिवेट का दूसरा चरण प्रारंब करते हैं डक्टर समीर सिंग यूपी में बीजेपी के प्रवक्ता हैं मुझे बताएंगे कि पहले चरण में समीर जी यह निकल कर सामने आ रहा कि जब प्रत्यासी नहीं ते हुए थे उसके पहले हमने लाबारती संपर किया था हमारे कारेयले खुल गए थे हम कारेक्रम कर रहे थे हमारे बूतों के सम्मेलन हो रहे हम आगे के चरण में सेक्टर के अंदर जो नयाय पंचायत होती है वहां नुकर सभा करने जा रहे हैं पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर हमारे पार्टी की बैटका हो सके हो चुकी है हमारी कारेसाला हो चुकी है और अभी जो बात केपी मलिक जी कह रहे थे मैं फिर एक बार उनको आगरह करूंगा सेनियर पत्रकार है देखें इस उत्तर प्रदेश के अंदर 2019 से बड़ा गट बंदन सबसे बड़ा गट बंदन था उसके बाद भी भारती जनता पार्टी जीतने में सफलता प्राप्त की थी आज हमारे पास मानी मोदी जी जैसा नेत्रित है मानी योगी जी जैसा नेत्रित है जो हमने निरंतर उत्तर प्रदेश की जनता के भलाई के लिए काम किया है उत्तर प्रदेश के अंदर किसानों की बात किया है हमने गन्ना मुल बुक्तान किया है सुगर मिल चलाया है हमने किसानों को लाब दिया हमने तीन जिले को बिजली नहीं दिया हमने उत्तर प्रदेश के अंदर विकास किया वो मेरट पसी में उत्तर प्रदेश का जो दिल्ली स जाने में पसीने चूट जाते थे आज जब आप मेरट जाते हैं तो आपको पता ही नहीं चलता है कि आप दिल्ली से मेरट कब पहुँच गए आज मेरट से दिल्ली से सहारन पूर जाईए आज सडकों का जाल बिछा हुआ अप उत्तर प्रदेश में बिरेज जी जहां गड़ में ऐसे लोगों को छुड़ाया था जो उनकी जिम्मेदार थे हत्या के और दंगा हुआ था मुझबपर नगर का दंगा सबसे बड़ा दंगा था खिले से आदों आप मुझे बताइए कि आप बेचके उनको बिरियानी खिलाई थी अपने दिनभर चुनाव आयोग में द्दानकारी नहीं है कोई पन्चायत नहीं हो रही है भारती जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास के नारे के साथ है और जिन के पैंचायत की बात वो वह कह रहे हैं वोlla बाताई प्रभव जब यहां ने अब कैसे मिर्ची रहती है और कैसे मिर्ची लगती है इस भरनें हमारे हमारे zamis के इना कि हमारे गहंपि पेलिफेटी अपकि की घय स distraction हमारा थैला कि चुछ तक सकता कि किसी कम पहले बहुति कई की लोग मुडरा है लोग स Chapman में हमारी पार्टी में खुला लोक तंतर कोई परिवार तंतर नहीं है किसी कारकरता को कोई आपती है तो हमसे कहता है सामने से कहता हम उसको संतुष्ट करते उसको जबाब देते हैं अखिलेश यादो को ऐसी मिर्ची लगी कि उन्होंने बिर्जेश पाठक को बर्दास तक नहीं कर पाए अरे ऐसे क्या बात है इतनी मिर्ची क्यों लग रही है तो भी सी समाज के एक लीडर को आप मंच पर लिठाए दे रहे हो कहां लेटा रहे हैं अरे बिर्जेश जी मैं ल के अंदर जिन लोगों ने पत्थर सजाया उनके उपर फूल की बर्सा किया हम कोई सामंतवादी नहीं है हम गरीबों के नेता है मजलूमों के नेता है हम अखिलेश यादाओ नहीं है बिर्जेश जी जो हंकार में चूला है कि घर परिवार को ही गाली दें आप मानित करें पाटी के नेता है अब बहुत बड़िया चल रही सब लोग अपने अपने समय में बोलें आपके आपके करता हो के सम्मान में माफी मंगवाली तो क्या हो गया आपको मुद्दा बनाते हो इसको अब हमारे बड़े भाई समीर सिंगी जो है अभी मुश्किल हमको लोता तीन- ना भए डर दिख रहा है कि अपने तीन में नाम लेते रहें कि अच्छा करताओं से ही तो माफी मंगवाई है क्लिस प्लीज प्लीज हो तो चार जून को खुछ है आपकी कहा होगी पता चलेगा बाकी 50 और भी स्टार प्रचारक है जिनका नाम आपने चुना वायोग के लि बताई है को अगले आदमी में इतना कलेजा है कि इन्होंने का कि सता के लिए यह है क्या होता है व्योस्था परियुटतन क्या होता है हम इंडिया व्लोग के आप मुझे बताएं आपने भी 40 लोगों की लिष्ट दी चुना हुआ योग में और 40 में से एक भी व्यक्ति आपका पहले और दूसरे चरण में अब तक दिखाई नहीं दिया तो इस टार प्रचारक क्या गाड़ी में पास लगा निकली लियो विजे जी पांच नयाए 25 गार पत्र को गाली दे रहे थे कि वो इस लीग का है उस लीग का है अपना क्यों नहीं राप Memory बताया न इसका जवाप पर प्रचार कर रहें और को सब भीड में रैली मोर्म जुटाकर क्र कौ कौझ सब रॉप कि बीज कंपनियों से आपने जो गाय का मास काड़ती उनसे आपने गौमांस का पैसा लिया इलेक्टरल बांड के नाम पर आप वो प्रचार कर रहे हैं को से मांग कर रहे हैं आप सर्वे रिपोर्ट लीक हो चुकी है इसलिए ना गोश्रा पत्र ला पारें तो जनता के बीच जाने में कोई परिशानी है तो आप इनुवा चले जाओ जाओ तो आप बताइए इनुवा में डीजल बराओ बैटो चले जाओ आज देश में लोग कोरोना के बाद जो वैक्सीन लगी बड़ा महत्मूर विश्यविजी जी आपने डिबेट भी की ती इस पर बढ़िया प इतना चंद लिए रख्राइब बताओगे आप मुझे कोई वैलीड रीजन बता सकते हो नानी के घर नहीं जा पारा है इस जाना की परचार में नहीं जा रहे हो कोई वैलीड रिजन पैसा लिया कांशने हमने पचाहस सांसद की पार्टी और सबसे ज्यादा चंदा लिया आ चार मीनित बचाहता रुकरा भी बचाही सांस-चरफ में धूंगा समय केपी मलिक साब आप मुझे बताओ कि जिन मुद्दों का जिक्र अभी हमारे दोस्त अनिल दुबे कर रहे थे क्या ये मुद्दे ग्राउंड पर इस बार पश्ची मुद्तर प्रदेश के मद्दाता क्या आपने कोर इसूस पर हैं या जो 2019 और 2014 के चुना हुए थे उनी मुद लोगदल का कारे करता पिछले 10 साल से सरकार के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है 13 महीने दिल्ली में अंदोलन चला है ये यूपी में गन्ने के कई सारे मीलों पर अंदोलन चल रहे हैं तो वह नाराजगी लोगों में हैं उसी नाराजगी का फाइदा रास्टी लोगदल को नो विदायकों के रूप में मिला था अब वो एका एक चार दिन पहले भारती जन्ता पार्टी और रास्टी लोगदल का गटबंदन होने से वो चार दिन में अपनी सारी चीज़े बदल लेंगे इस पे मुझे ही नहीं वहां के स्थानिये लोगों को भी बड़ी संसे है हा पर जो मत दाता है उसका थाट प्रॉसेस क्या है वो पोर इसूस पर है या फिर उन्हीं इसूस पर है जो 2014 और 19 और 2022 में था कि नहीं देखिए अगर आप देखेंगे जो पिछले 22 के इलक्सन हुए है यह 19 के इलक्सन हुए अब आप मुझे बताइए कि जैन जैन चोदरी आज भारती जनता पार्टी के साथ चले गए हैं मुख्यमंत्री की रैली में सत्पाल सिंग ने जो बागपत से सांसद हैं बह नहीं किया और कोई विकास का कारिया नहीं किया तो आप अगर थोड़ा सा पीछे मुड के अनिल दूबजी से पूछे हैं कि सत्यपाल के 2014 से पहले कौन महां पर MP थे कौन लंबे समय तक MP रहे रुख लगे हाट मुची लेता हूं तो वह उन्हीं की जवाब ने सत्यपाल सि किसानों की बात पर हसने की बात करें उस कांग्रेश से आप क्या उम्मीद करें नहीं सदन में आप जब चौदरी साब को भारत नहीं मिला कर दो दोगा प्लीजी आप जैसे सब्सक्त का इस्ते माल कि जिर्कुर्च ऐसे मत करें कोई कॉपिटीशन नहीं है इंक डोनों लोग के माइक बंद करो भी राज़ा इता इनों लोग कि माइक बंद करो सिफ्ट दूवे जी बोलवाग अप पहले तो इसमें पर आप देख क आप रुख जा अपको समय देता हूं आपको भी दिया समय अब तुबे जी की बारी सिष्टा चार भी जरूरी बोले साथ जार किंसे उम्मीद कहा करो के जब चोधरी सापको बात को फिर लडने लगे नहीं मैं तो वही कह रहा हूं जब चोधरी चरन सिंग जी को भारत वतने एश्ञा अशखेaison की बात कर रहें से क्या उम्मीद करोंगे भारत लगत्रत पर इंहों को हमेशा सम्मान की बात करों सपाल सी और उन्हों नहों किस पर पेश वे क्या बात की उन्होंने का कि हम लोगों ने तो kis outright दोले वह विए औरימम के लिए crippled heh किसानों के मुद्दे के साथ हम गये हैं किसानों के मुद्दे के साथ गया हैं किसानों को उनका लाफकारी मूली दिलाएंगे कि शानों को बीच में बीच में बीच में एक सवाव के जवाब दो चरण के चुनाओ हो रहे हैं कोई नेता पश्चिमियों के अंचु आप गलत करें आप लीजगर आप हेमन जी आप मुझे इन दोनों चरणों का एक सिनॉपसिस बताईए सर कि क्या दोनों पक्षों की तरफ चल और उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात इधर की जनता क्या चाहती है उसके मन में क्या चल रहे हैं अदेखिया ऐसा है कि प्रश्चिम उत्तरप्रदेश की जनता के बारे में पूर्ब में जितनी आकलन हुए हैं गलत हुए हैं जनता अपनी मिजा सी बात सोच ले आठ सीटों के पहले चरण में प्राइम मिनिश्टर दो रैली कर चुके हैं चीप मिनिश्टर सत्रह जगा पब्लिक एडर्स कर चुके हैं डिप्टी सीम लगे हैं पूरा संगठन लगा है आपोजीशन के किसी एक चेहरे का नाम बता दीजिए आपने किसके किसके हाल पे छोड़ दिया उनको अपने कंडिडेट्स को आपके कंडिडेट्स इतने मजबूत हैं और आपका जो गड़ी किताब में लिखा हुआ है प्रिजे जी इतना खुल के बोलना नहीं चाहिए लेकिन आप तो बिंदाज बोलने के लिजाने किसके सब्सक्राइब डस बीस सेकंड देता हुँ समीर सिंक आपको भी समय दूँगा अपनी बारी में बोलना प्लीज तैंक्यू है मैं को दूगा नहीं करें नहीं हम बोलेते ना बात तो वही है मैं दे दूगा ना आईशा कोंजी मुझे डिसाइड करने तो कौन बोलो हम सवाल करते हिंगे बोलो बीजेपी को हराने जा रही हम आज सभी ओटर साइलेंट बठा है क्यूं बताते ही कि रैली कर रहे हैं आप बताईए प्रधान मंत्री जी अभी तक यह नहीं बता पाए क कि वो तो अइस जो सम्कार 2024 में बनेंगी क्या देंगे युउँ आउंक भाट दैवाद यह नहीं बताईए अपकम बता ही अब बतान मांक्री करता रहे हैं अब इतना शाहियों करो आप शाहियों करो इतना शांत हो जो मलिक जी ने सवाल किया है वो जायज सवाल था सवाल इसनाते जायज था मैं बता रहा हूं समाजबादी पार्टी की सरकार थी रामाला की छमता चोधरी चरण सिंग के जनभूमी की सुगर मिल है अखिले स्यादों ने बढ़ाया क्या नहीं बढ़ाया पांसो करोन रूपया देखे योगी आदितनाज जी ने बढ़ाया बारत रतन किस ने दिया चोधरी साहब को निस्षित रूप से चोधरी साहब की वि सब्सक्राइब कर देखने के लिए अधिक समय तक डिबेट कर लिए बहुत शुक्रिया धन्यवाद नमस्कार मुलwort किया धन्यवारी सब्सक्राइब कर द市 रग turkey से तकर के लिए क्या महाद किस विए बहुतारी साहआगा चे kMA उन्यवरा च Northern कुछ दुदक कर साफ दोया कि मलत ते दोड़े हैं कि विर हावा मैं अ कि भावाल कर दो दो कि दो बहुत day कि विर जो दो प्रभर बहुर लगनों में एंडिया के प्रवर्टत दस्तेनी बड़ी कारेवाई की है, मानचेत्र विपरित निर्मित शॉपिंग कॉंप्लेक्स सील कर दिया, टीम ने निरक्षर के दोरान परिसर में चोरी छिपे निर्माड पाया है, रास्थानी के आश्याना के भद्रूप शेत्र में का इटावा में शराब के दुकान पर दबंगो ने मारपीट के प्रितने लगाए, लूट पार्ट करने का भी आरोश शराब ठेका मालिक सही तीन लोग खायल हो गए, बारदात कर आरोपी मौके से हुए फरार, मामले की जांच बरताल करने पहुंचे पुलिस बहराईश में बकाय पैसे कोले कर दो पक्षों में जमकर मारपीट, लाठी डंडेव और धारदार हत्यार से, युवक ने बोला हमला, चबाभी हमले में युवक और बशुद दोर हुए घाल अमेटी में सरकारी भूमी पर करायश्वारा था, वैक दर्मार जानकारी मिलते ही, यस्ट्रियम ने राजवस्वत ट्रीम को मौके पर बेचा जाश में दोशी पाए गए ग्राम प्रधान समें दो अने लोग, सारवजनिक संपत्ती नोकसान अधिनियम के तहत केस सर्च कर लिया गया हैचा में बाइक सबार दो लूटेरे ने महिला से लूट पार्ट किया, पिड़त महिला से लूटी चेन और कान की जुमकी अपने पती के साथ बाइक से वो गाव जा रही थी, पिड़तने थाने पहुँचका है लूटेरे के खलाफ शिकायत किया, घटना की जाज कर पुलिस लूटेरे की तलाश में जुट गई है बागपद में आठ वर्षे बच्ची के साथ फैक्टरी के सेल्समेंस ने दोशकर्म का प्रयास किया, बहनों के साथ आईस्क्रीम लेने गई थी बच्ची, पुलिस ने आरोपी सेल्समें को गिरफतार क्या, सेल्समें को गिरफतार कर कारेवाई में जुटी पुलिस मिर्जापुर में सरोवर में मिला लापता युवक का शब एक दिन पहले घर से लापता था सरोवर में नहारे गये ग्रामिणों ने पुलिस को सूचना दी युवक मानसिक रूप से विचपत था कानवर्ट देहाद में SBI के लॉकर से लाखों के गहने वे लापता लॉकर धारफ महिला ने पुलिस को सुचना दी सुचना पर पहुंचे पुलिस चानवीर में जुट गई है बैंक करमचारियों पर लापरवाही के आरूप लगाए गये हैं थाना रूराच्षित के कस्पा रूरा के SBI का ये पूरा मामला है अलिगर में मामूली का आसुनी को लेकर दो लोगों में घोनी जंगर्स देखा गया है एक युवक कमी रूप से घायल हो गया है गर्दन पर उसे चाकू लगा है चाक को मार कर हमलावर मौके से फरार हो गया पुलिस ने घायल को शुला स्पताल भेचाए थाना रूरावर के इंद्रा नगर सब्ची मंडी का ये पूरा मामला है स्वागत है आपका भारस समचार में आपके साथ मैं हूँ स्वातिश शर्वास तब शुरुआत बड़ी खबर के साथ बारबंकी में तेजर रफ्तार से एक बड़ा हाथसा हुआ है ट्रक ने तीन लोगों को कुचल दिया है इस हाथसे में महिला और बच्ची की ततकाल मौत हो गई एक घायल भी है पुलिस ने घायल को जिला स्पताल में भर्ती कराया है बड़ा हाथसा दो लोगों की मौत एक जखमी हुआ है शफ को पोस्माटम के लिए फिलाल पुलिस ने भेजा है साहरनपूर में दिल्ली यमुनोत्री हाइवे पर दो बाईकों की भिरंत हो गई जिसमें एक युवक की मौके पर ही माथ हो गई दो की हालत गंभीर है घायलों को प्राइवेट भाहन से अस्पताल ले जा गया किया जा पर बाईक़ talks कर अपर कर रचेन का थे करिंगा अप्राइब जुआत प्राइब स başka प manufacturers, भाले जान, posición है क्वाले किद्ध कंने opt ép силь प्रासिते है लठम युवक Watching लखनों में क्याबिनिट मंत्री ने ग्री मंत्री से मुलाखाद की अमिशा से मिले मंत्री संजा निशाद संजा निशाद और उनके बेटे ने मुलाखाद की क्याबिनिट मंत्री ने ग्री मंत्री अमिशाद से मुलाखाद की देखिए तस्वीरें भी सामने आई हैं अमिशा से मिलने पहुचे मंत्री संजय निशाद संजय निशाद और उनके पे खबसके बाद निशाद Krot कि अरीज दौन पहुचे संजार que छोब भको ऑट राग झाल झाल कि व आगरा में बसपा के नेशनल कॉडिनेटर आकाश आनन ने जनसभा को संबोधित किया और कहा कि एक मंझे हुए खिराडी की तरह वो नजर आये आपको बता दे कि बीजेपी से लेकर समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पर वो जम कर आकरामा रहे आकाश आनन निकाह कि जो सरकार आट बजे के बाद बच्चियों को कोचिंग के लिए सुरक्षा ना दे पाई वो महिला सुरक्षा की बात करती है लाल टोपी पहन कर आये समाज को तोपा पहना कर चले गए मेरा समाज भारत जोड़ों की बात में ही करता है हमारा समाज रोजगार की बात करेगा हमारा समाज आज की बात करेगा बहुत हो गया साथ साल बहुत लंबा समय होता है अगर साथ साल में तुम ना काम करता है तो आज आगे भी पांच साल से नहीं कर पाऊगे जिद समय समय पर जो जिनाई निकार के रहें पर द्यान बढ़काएं गुले माभापों की सुरक्षा के लिए आमने किसको बोलता है हम अपनी सरकार पर ही बरुशा कर सकते हैं कि वो हमारे माभापों की हमारे बड़ों की सुरक्षा करेंगे परंतु यहां के मुख्य मंत्री जी बड़े गर्व से चुक्चा ओर्डर पास करते हैं रात को आठ बजे कि भई कल से लड़किया शाम को आठ बजे के बाद युदि ब्राइवेट इंस्टिट्यूट्स में ट्यूशिन बहार नहीं ने सकती है क्यों की बिचारे हमारे मुख्य मंत्री जी इसकी गैरेंटी नहीं ले सकती कि भाई हमारी बेडियों को सुरक्षा दे सके परंतु चौड के बहुत अच्छे से घर से भूम के बोलते हैं कि आज उत्तर प्रदेश में बच्चा बच्चा सुरक्षित है राष्ट्रिय लोगतल की राष्ट्रिय अध्यक्ष जन चौधरी निरोकसभा गौतम बुद्ध नगर सीच से बीजेपी के प्रतियाशी महिश शर्मा के समथन में बुलन शेहर में गुलावटी के इलाके में एक जनसभा को संबोधित कि परिवार के सब लोग जिम्मेदार लोग उपस्तित होंगे आज सुब अफसर है मैं इद की बदा ही देता हूं देशवासियों को नव वर्ष का त्युहार चल रहा है और इस पाक पावन अफसर पर एक संदेश अपने लोगों को दूंगा मलुक नागर जी वरिष्ट नेता और सांसत बिजनोर से ये सह परिवार आज लोग दल में आये हैं हमारा कुनबा बढ़ रहा है और गती के साथ हमें एंडिये को मजबूत करना है यहां से डॉक्टर महिश चर्मा जी और बुलन शहर से भी बीजेपे के प्रतियाश्ची के पक्ष में भारी मद्दान करके मुझे भी मजबूत करें और चार सो पार के नारे को पुरा करें राश्चे लोगल एंडिये का एक अंग है और मुझे खुशी है का आज उनके युवानेता जैन चौधरी जी ने आज पैत्रक गाउँ जो चौधरी चन सिंग जी का था भारत सरकार ने उनके किसानों के प्रती प्रेम शद्धा के हैसास करते हुए और जो बहुत लंबे सम में से अपक्षित एक मांग थी उनको भारत रतन दिया है आज उन्हीं के परिवार के वसीयत लिए वे उनके पोत्र आज मेरी लोग सबाब छेतर में आये थे मेरे समर्थन में भारती जनता पार्टी के समर्थन में एक संकल्प लेकर गए हैं कि दोनों पार्टिया मिलकर द भारती जनता पार्टी के आठ बार के सांसर संतोष कंगवार का ट्रिकट कटने के बाद से परेली में काफी उठा पठक चल रही है एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप भी जमकर लगाए जा रहे हैं आज में डॉक्टर उमेश कौतम पर आरोप लगाया गया कि उन्होंने एक सभा में संतोष कंगवार के खिलाफ आमर्यादित टिपड़ी की जिसके बाद जमकर बवाल हुआ मावला दूल पकड़ा तो प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद सिंग चौधरी को भेजा गया जहा संतोष कंगवार के समर्थकों ने उन्हें बंधक बना लिया खूब खरी खोटी सुनाई और फिर मुर्दाबाद के भी नारे लगाए बरेली के प्रेम नगर इस्थित पुर्क किंद्रिय मंत्री और सांसल संतोष कंगवार के भारत सिवा ट्रस्ट में चमकर हंगामा हुआ इतना ही नहीं उन्हें बंधक बना लिया और काफी देर तक गेट नहीं खोला संतोष कंगवार को लोगों को समझाना पड़ा तब जाकर बमुश्किल गेट खुला लेकिन उसके बाद लोगों ने उनकी गाड़ी को चारों तरफ से घे लिया जोरान संतोष कंगवार के समर्ट को नी जमकर हंगामा किया और चुनाव का भाईशकार करने और समाजवादी पार्टी को चुनाव लड़नी की बात कही इस बिरौद के सम्माब में तो मुझे कोई जानकारी नहीं है और ना कहीं इस प्रकार की कुई बातों दीखी हैं जो बिरौध हो रहा है। अपिने एक प्रूब्राम में का अभी मैं जन्दा हूँ उझे ने जानगारी है इस बारे मुझे वहां ताक क्यों कहा है इप बेने समयदा इस बंडागी कि अनावर्शक ऐसी चलती रहते हैं जो रहों में चलाते हैं धन्लवागी जो हमारे समाद के साथ हुए मानने महोदे जी के साथ जो बात हुए यहां के जो मेर थी उन्होंने बड़े मज से टिपड़ी गी थी